नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के संपूर्ण भूगोल की। यह सीरीज अपने आप में छत्तीसगढ़ के अंतर्गत एकमात्र ऐसी सीरीज है जिसमें हम एक ही वीडियो के अंतर्गत छत्तीसगढ़ का संपूर्ण भूगोल कवर करने वाले हैं। छत्तीसगढ़ के भूगोल के सारे टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं छत्तीसगढ़ का संपूर्ण भूगोल एक ही वीडियो के अंतर्गत। सबसे पहले हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के भौगोलिक सीमा की। भूगोल के सारे टॉपिक कवर करने वाले हैं तो सबसे पहले हमको छत्तीसगढ़ का मैप जानना पड़ेगा, है ना। कौन से जिले की सीमा किस जिले को स्पर्श करती है या फिर छत्तीसगढ़ की सीमा, भौगोलिक सीमा किन अन्य राज्यों को स्पर्श करती है, उसकी चर्चा पहले कर लेते हैं। ये मैंने बना रखा है छत्तीसगढ़ का मैप। अब इस प्रकार के मैप बनाने की सुविधा ये होती है, फायदा ये होता है कि हमको पता चल जाता है किसकी सीमा किसको आसानी से टच कर रही है। छत्तीसगढ़ का ओरिजिनल मैप और उसके अंतर्गत विभिन्न जिले बनाना बहुत ही मुश्किल का कार्य है और टाइम टेकिंग भी है। अगर आपको कुछ चीज़ें याद नहीं आ रही है एग्जाम में कि किसकी सीमा किसको स्पर्श करती है और ऐसा कुछ प्रश्न आ गया तो आप दो मिनट के अंतर्गत ये सारे मैप बना सकते हैं, ये पूरा मैप आप बना सकते हैं, ठीक है। ब्लॉक डायग्राम के फॉर्म में बनाया हुआ है। तो देखिए ये आपका नीचे है बस्तर संभाग, बस्तर संभाग के ऊपर आ जाएंगे ये आपका दुर्ग संभाग, उसके बगल में आपका ये दिख रहा है पांच जिलों को समाहित किया हुआ है रायपुर संभाग, ऊपर आ जाता है ये पूरा आपका बिलासपुर संभाग और बिलासपुर संभाग के ऊपर है ये सरगुजा संभाग, ठीक है। अब जिलों की संख्या देख लेते हैं। वर्तमान में कुल अट्ठाईस जिले हैं छत्तीसगढ़ के अंतर्गत। तो देखिए बस्तर संभाग की पहले बात करें, कांकेर, नारायणपुर, बीजापुर, ठीक है, कोंडागांव, बस्तर, दंतेवाड़ा, सुकमा, इस प्रकार कुल सात जिले बस्तर संभाग के अंतर्गत, ठीक है। अब सवाल यह है किसकी सीमा किसको टच करती है, तो यहां पर आप देख लीजिए कोंडागांव की सीमा को मैंने बीजापुर से टच करता हुआ दिखाया है, मतलब वो स्पर्श करती है, ठीक है। तो यहां पर एक दुविधा वाली स्थिति है, तो ज्यादातर ये बस्तर संभाग को लेकर ही है, क्योंकि आप छत्तीसगढ़ का मैप गूगल से डाउनलोड करके देखेंगे तो उसमें भी विभिन्न अलग-अलग स्पर्श करते हुए जिले दिखाई देंगे बस्तर संभाग के अंतर्गत। तो यहां पर क्लियर कर रहा हूं, ध्यान से देखना। कोंडागांव की सीमा, कोंडागांव की सीमा बीजापुर को स्पर्श करती है, साथ ही साथ दंतेवाड़ा की सीमा नारायणपुर को स्पर्श नहीं करती है, ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। दंतेवाड़ा की सीमा नारायणपुर को स्पर्श नहीं करती, कोंडागांव की सीमा बीजापुर को स्पर्श करती है, बस्तर की भी सीमा बीजापुर को स्पर्श करेगी। तो इस तरीके से आप ध्यान में रखें। सुकमा बीजापुर को स्पर्श करेगा लेकिन सुकमा नारायणपुर को स्पर्श नहीं करेगा। सुकमा बस्तर के साथ तो स्पर्श कर ही रहा है। तो इस प्रकार हमको इसमें, इस मैप के फायदे के तौर पे यह पता चलता है कि इसकी सीमा किसको स्पर्श कर रही है स्पष्ट रूप से। तो ये एरो यहां पर किया है कोंडागांव बीजापुर को स्पर्श करता हुआ, मुख्यतः इसी में कंफ्यूजन होता है, ठीक है। एक दुविधा और होती है कि बस्तर नारायणपुर से स्पर्श कर रहा है कि नहीं। मैप को अगर देखें ऑफिशियल साइट से तो एक रेखा, बारीक सी रेखा हमको दिखाई देती है बस्तर का नारायणपुर से टच करते हुए, ठीक है।
तो वो आप देख लीजिएगा। साथ ही साथ अब मैंने बता दिया कि कौन किसको स्पर्श कर रहा है, तो यहां पर ये आपका सुविधाजनक है इस प्रकार का मैप। क्लियर है? तो ये आप ध्यान रखेंगे। दंतेवाड़ा नारायणपुर को टच नहीं करता, कोंडागांव बीजापुर को टच करता है, स्पर्श करता है। चलिए अब देखें ऊपर आ जाते हैं। ऊपर आ जाते ही आपका दुर्ग संभाग, कवर्धा, राजनांदगांव, बेमेतरा, दुर्ग, बालोद। ठीक है, अब यहां पर कौन किसको स्पर्श करता है, आपको एग्जैक्टली ऐसा ही मैप बनाना है। अगर आपको ध्यान में रखना है कौन किसको स्पर्श करता है तो आपको एग्जैक्टली ऐसा ही बनाना है। आप ये रेखा ऊपर नहीं करेंगे, ठीक है, ये रेखा ऊपर नहीं करेंगे, ये चीज आप ध्यान रखिए। क्लियर? चले, इससे होगा क्या, कवर्धा दुर्ग को स्पर्श करता हुआ नजर आ जाएगा, जो कि नहीं है। यहां पर दुर्ग और कवर्धा स्पर्श करते नहीं है, ठीक है, तो यहां पर वैसे ही दिख रहा है हमको। चलिए आगे आ जाइए इधर, ये आपका रायपुर संभाग है, बलौदा बाजार, रायपुर, नीचे धमतरी, इधर महासमुंद, महासमुंद के नीचे गरियाबंद। अब धमतरी का मैंने यहां पर एरो बनाया हुआ है, मतलब धमतरी की सीमा, धमतरी की सीमा उड़ीसा राज्य को स्पर्श करती है। ये एरो बनाया वो यही शो कर रहा है। क्लियर है? तो बड़े आसानी से पता चल रहा है। और हम हमको पता चलना है, पता करना है अगर कि कौन से जिले की सीमा किसको स्पर्श करती है किसको नहीं करती, तो बड़े आसानी से इस प्रकार के मैप से आप बता सकते हैं। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं बलौदा बाजार की सीमा दुर्ग को स्पर्श करती है नहीं करती है, तो ओरिजिनल मैप बनाना बहुत ही मुश्किल का कार्य है, लेकिन ये अगर आप कर दे तो बहुत ईजी हो जाएगा। तो देखिए बलौदा बाजार की सीमा दुर्ग को स्पर्श करती नजर नहीं आ रही है, मतलब नहीं करती है। क्लियर है? तो ये आप ध्यान में रखेंगे। अगर हम अंतर जिले की बात करें तो कौन किसको स्पर्श करती है इससे पता चलेगा। दूसरा क्या पता चलेगा, कौन कौन सी जी, कौन कौन सा जो जिला है वो अन्य राज्यों को स्पर्श करता है, या कितने जिले छत्तीसगढ़ के अन्य जिलों को स्पर्श करते हैं। ठीक है, इसकी हम बात कर लेते हैं। पहले पूरे जिलों को एक बार देख लीजिए। ऊपर आएंगे बिलासपुर संभाग पड़ेगा। बिलासपुर संभाग में अब जिलों की संख्या छह हो चुकी है नवंबर, माफ कीजिए फरवरी 2020 के बाद से, क्योंकि फरवरी 2020 में नए जिले का निर्माण हुआ जिसका नाम है गौरेला पेंड्रा मरवाही। ठीक है ना, गौरेला पेरा पेंड्रा मरवाही। तो इस प्रकार बिलासपुर संभाग में गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, मुंगेली, कोरबा, जांजगीर चांपा और रायगढ़, ठीक है, छह जिले हो गए। ऊपर आएंगे सरगुजा संभाग, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा, जशपुर, कुल पांच जिले। सभी को काउंट करेंगे आप, सात, सात, पांच, बारह, बारह, पांच, सत्रह, सत्रह, छह, तेईस और तेईस और पांच, अट्ठाईस, अट्ठाईस जिले हो गए हैं वर्तमान में। ठीक है, ये ध्यान रखें। अब छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल देख लीजिए। छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल है एक सौ पैंतीस, एक सौ बयानवे, एक सौ पैंतीस, एक सौ बयानवे वर्ग किलोमीटर। भारत के कुल क्षेत्र, भारत के क्षेत्रफल का चार दशमलव एक एक प्रतिशत है ये, और क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ नौवां बड़ा राज्य है। ठीक है, ये बेसिक इंफॉर्मेशन ध्यान में रख लीजिए। अब देखते हैं कौन कौन सा राज्य छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करता है। तो सबसे पहले आप ध्यान में रख लीजिए, सबसे पहले आप ध्यान में रख लीजिए कि कितने ऐसे आपके राज्य हैं जो छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करते हैं। तो यहां से काउंट करते हैं उड़ीसा, उड़ीसा के इधर आएंगे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के इधर आएंगे तेलंगाना, तेलंगाना के इधर आएंगे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड। ठीक है, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, कुल सात राज्य हैं जो छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करते हैं। ठीक है, अब सवाल यह भी बन सकता है कि उड़ीसा कितने जिलों को स्पर्श करता है, झारखंड कितने जिलों को स्पर्श करता है, तो इसकी बात करते हैं, ये भी पूरा मैप में दर्शाया हुआ है। तो देखिए उड़ीसा से शुरू करते हैं। उड़ीसा ऐसा राज्य है जो छत्तीसगढ़ की अधिकतम, मतलब सबसे अधिक जिलों को स्पर्श करता है। देखिए कहां से, ये पूरा यहां से लेकर यहां तक स्पर्श कर रहा है, मतलब जशपुर एक, रायगढ़ दो, महासमुंद तीन, गरियाबंद चार, धमतरी भी करता है, एरो बताया पांच, कोंडागांव छह, बस्तर सात और सुकमा आठ। ठीक है, तो उड़ीसा कुल आठ जिलों को स्पर्श करता है छत्तीसगढ़ के, आठ जिलों को स्पर्श करता है, ये ध्यान में रखें। क्लियर है? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, सुकमा तक स्पर्श करता है। कहां से लेकर? जशपुर से लेकर। ठीक है, तो ये आठ जिले हो गए। अब इधर आते आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश केवल सुकमा को टच करता है और आंध्र प्रदेश की उत्तरी सीमा छत्तीसगढ़ के सुकमा जिले को स्पर्श करती है। छत्तीसगढ़ पीएससी में पूछा गया प्रश्न। तो आंध्र प्रदेश एक ही जिले को स्पर्श करता है। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना देखिए यहां पर से आंध्र प्रदेश बना हुआ था ये ऐसा, तो यहां से सुकमा, यहां से आपका तेलंगाना शुरू हो रहा है, मतलब सुकमा को टच करता हुआ बीजापुर को टच करता हुआ तेलंगाना दो जिलों को स्पर्श कर रहा है, सुकमा और बीजापुर को। ठीक है, ये तेलंगाना हो गया। अब आ जाइए महाराष्ट्र। महाराष्ट्र बीजापुर को स्पर्श करते हुए कहां तक जाता है? राजनांदगांव तक। तो काउंट कर लेते हैं, राजनांदगांव एक, कांकेर दो, नारायणपुर तीन और बीजापुर चार। महाराष्ट्र चार जिलों को स्पर्श करता है छत्तीसगढ़ के। ठीक है, ये एरो के थ्रू है पूरा, ध्यान रखिएगा। ऊपर आते हैं, ये आएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश कहां से शुरू हो रहा है? राजनांदगांव से। राजनांदगांव को स्पर्श करता हुआ राजनांदगांव एक, कवर्धा दो, मुंगेली तीन, गौरेला पेंड्रा मरवाही चार, कोरिया पांच, सूरजपुर छह और बलरामपुर सात। मध्य प्रदेश सात जिलों को स्पर्श करता है। पहले जब गौरेला पेंड्रा मरवाही नहीं गठन हुआ था तो बिलासपुर की सीमा मध्य प्रदेश को स्पर्श करती थी, लेकिन जब से गौरेला पेंड्रा मरवाही बना है बिलासपुर की सीमा मध्य प्रदेश को स्पर्श नहीं करती है, यह ध्यान रखिएगा स्पेशली। ठीक है, तो इस प्रकार बिलासपुर जो है भू आवेष्टित, भू आवेष्टित जिला बन चुका है। अब भू आवेष्टित मतलब कोई ऐसा जिला जो ना तो किसी अन्य राज्य को स्पर्श करता हो और ना ही समुद्र की सीमा को स्पर्श करता हो। ठीक है, घिरा हुआ कह सकते हैं, भू आवेष्टित, लैंड लॉक्ड डिस्ट्रिक्ट। ठीक, तो काउंट करते हैं एक बार फिर से, एक दो तीन चार पांच छह सात, बलरामपुर को भी टच करता है मध्य प्रदेश, सात जिले हो गए। और उत्तर प्रदेश केवल एक जिले को स्पर्श करता है और वो है बलरामपुर। ठीक है, अब बचा झारखंड, तो झारखंड बलरामपुर को और जशपुर को, दो जिलों को स्पर्श करता है झारखंड। ठीक है, तो इस प्रकार हमने देख लिया सभी जिलों, राज्यों के बारे में कि कितने कितने जिलों को स्पर्श करते हैं।
तो इस प्रकार ये आपका दूसरा यहां से क्वेश्चन बन सकता है, ध्यान रखिएगा। एक और प्रश्न ये बन सकता है कि छत्तीसगढ़ में भू आवेष्टित जिलों की संख्या कितनी है? भू आवेष्टित जिलों की संख्या कितनी है? पहले तो एक चीज ध्यान रखिए, CGPSC के द्वारा एक प्रश्न पूछा गया था कि कितने जिले छत्तीसगढ़ के अंतर्गत हैं जो भू आवेष्टित नहीं है। ठीक है, जब यह प्रश्न पूछा गया था तो उस समय जिलों की संख्या थी 27 और उस समय भू आवेष्टित जिलों की संख्या थी 9। तो 27 में से 9 को आपको घटा देना था, आ जाता 18। लेकिन अब क्या है भू आवेष्टित? भू आवेष्टित जिलों की संख्या हो चुकी है 10, बिलासपुर को मिलाकर। क्लियर? तो अब 28 जिले और 10 भू आवेष्टित, तो 28 में से 10 घटाएंगे तो अभी भी 18 हो जाते हैं जो भू आवेष्टित नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये जो 10 है ये भू आवेष्टित है, भू आवेष्टित मतलब लैंडलॉक। ठीक है, ये ध्यान रखिए। कौन कौन से तो देख लेते हैं जो किसी अन्य राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं। तो देखिए यहां पर ये जांजगीर चांपा है, यहां पर कोरबा, ठीक है, ऊपर देखें तो कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, जशपुर, ये सभी अन्य राज्य को स्पर्श कर रहे हैं। यहां पर ये सरगुजा, ठीक है, यहां पर बलौदा बाजार, ये भू आवेष्टित को मैं मार्क कर रहा हूं, देखिएगा। यहां पर ये रायपुर, धमतरी तो अन्य राज्य को मतलब उड़ीसा को स्पर्श करता है, यहां दोनों भी करते हैं। बेमेतरा, दुर्ग, ठीक है, बालोद, ये सारे स्पर्श कर रहे हैं। कवर्धा और राजनांदगांव तो स्पर्श कर ही रहे हैं क्योंकि वो तो बाउंड्री वाला जिला है। इधर से बात करें तो कोंडागांव भी करेगा, कांकेर भी करेगा, नारायणपुर भी, बीजापुर भी, सुकमा भी, बस्तर भी। ठीक है, तो बस्तर संभाग से केवल दंतेवाड़ा ऐसा है जो किसी अन्य राज्य को स्पर्श नहीं करता। तो काउंट करें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10 हो गए। 10 कुल मिलाकर भू आवेष्टित जिलों की संख्या है यहां पर। तो ये है हमारे मैप का फायदा, इस प्रकार के मैप का फायदा, ठीक है ना। तो इस प्रकार के किसी भी प्रश्न बन सकते हैं यहां से, ठीक। तो ये फायदा है, देख लीजिए, इसको बनाने की कोशिश करिएगा। 2 मिनट के अंतर्गत ये काफी रैखिक, रैखिक रूप में है ये, तो आराम से आपको फ्री हैंड खींचते बन जाएगा ये, है ना। चलिए आगे बढ़ सकते हैं। और अगर इसको करने का और भी फायदा ये है कि आप किसी भी प्रकार के, किसी भी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं भौगोलिक सीमा से रिलेटेड, ठीक है। अब ऐसे बोल दे कि आ, हाँ, कुछ और बातें सुन लीजिए। सबसे ज्यादा अंतरराज्यीय सीमा वाला जिला कौन सा है? सबसे ज्यादा अंतरराज्यीय सीमा वाला जिला कौन सा है? मतलब कौन सा ऐसा जिला है जो सबसे अधिक बाउंड्री शेयर करता है किसी अन्य राज्य से, तो उसका आंसर आएगा बलरामपुर। और सबसे कम सीमा रेखा लंबाई शेयर करने वाला जिला कौन सा है? वो है धमतरी। मतलब इसकी सीमा बहुत कम है और बलरामपुर की सबसे अधिक। ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न भी बन सकते हैं। अब ऐसा प्रश्न भी बन सकता है कि छत्तीसगढ़ के कौन से जिले ऐसे हैं जो तीन राज्यों को स्पर्श करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कैसे देख सकते हैं बलरामपुर के बारे में। बलरामपुर उत्तर प्रदेश को भी स्पर्श कर रहा है, मध्य प्रदेश को भी स्पर्श कर रहा है और झारखंड को भी स्पर्श कर रहा है। तो बलरामपुर एक ऐसा जिला हो गया जो तीन राज्य को स्पर्श कर रहा है, है ना। तो इस प्रकार के प्रश्न को आपको ध्यान में रखना है कि कौन तीन जिलों को स्पर्श करता है, मतलब कौन तीन राज्यों को स्पर्श करता है, कौन दो राज्यों को स्पर्श करता है, उसका भी उत्तर यहां पर आपको मिल जाएगा। ठीक, सबसे अधिक जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य उड़ीसा, ठीक है, सात, माफ कीजिए आठ जिले। तो ये आप ध्यान रखेंगे, किसी भी प्रकार के प्रश्नों को उत्तर दिया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं हम, चलिए अब मैं इसके बाद वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में बात करना चाहूंगा आपसे। अब देखिए, भौगोलिक भूगर्भिक संरचना, खनिज, मिट्टी, ये सब की भी चर्चा थोड़ी देर में करेंगे, वो पीडीएफ फॉर्म में है। फिलहाल जो बोर्ड में है वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, तो यहाँ पर सुन लीजिए। अब हम बात करेंगे वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में। तो वन्य जीव अभ्यारण्य ये आपका पूरा मैप है फिर से छत्तीसगढ़ का, जिसके थ्रू बनाने, बताने की कोशिश की है मैंने। तो देखिए ऊपर से शुरू करते हैं, सरगुजा संभाग से। यहां पर आपका तमोर पिंगला है, तमोर पिंगला अभ्यारण्य जिसका आपका एरिया है, यहां पर जो मैप के अंतर्गत वो लिखा है वो एरिया क्षेत्रफल है, और जो ब्रैकेट में लिखा है वो उसका गठन वर्ष है, ठीक है। तो तमोर पिंगला आपका सूरजपुर, ये आपको जिला आप ध्यान में आ जाना चाहिए, इसके पहले जस्ट मैंने बता रखा है। ये आपका सूरजपुर जिला, सूरजपुर जिले के अंतर्गत आपका तमोर पिंगला वन्य अभ्यारण्य, इसकी क्षेत्रफल जो है 608 स्क्वायर किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर लिखा हुआ है, 608 वर्ग किलोमीटर है, और इसका गठन हुआ था 1978 में, ठीक है। अब इससे भी कैसे कैसे प्रश्न बनेंगे वो मैं बताऊंगा, फिलहाल आप एक बार देख लीजिए, याद करने की कोशिश करिए। ये आपका बलरामपुर जिला, बलरामपुर जिले के अंतर्गत सेमरसोत अभ्यारण्य, याद करें सेमरसोत अभ्यारण्य, सेमर, सेमरसोत अभ्यारण्य का जो एरिया है, क्षेत्रफल है 430 वर्ग किलोमीटर है, और इसका गठन हुआ 1978 में। ये जशपुर में आ जाते हैं, ये जशपुर है आपका। जशपुर का जो वन्य अभ्यारण्य है उसको, उसका नाम है बादल खोल, बादल खोल। बादल खोल का एरिया 105 वर्ग किलोमीटर है और इसका गठन हुआ था 1975 में, ठीक है ना। अगला ये आपका रायगढ़, रायगढ़, रायगढ़ में गोमर्डा वन्य अभ्यारण्य है, स्थापना हुई थी 1975 में और इसका एरिया है, क्षेत्रफल है 278 वर्ग किलोमीटर। नीचे आएंगे आपका महासमुंद पड़ेगा, महासमुंद में बारनवापारा है, गठन हुआ था 1976 में और एरिया है 245 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। नीचे आएंगे उधर, अब देखिए बारनवापारा को लेकर कहीं पर यह है कि वो बलौदा बाजार में भी है, तो एक तरीके से यह है कि जो बारनवापारा है उसका मुख्य भूभाग महासमुंद के अंतर्गत आता है और कुछ भाग बलौदा बाजार के अंतर्गत भी आता है, लेकिन बारनवापारा को महासमुंद के अंतर्गत लिया जाता है, यह ध्यान में रखिएगा, ठीक है। बलौदा बाजार का भी, बलौदा बाजार में भी उसका हिस्सा आता है, तो ये थोड़ी दुविधा वाली स्थिति रहती है, महासमुंद लेना है कहां पर है अगर उसका आंसर आए तो।
अब देखिए यहां पर है उदंती, उदंती है गरियाबंद में, यह आपका गरियाबंद जिला। उदंती का क्षेत्रफल है 230 वर्ग किलोमीटर और कब गठित हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी में। साइड में आएंगे सीता नदी, सीता नदी वन्य अभ्यारण्य पांच सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल, निर्माण हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में। अब इसके संबंध में ध्यान में रखना है, दोनों को मिलाकर, उदंती और सीता नदी को मिलाकर सबसे पहले project tiger, project tiger declare किया गया था। सबसे पहले नहीं, मतलब दोनों को मिलाकर प्रोजेक्ट टाइगर डिक्लेयर किया गया था, उसके बाद टाइगर रिजर्व घोषित किया गया दोनों को। तो प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर दो, दो हज़ार छह में घोषित किया गया दोनों को मिलाकर, उदंती और सीता नदी को मिलाकर, ठीक है। फिर उसके बाद दो हज़ार नौ में इसे टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। तो एक चीज ध्यान में रखेंगे, पहले प्रोजेक्ट टाइगर होता है फिर टाइगर रिजर्व आता है, है ना। तो दो हज़ार नौ में दोनों को मिलाकर, उदंती प्लस सीता नदी को मिलाकर, उदंती है गरियाबंद में, सीता नदी है धमतरी में, दोनों को मिलाकर प्रोजेक्ट टाइगर दो हज़ार छह में और दो हज़ार नौ से टाइगर रिजर्व है, दोनों, दोनों मिलाकर, ठीक है, एक साथ ध्यान रखें, क्लियर है। आगे बढ़े, यहां पर देखिए बीजापुर है, बीजापुर के अंतर्गत दो वन्य अभ्यारण्य ध्यान में रखना है, भैरमगढ़ और पामेड़। भैरमगढ़ का एरिया है एक सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर और पामेड़ का एरिया है दो सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर। पामेड़ बड़ा है भैरमगढ़ से, ठीक है। दोनों की स्थापना का वर्ष है उन्नीस सौ तिरासी। अगला है भोरमदेव दो हज़ार एक में स्थापित, एरिया है एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ऊपर आएंगे मुंगेली जिला, मुंगेली में है अचानक मार, अचानक मार भी एक टाइगर रिजर्व है, अचानक मार्ग भी एक टाइगर रिजर्व है, ठीक है, ये ध्यान रखें। चलिए पांच सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापना इसकी हुई थी, पांच सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर, क्लियर है। तो ये पूरा सारी चीजें मैंने बता दी। अब इससे प्रश्न कैसे बन सकते हैं, अगर इतनी बातें आपको ध्यान में है तो सबसे पहले पूछ सकते हैं कि सबसे बड़ा कौन सा वन्य अभ्यारण्य है। तो सबसे बड़ा अगर देखें मैप में तो यहां पर दिख रहा है छह सौ आठ वर्ग किलोमीटर, मतलब तमोर पिंगला सूरजपुर के अंतर्गत आने वाला सबसे बड़ा वन्य अभ्यारण्य है। कौन से जिले के अंतर्गत आता है, सबसे बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन है, सबसे प्राचीन कौन है, सबसे नवीनतम कौन है, इस प्रकार प्रश्न पूछ सकता है। तो सारे जिले भी आप याद रखना है, क्षेत्रफल भी याद रखना है, गठन वर्ष भी ध्यान में रखना है सभी का। तो सबसे बड़ा छह सौ आठ तमोर पिंगला। अब एक सेगमेंट आप ऐसे बना सकते हैं इतना करने के बाद कि उन्नीस सौ चौहत्तर वाले को एक साथ वर्ष के आधार पर लिख लीजिए, उन्नीस सौ पचहत्तर वाले को एक साथ। तो देखेंगे उन्नीस सौ पचहत्तर में कौन कौन बना, बादल खोल, गोमर्डा हो गया, अचानक मार हो गया, इसको एक साथ आप लिख सकते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर वाले को लिख लिया, फिर आने वाले, मतलब इस प्रकार वर्ष के गठन के क्रम में आप लिख सकते हैं चाहे तो। मैंने उदाहरण बता दिया। अब मैं बात कर लेता हूं सबसे नवीनतम वन्य अभ्यारण्य कौन सा है। तो देखिए दो हज़ार एक में गठित हुआ भोरमदेव वन्य अभ्यारण्य सबसे नवीनतम है। सबसे छोटा वन्य अभ्यारण्य कौन सा है, तो ये आ जाएगा बादल खोल, जिसका एरिया केवल एक सौ पांच वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। और सबसे प्राचीन वन्य अभ्यारण्य कौन सा है, तो सबसे प्राचीन वन्य अभ्यारण्य की बात करें तो उन्नीस सौ चौहत्तर में सीता नदी वन्य अभ्यारण्य धमतरी के अंतर्गत आने वाला।
ठीक है, तो ये आप किसी भी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर इस मैप के थ्रू दे सकते हैं वन्य अभ्यारण्य से रिलेटेड। ठीक है, अब जैसे कुछ जीव जंतु के बारे में पूछ दिया जाता है कि कहाँ किसकी खासियत है, तो ध्यान में रख लीजिए। देखिए वन भैंसा के संबंध में आपको उदंती ध्यान में रखना है, सोन कुत्ता के संबंध में आपको गोमाड़ा ध्यान में रखना है, विभिन्न सांपों की प्रजातियों को लेकर आपको बारनवा पारा ध्यान में रखना है। इस प्रकार आप ध्यान में रख सकते हैं। प्राकृतिक रूप से संरक्षित, अब हम मैं कुछ देर पहले बाद में राष्ट्रीय उद्यान भी बताऊंगा, ठीक है। ये थे वन्य अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान भी अलग होते हैं। तो इस प्रकार जीव जंतु के तौर पर भी आप ध्यान में रख सकते हैं इनको, ठीक है। बाघ के लिए आप अचानक मार्ग ध्यान में रख सकते हैं, ओके। तो ये है। वैसे जीव जंतु जानवरों से प्रश्न काफी कम बनते हैं। अब देखिए ऊपर के देखिए, बादल खोल सेमर सोते हो गया हाथियों के लिए है, ठीक। नील गाय के लिए आपका तमोर पिंगला सेमर सोत है। तो इस तरीके से चीजें आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। जीव जंतु जानवरों के बारे से के संबंध में प्रश्न कम पूछे गए हैं, इस कारण अभी फिलहाल ऐड नहीं किया, लेकिन जो भी चीजें बताया आप चाहे तो ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वन्य जीव अभ्यारण्य। अब हम आगे बढ़ते हैं। सबका वर्ष देख लीजिए ध्यान से, सबका वर्ग क्षेत्रफल देख लीजिए, ठीक। चलें आगे बढ़े। अब हम राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे। राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या है तीन। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या है तीन, ये आप ध्यान में रखें। छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या है तीन। एक है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, एक है आपका गुरु गुरु घासीदास गुरु घासीदास और एक है कांगेर वैली, ठीक है, एक है कांगेर वैली, ये ध्यान रखें आप। तीन राष्ट्रीय उद्यान इंद्रावती, गुरु घासीदास और कांगेर वैली, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। तो इनके संबंध में कुछ कुछ बातें ध्यान में रख, रख सकते हैं। वन्य अभ्यारण्य की संख्या आपको ध्यान में रखनी है और दोनों अलग अलग हैं, ठीक है ना, ये दोनों अलग अलग हैं, इसमें आपको कंफ्यूजन वाली स्थिति नहीं लानी है, कंफ्यूजन वाली स्थिति नहीं लाइएगा इसमें, ठीक है। चलिए देखिए, सबसे पहले इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो 1978 में इसका इस, इस, इसकी स्थापना हुई थी, बीजापुर जिले में है ये, और इसका एरिया भी ध्यान में रखना है बारह वर्ग किलोमीटर। छत्तीसगढ़ का सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है ये, और छत्तीसगढ़ में एकमात्र गेम सेंचुरी जिसका नाम है कुटरू गेम गेम सेंचुरी इसी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है। इंद्रावती नदी इसी राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से बहती है, इस कारण इसका नाम इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान रखा गया, ऐसा कह सकते हैं आप। प्रोजेक्ट टाइगर यहां से, प्रोजेक्ट टाइगर यहां से उन्नीस सौ तिरासी में शुरू हुआ था, फिर टाइगर रिजर्व घोषित किया गया 2009 से, ठीक है, टाइगर रिजर्व घोषित किया गया 2009 से, ये ध्यान रखें।
क्लियर है? चलिए आगे देखें। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान 1981 में इसका गठन हुआ, इसका निर्माण हुआ। कोरिया सूरजपुर में है ये, कोरिया और सूरजपुर में संयुक्त रूप से गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। इसका पुराना नाम है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, पुराना नाम को बदलकर गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया। इसका एरिया ध्यान में रखें 1441 वर्ग किलोमीटर, 1441 वर्ग किलोमीटर, और इस प्रकार ये छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है ना, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है ये, ध्यान रखें। और छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान होने वाला है, जो तीसरा राष्ट्रीय उद्यान हम देखेंगे। क्लियर है? तो राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या तीन है, वन्य अभ्यारण्य इसके पहले जो देखा वो था, दोनों में अंतर होता है। चलिए आगे देखें, सारी बातें इसके अंतर्गत कवर कर लिया हमने। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, अब एक चीज समझिए, देखिए प्रोजेक्ट टाइगर और टाइगर रिजर्व, ठीक, तीन है। एक अचानक मार्ग, एक आपका जो हमने अभी देखा इंद्रावती, ठीक है ना, इसके पहले हमने क्या देखा, इंद्रावती, प्रोजेक्ट टाइगर और टाइगर रिजर्व। और तीसरा, तीसरा जो आपका है वो मिलाकर है सीता नदी उद्यंती को, तो कुल चार नहीं है, तीन ही है। एक मिलाकर बनाया गया है, एक जो है वो मिलाकर बनाया गया है किसको, सीता नदी और उदंती को, तो वो एक ही माना जाएगा। ये कंफ्यूजन, आप कंफ्यूजन से बचिएगा मतलब। चलिए आगे देखें, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी, बस्तर में है, बस्तर जिले में। इसका एरिया है 200 वर्ग किलोमीटर, 200 वर्ग किलोमीटर, तो सबसे छोटा कह सकते हैं इसको। सबसे बड़ा आपका क्या हो जाएगा, गुरु घासीदास, और सबसे छोटा कुटरू, माफ कीजिए कांगेर घाटी। उन्नीस सौ बयासी में इसे एशिया का पहला बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था, लेकिन वर्तमान में यह बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। तो बायोस्फीयर रिजर्व कौन है, तो अचानक मार है वर्तमान में, ठीक है, 2005 से। लेकिन ये सबसे पहले डिक्लेयर हुआ था एशिया में पूरे उन्नीस सौ बयासी में बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व, लेकिन अभी नहीं है ये, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व से इसका जो क्राइटेरिया था वो हटा दिया गया है। क्लियर है। इसमें भैंसा दरहा नामक एक स्थान है जहां पर प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाए जाते हैं, पहले भी सुना होगा आपने। तितली पार्क भी, छत्तीसगढ़ का एकमात्र तितली पार्क भी इसी कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलिए वही चीजें लिखिए। वर्तमान में जो अचानक मार्ग है वही बायोस्फीयर रिजर्व है 2005 से। कौन से क्रम का, देश का चौदहवां, देश का चौदहवें नंबर का बायोस्फीयर रिजर्व अचानक मार्ग है, मुंगेली जिला, ठीक है। गिधवा पक्षी विहार, गिधवा पक्षी विहार, विहार जो है बेमेतरा के अंतर्गत आता है, बेमेतरा का नंदी घाट, नंदी घाट, ठीक है, और स्पेसिफाई कर दिया नंदी घाट। और दूसरा पक्षी विहार रहंगी के अंतर्गत जो बिलासपुर जिले में आता है, ठीक है, ये आप ध्यान में रखेंगे। क्लियर है। तो ये था पूरा वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान।
क्लियर? इसके अलावा कुछ परियोजनाएं भी चली जा, चलाई जा रही है छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा वन्य जीवों को लेकर, जैसे भालुओं को लेकर जामवंत परियोजना चलाई जा रही है और हाथियों को लेकर गजराज परियोजना चलाई जा रही है। तो हाथियों को लेकर गजराज परियोजना कहाँ चलेगी? जहाँ पर हाथी मुख्यतः पाए जाएंगे। तो हाथी कहाँ पर छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं? तो जशपुर वाला क्षेत्र, बलरामपुर वाला क्षेत्र, इधर कोरबा और रायगढ़, ठीक है, इतने क्षेत्रों में गजराज परियोजना चलाई जा रही है 2014 से। और जामवंत परियोजना भालुओं के लिए है, वो भी 2014 से संचालित है। तो भालू भालू कहाँ पर होंगे? मनेन्द्रगढ़ में, कटघोरा में, ठीक है, यहाँ पर चलाए जा रहे हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया हमारा ये। अब हम पीडीएफ के फॉर्म में देखेंगे बचे हुए टॉपिक। बचे हुए टॉपिक मतलब अभी तो मेजर ही पोर्शन बचा हुआ है, जिसमें भूगर्भिक संरचना, खनिज, नदी, नाले, जलप्रपात, ये सारी चीजें कवर होंगी। चलिए, भौगोलिक सीमा हमने छत्तीसगढ़ की देख रखी थी। अब हम शुरू करेंगे जिले निर्माण के क्रम से, ये भी भूगोल के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है ना। चलिए देखिए जिले निर्माण का क्रम, कौन कौन से जिला कब बना, ठीक है ना। तो देखिए उन्नीस सौ इकसठ बैसठ की बात करें तो दो जिले छत्तीसगढ़ से, रायपुर और बिलासपुर, सबसे पहले दो गठित होने वाले जिले रायपुर और बिलासपुर उन्नीस सौ इकसठ बैसठ, ठीक है। अगर प्रश्न पूछ लिया जाए तो उन्नीस सौ इकसठ को टिक मारा है मैंने, उन्नीस सौ बैसठ इकसठ ये तरीके से देखिए, क्योंकि मध्य प्रांत बरार का निर्माण हुआ था और छत्तीसगढ़ एक संभाग के रूप में जुड़ा हुआ था, ठीक है। तो उसी मध्य प्रांत का एक भाग था छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ के अंतर्गत बनने वाले दो जिले रायपुर और बिलासपुर। क्लियर? सबसे पहले नौ बनने वाले जिले रायपुर और बिलासपुर उन्नीस सौ इकसठ बैसठ, ठीक है। आगे देखें उन्नीस सौ छह दुर्ग, उन्नीस सौ छह में दुर्ग जिले का निर्माण हुआ, तीसरा छत्तीसगढ़ का जिला। क्लियर? याद करते जाइए साथ साथ। दो जिले बन गए, तीसरा जिला दुर्ग उन्नीस सौ छह। बंगाल विभाजन कब? उन्नीस सौ पांच, जस्ट उसके एक साल बाद याद रख लीजिए, ऐसा आप ध्यान में रख सकते हैं। क्लियर है? उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस वर्ष की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अड़तालीस में तीन जिले, उन्नीस सौ अड़तालीस में तीन जिले, ठीक है। उन्नीस सौ अड़तालीस में तीन जिले कौन कौन से? रायगढ़, बस्तर, सरगुजा। रायगढ़, बस्तर, सरगुजा। तो कुल जिलों की संख्या हो गई तीन प्लस तीन यहां पर छह। मैं बताते जा रहा हूं, साथ साथ देखिएगा। उन्नीस सौ अड़तालीस तक जिलों की संख्या छह, आजादी के पहले तीन, आजादी के जस्ट बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ भारत, उन्नीस सौ अड़तालीस में जिलों की संख्या हो गई छह।
अब कैसे याद रखें रायगढ़, बस्तर और सरगुजा को? तो राय बस सर, राय बस सर करके एक कोड ध्यान में रख लेना। देखो राय बस सर राज, एक अगला जिला भी बता देता हूं साथ साथ, राय बस सर राज, राय बस सर राज, ये कोड है। तो राय से रायगढ़, बस से बस्तर, सर से सरगुजा और राज से फिर से क्या आ जाएगा, राजनांदगांव। हालांकि राजनांदगांव का गठन वर्ष 1973 है, लेकिन 1948 में तीन एक साथ याद रख लीजिए और कोड चारों का एक साथ याद रख लीजिए। क्या होता है, तो 1973 में एक जिला निर्माण हुआ राजनांदगांव, और कुल मिलाकर हो गए जिलों की संख्या सात यहां से। क्लियर है? अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ष है उन्नीस सौ अंठानवे। उन्नीस सौ अंठानवे मतलब छत्तीसगढ़ राज्य बनने के जस्ट पहले, दो वर्ष पहले, उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार में छत्तीसगढ़ का निर्माण हुआ राज्य के रूप में। उन्नीस सौ अंठानवे में देखिए क्या क्या बनेगा। पहले तो कोड याद करिए, J K D M D, J K D M D. थोड़ा मैं काम करता हूं, बड़ा कर देता हूं इसको, देख लीजिएगा। यहां तक तो क्लियर है, 1948 तक राय बस्तर, रायगढ़, बस्तर, सरगुजा, ठीक है, छह जिले यहां तक हो गए। अब मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं, देख लीजिएगा, ठीक है ना, थोड़ा बड़ा कर देता हूं इसको। चलिए अब यहां पर बात करते हैं, देखिएगा। चलिए 1973 में राजनांदगांव मैंने आपको बताया। इस प्रकार जिलों की संख्या कुल हो गई कितनी, तीन तीन छह और एक सात। उन्नीस सौ अंठानवे आप ध्यान रखें, उन्नीस सौ अंठानवे में आपको कितने जिले ध्यान में रखने हैं, तो देखिएगा यहां से, ठीक है। जे पहले कोड याद करिए यहां से, J K D M D, J K D M D याद करें, जे के डी एम डी, ठीक। जे से दो जिले निर्माण होंगे, जे से आने वाले दो जिले बनेंगे, जशपुर और जांजगीर चांपा, जशपुर और जांजगीर चांपा। जे हो गया, के की बात करते हैं, के से चार जिले बनेंगे, कोरिया, कोरबा, कवर्धा, कांकेर, ठीक है। के से चार जिले याद आने चाहिए, कोरिया, कोरबा, कवर्धा, कांकेर, ठीक है। इसमें ध्यान रखें कोंडागांव ना आए, कोंडागांव ना आए, कोंडागांव अगर आपने कर दिया के से तो फिर वो गलत हो जाएगा, क्योंकि कोंडागांव हम देखेंगे बाद में, है कि नहीं। तो के से आने वाले कौन कौन से जिले, कोरिया, कोरबा, कवर्धा, कांकेर। थोड़ा सा दिमाग में लगाइएगा कि कोंडागांव तो नवनिर्मित जिला है ना, ठीक है, तो उस समय तो हो नहीं सकता, उन्नीस सौ अंठानवे की बात कर रहे हैं। तो कोरिया, कोरबा, कवर्धा, कांकेर, ये आपके चार, तो जे और के यहां पर हो गया। डी एम डी, डी से दंतेवाड़ा, डी से दंतेवाड़ा, एम से महासमुंद और डी से धमतरी। डी एम डी से, डी से दंतेवाड़ा, एम से महासमुंद, डी से धमतरी, ठीक है। तो काउंट कर लीजिए, यहां तक जिलों की संख्या, राजनांदगांव तक जिले की संख्या सात थी। अब यहां पर काउंट करें तो दो और चार छह और छह और तीन नौ, ठीक है, नौ, मतलब उन्नीस सौ अंठानवे में नौ जिले बने एक साथ। उन्नीस सौ अंठानवे में नौ जिले बने, कुल नौ और सात हो गए सोलह। और अब जस्ट इसके बाद आपका छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण हो जाएगा, है कि नहीं, छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण हो जाएगा एक नवंबर 2000 को। और इस प्रकार छत्तीसगढ़ के निर्माण के समय छत्तीसगढ़ में कुल 16 जिले थे।
क्लियर है ना? चलिए आगे देखते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण के बाद की बात करेंगे। 2007 की बात करें तो 2007 में दो जिले बने, नारायणपुर और बीजापुर। नारायणपुर और बीजापुर, ठीक है, नारायणपुर और बीजापुर याद करते चले साथ साथ, ठीक है ना, नारायणपुर और बीजापुर। तो अब देखिए, जब कहीं पर कुछ आंकड़े आधारित प्रश्न बनते हैं तो उसमें लिखा रहता है 18 जिलों के हिसाब से या 27 या 28 जिलों के हिसाब से। तो वो इसलिए लिखा होता है क्योंकि आपका वर्ष 2011 में जनगणना हुई, 2011 में जनगणना हुई, और वैसे 2021 में भी होनी चाहिए थी, अब 10 साल के बाद होती है जनगणना, लेकिन कोविड वाली स्थिति के कारण अभी कुछ जनगणना वाला कुछ जैसा नहीं है, लेकिन 2011 में हुई थी पिछले बार। तो 2011 तक छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या थी 18। मतलब जब जनगणना हुई 2011 की तो उस समय 18 जिले थे और 18 जिलों के हिसाब से आंकड़े मिले 2011 की जनगणना के, जितने भी बातें होती है। तो इस कारण 18 जिलों के हिसाब से मतलब 2011 की जनगणना को ध्यान में रखकर प्रश्न पूछे जाते हैं कई बार, अभी भी। क्लियर है? तो मतलब 2007 में चूंकि दो जिले और बन गए और 2011 तक जिलों की संख्या हो गई 18। क्लियर है? चले आगे देखें, अब आगे देख लेते हैं। 2012 में बनेंगे, अब 2012 में बनेंगे जिले, देखेंगे एक साथ बहुत सारे। रायपुर संभाग से ध्यान में रखिएगा, रायपुर संभाग से दो जिले बनेंगे, बलौदा बाजार और गरियाबंद। देखिए पांच संभाग है, पांच संभाग में हर संभाग से क्या क्या जिले बने 2012 में, मैं ये बताने की कोशिश करूंगा। देखिएगा, रायपुर संभाग से आपका बना बलौदा बाजार और गरियाबंद, दो जिले, महासमुंद तो बन चुका था पहले। दुर्ग संभाग से भी दो जिले बनेंगे, बेमेतरा और बालोद, ठीक है। सरगुजा संभाग से भी दो जिले बनेंगे, बलरामपुर और सूरजपुर, बलरामपुर और सूरजपुर, ठीक है। बिलासपुर संभाग से केवल एक जिला बनेगा, वो है मुंगेली। बस्तर संभाग से, बस्तर संभाग से बनेगा कोंडागांव और सुकमा, ठीक है। बस्तर संभाग से आपका बनेगा कोंडागांव और सुकमा। लेकिन यहां पर मैंने एक चीज लिखी हुई है, यहां पर से मैंने एक चीज लिखी हुई है कि दंतेवाड़ा से सुकमा बन रहा है, दंतेवाड़ा से सुकमा बन रहा है, इसका यह मतलब है जो सुकमा बना है वो दंतेवाड़ा क्षेत्र से बना है, जबकि कोंडागांव बस्तर जिले से, बस्तर जिले के क्षेत्रफल से बना हुआ है, मतलब उसका मातृ जिला अगर बोले तो उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सुकमा का मातृ जिला दंतेवाड़ा और कोंडागांव का मातृ जिला बस्तर होगा। मुंगेली का मातृ जिला बिलासपुर, सूरजपुर बलरामपुर का मातृ जिला सरगुजा, बालोद और बेमेतरा का मातृ जिला दुर्ग, गरियाबंद बलौदा बाजार का मातृ जिला रायपुर। ये मातृ जिला भी आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है इतना? तो मातृ जिला भी आप ध्यान में रखें और कौन किससे बना है ये मैंने बता दिया आपको पूरा। तो इस प्रकार, इस प्रकार आपका कुल 27 जिले हो गए, 27 जिले हो गए 2012 तक, 2012 तक 27 जिले हो गए। अब 28वां जिला कब बना? तो फरवरी 2020 में बना आपका 28वां जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही। ठीक है, एक ही जिले के नाम है ये, ध्यान से देखिएगा, तीन जिले अलग अलग नहीं है ये। फरवरी 2020 में गौरेला पेंड्रा मरवाही, कुल मिलाकर अब छत्तीसगढ़ में 28 जिले हैं। ये हो गया जिले निर्माण का क्रम, ध्यान में रखेंगे दोस्तों, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े। अब छत्तीसगढ़ के भूगर्भीय संरचना और छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक विभाजन, उसकी बात कर लेते हैं। महत्वपूर्ण सेक्शन यहाँ पर से स्टार्ट हो रहा है, इसके पहले भी प्रश्न बनते डेफिनेटली, लेकिन अब हम बात करेंगे कि कौन-कौन से पर्वत हैं, पठार हैं, मैदान हैं, तो ये सारी खास बातें हम करेंगे, कौन-कौन से पहाड़ों के नाम हैं, इस प्रकार की बातें हम करेंगे इसके अंतर्गत, है ना। तो देखिएगा, चलिए शुरू करते हैं अब छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक विभाजन, छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक विभाजन, ठीक है। चलिए थोड़ा सा मैं बड़ा करके पढ़ाता हूं यहाँ पर। सबसे पहले छत्तीसगढ़ के प्राकृतिक विभाजन की हम बात करते हैं। मतलब छत्तीसगढ़ को प्रकृति ने कैसा विभाजित किया है उसका आधार है यहां पर। क्या है आधार? कि प्राकृतिक रूप से विभाजन होने पर छत्तीसगढ़ के चार भौतिक प्रदेश हैं, चार भौतिक प्रदेश हैं छत्तीसगढ़ के। ये चारों भौतिक विभाग यहां पर लिखे हुए हैं। ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा। पहला भौतिक विभाग है पूर्वी बघेलखंड का पठार, ये पूर्वी बघेलखंड का पठार कहते हैं इसको। दूसरा, दूसरा जो है जशपुर सामरी पाट प्रदेश, तीसरा ये जो है महानदी बेसिन और चौथा दंडकारण्य का पठार। तो अब ये चार आपको भौतिक प्रदेश मतलब प्रकृति ने विभाजित किए हैं इनके प्राकृतिक गुणों के आधार पर, प्राकृतिक विशेषता के आधार पर, है ना, इस कारण ये प्राकृतिक विभाजन कहलाता है। अब ये वाले क्षेत्र को पूर्वी बघेलखंड का पठार क्यों कह रहे हैं, जबकि ये पश्चिमी भाग में आ रहा है, ये पश्चिम है? तो उसके पीछे कारण यह है कि बघेलखंड का पठार का जो विस्तार है वो इधर तरफ है, ऐसा पूरा। तो चूंकि ये पूरा बघेलखंड का पठार है तो बघेलखंड के पठार का पूर्वी भाग है ये वाला पोर्शन, ये पश्चिमी भाग, ये पूर्वी भाग, तो पूर्वी भाग है ये वाला पोर्शन, इस कारण बघेलखंड के पठार का पूर्वी भाग कहा जा रहा है, पूर्वी बघेलखंड का पठार कहा जा रहा है। रीजन स्पष्ट हुआ, ठीक है। चलिए अब बारी बारी से हम डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया प्राकृतिक विभाजन अलग अलग। अब यहां पर देखिए भू आकृति, भू आकृति के आधार पर विभाजन कैसे होगा छत्तीसगढ़ का। भौतिक स्वरूप कहना चाहिए या भू आकृति कहना चाहिए, मतलब भू आकृति कैसे कैसी होती है, या तो पहाड़ होते हैं, या तो पठार होता है, या तो मैदान होता है, उसके आधार पर कैसे विभाजन किया गया है। तो पहला हम मैदानी क्षेत्र की बात कर लेते हैं। मैदानी प्रदेश कौन कौन से हैं? छत्तीसगढ़ का मैदान, ठीक है, छत्तीसगढ़ का मैदान मतलब मुख्यतः ये वाले क्षेत्र को जिसमें बिलासपुर, दुर्ग और रायपुर संभाग के मैदान आते हैं, इसको छत्तीसगढ़ का मैदान कहा जाता है। ये पूरा बीच वाला भाग, ये ऐसा बीच वाला भाग पूरा ऐसा, ठीक है, छत्तीसगढ़ का मैदान।
आगे बात करें बस्तर का मैदान, बस्तर का जो मैदानी क्षेत्र है उसको बस्तर का मैदान, Kotri basin, Sarangarh basin, Korba basin, ठीक है। नीचे Hasdeo Rampur basin, Surguja basin, Rihand basin, Kanhar basin, ये सारे अभी आपको देखने को मिलेंगे। बस ये मैदानी क्षेत्र का नाम आप ध्यान में रखिए, आगे आएगा। क्या? छत्तीसगढ़ का मैदान, बस्तर का मैदान, कोटरी बेसिन, ठीक है, सारंगढ़ बेसिन, कोरबा बेसिन, ये सारे जिलों के अगर आपको ध्यान में है तो ये भी ध्यान में आ जाएगा और आगे मैप में भी बताया मैंने। Hasdeo Rampur basin, Surguja basin, Rihand basin, Kanhar basin, ये सभी मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। पहाड़ी क्षेत्र में क्या क्या आते हैं तो देखिएगा मैकल श्रेणी, ये राजनांदगांव कवर्धा वाला क्षेत्र मैकल श्रेणी, ठीक है। छुरी उदयपुर की पहाड़ी, कोरबा वाले क्षेत्र देखें, कोरबा का उत्तरी भाग, छुरी उदयपुर की पहाड़ी, अबूझमाड़ की पहाड़ी, नारायणपुर वाला क्षेत्र, बीजापुर वाला क्षेत्र, चांग बखार देवघर की पहाड़ी, कोरिया वाला क्षेत्र, ये पहाड़ी क्षेत्र है मुख्यतः, ठीक है। पठार वाले क्षेत्र की बात करें तो मैन पाट, जारंग पाट, जमीर पाट, सामरी पाट, जशपुर पाट, पेंड्रा लोरमी का पठार, ठीक है, पेंड्रा लोरमी का पठार, धमतरी महासमुंद उच्च भूमि, दुर्ग उच्च भूमि, बस्तर का पठार, ये सभी पठार वाले क्षेत्र में आते हैं। तो ये भौतिक स्वरूप मतलब हमारा जो छत्तीसगढ़ का भूमि है वो किस प्रकार का है, पहाड़ है, पठार है या मैदान है, इसके आधार पर यह पूरा क्लासिफिकेशन है। क्लियर है? तो ये हो गया प्राकृतिक रूप से विभाजन, ये हो गया भौतिक स्वरूप या भौतिक आकृति के आधार पर विभाजन, ठीक है। चलिए अब हम पहले क्षेत्र की बात करेंगे, इसको बारी बारी से पूरा डिस्कस करेंगे। पहले पूर्वी बघेलखंड का पठार देखिए, कंफ्यूजन बहुत होता है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, कंफ्यूजन बहुत होता है, तो इस कंफ्यूजन से बचने के लिए आप देखिए यहाँ पर सारी चीजें। ये पूर्वी बघेलखंड का पठार मतलब छत्तीसगढ़ का आप क्षेत्र देखेंगे तो छत्तीसगढ़ का ये वाला क्षेत्र, इसकी हम बात करेंगे, ठीक है। अब पूर्वी बघेलखंड के पठार को सोन नदी बेसिन का भाग भी कहा जाता है, क्योंकि हम छत्तीसगढ़ के उत्तरी क्षेत्र से देखें तो ऐसी सोन नदी हमको बहती दिखाई देती है, जो बाद में जाके गंगा नदी में मिलती है। तो इस कारण पूर्वी बघेलखंड के पठार को सोन के बेसिन का भाग भी कहा जाता है। ये सारे जो वीडियो लेक्चर्स है ना ऑलरेडी डिटेल फॉर्म में बने हुए, लेकिन एक ही वीडियो के अंतर्गत रिवाइज करना है, तो उस उद्देश्य से ये सारी बातें मैं फिर से आपके सामने लेकर आया हूँ। तो यहाँ पर आप एक चीज देखिएगा, यहाँ पर दो मुख्य नदी, एक कन्हार नदी है, एक रिहंद नदी है, ये बह रही है। ऊपर से यहाँ पर आपकी हसदेव नदी नीचे की तरफ प्रवाहित होती है और रिहंद और कन्हार ऊपर की तरफ प्रवाहित होती है। उसके अलावा अन्य सहायक नदी के तौर पर भी हम यहाँ पर देखते हैं। अब इनके संबंध में कुछ बात देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए, यह जो पठार है पूर्वी बघेलखंड का पठार, यह गंगा नदी महानदी के बीच जल द्विभाजक का कार्य करता है, जल द्विभाजक का कार्य करता है, ठीक है ना। देखिए इसके नीचे वाले क्षेत्र से हम बात करें, यहां पर से लेके बात करें तो यहां पर ऐसा महानदी प्रवाहित होती है और ऊपर अगर हम बात करें तो मुख्य नदी बहने वाली गंगा नदी है, ठीक है ना कि नहीं। तो ये गंगा नदी, ये महानदी, बीच में कौन सा स्थल भाग है, ये आपका पूर्वी बघेलखंड का पठार है, पठार है। तो इस कारण इसको ऐसा कहा जा रहा है कि यह पठार जो है ना, पूर्वी बघेलखंड का पठार जो है, गंगा नदी और महानदी के बीच जल द्विभाजक का दक्षिण भाग है, ठीक है, ये कहा गया है इसमें। आगे देखिए, इस वाले क्षेत्र में आर्कियन शैल समूह भी मिलता है, गोंडवाना शैल समूह भी प्रधानता है। मुख्य रूप से गोंडवाना शैल समूह की प्रधानता यहाँ पर, क्योंकि कोयला क्षेत्र है। कोरिया की बात करें, सूरजपुर की बात करें, ठीक है, थोड़ा सा कोरबा का भाग ले लेते हैं, तो यहाँ पर सभी गोंडवाना शैल समूह की प्रधानता है। थोड़े आर्कियन समूह भी पाए जाते हैं पहाड़ी क्षेत्रों में, यहाँ पर लिखा हुआ है। मुख्य रूप से लाल पीली मिट्टी यहाँ पर है। फसल चावल, ज्वार, तिल, अलसी, पूरा क्लासिफिकेशन के बारे में जानकारी मैं बता रहा हूं आपको। आगे देखें, चावल मुख्य कर्क रेखा इसके मध्य से होकर गुजरती है। जैसे कि हमको पता है कि कोरिया के सोनहट तहसील से कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा का इंटरसेक्शन पॉइंट है, जहां पर दोनों रेखाएं मिलती है कोरिया में, ठीक है, सोनहट में। तो इस प्रकार कर्क रेखा इसके मध्य से होकर गुजरती है। औसत वर्षा, यहाँ की औसत वर्षा भी महत्वपूर्ण है, देखिएगा औसत वर्षा है 125 सेंटीमीटर, 125 सेंटीमीटर, क्लियर है, सेंटीमीटर ध्यान रखें। आगे औसत ऊंचाई इस क्षेत्र की है 700 मीटर। ये सब बेसिक जानकारियां मैं आपको बता रहा हूं। अब देखिए पर्वत चोटी कौन कौन सी है, ठीक है ना, पर्वत चोटी देखिएगा यहां से। चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी कोरिया वाले क्षेत्र में मुख्य रूप से फैली हुई है पूरी। इस प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है देवगढ़, 1033 मीटर, ठीक है ना। इस प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी का नाम है क्या? देवगढ़ की चोटी, 1033 मीटर, ये आप ध्यान में रखेंगे। चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी के अंतर्गत ही आने वाला है ये, ठीक है। यहां पर कैमूर, कैमूर पर्वत श्रेणी भी है, कैमूर पर्वत श्रेणी भी है। दूसरा रामगढ़ की पहाड़ी है, रामगढ़ की पहाड़ी, ठीक है। तो ये तीन मुख्य पहाड़ी श्रेणी, श्रेणी आपको ध्यान में रखनी, चांग बखार देवगढ़ की पहाड़ी, कैमूर पर्वत श्रृंखला और रामगढ़ की पहाड़ी। क्लियर है, ठीक है। अन्य पर्वत के रूप में बात कर लेते हैं तो यहां पर धोबोताल, उमारता दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में, चिरवेन, हराई, सीता लेखनी की पहाड़ी, पूछ लिया गया था प्रश्न, सीता लेखनी की पहाड़ी कहां पर है, ठीक है, तो आंसर सूरजपुर था यहां पर। टोंगलेखा, डूला पहाड़ और परबा हिल, ये सभी के सभी इसी क्षेत्र में पाए जाने वाले हिल है। तो आप एक तरीके से देखिए एकदम प्रॉपर यहाँ पर जिला मेंशन नहीं है, लेकिन आपको पता चल गया पूर्वी बघेलखंड के पठार में है। अब पूर्वी बघेलखंड के पठार की बात करें ना, तो इसमें कौन कौन सा जिला समाहित है, तो वो मुख्य प्रश्न हो सकता है। तो देखिए पूरा पूरा कोरिया, पूरा पूरा कोरिया जिला है, सूरजपुर है पूरा पूरा, और सरगुजा का ज्यादातर भाग इसमें शामिल है, ठीक है, सरगुजा का ज्यादातर भाग इसमें शामिल है। क्लियर है। अब एक फैक्ट यहां लिखा है, सोन नदी मतलब सोन नदी जो है अभिनति घाटी या दरार घाटी में प्रवाहित होती है। चलें आगे देखें और, तो ये सारे इसमें पर्वत श्रृंखला इसमें ध्यान रखेंगे। एक और चीज, ये जो पूर्वी बघेलखंड में जितनी भी पर्वत श्रेणियां पाई जाएंगी, पूर्वी बघेलखंड में जितनी भी पर्वत श्रेणियां पाई जाएंगी वो विंध्य पर्वत श्रेणी का भाग होंगी, विंध्य पर्वत श्रेणी का भाग होंगी।
विंध्य पर्वत श्रेणी का भाग होंगी। तो छत्तीसगढ़ के ऊपर से ऊपरी क्षेत्र में जो पर्वत श्रृंखला होगी वो विंध्य पर्वत श्रेणी का भाग होगी, जबकि छत्तीसगढ़ के मध्य भाग में, मतलब कहां से बात करें, कवर्धा, राजनांदगांव, यहां से जो पर्वत श्रेणी फैली हुई है छत्तीसगढ़ में, उसे सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का भाग माना जाता है। ठीक है, तो ये आप एडिशनल ध्यान में रखेंगे। क्लियर? चलिए, अब मैं क्या कह रहा था इसके संबंध में कि ये पर्वत श्रेणी आपको पता चल गया पूर्वी बघेलखंड के पठार में है, तो कौन-कौन से जिलों के अंतर्गत हो सकते हैं ये, ये भी आपको ध्यान में रखना है। एकदम एग्जैक्टली जिस सोर्स मैंने लिया था उस सोर्स में इसका प्रॉपर जिला नहीं वर्णन किया गया। ठीक है, चलें आगे देखें। अगला है आपका जशपुर सामरी पाट प्रदेश। जशपुर सामरी पाट प्रदेश, इसकी चर्चा करते हैं। तो देखिएगा, ये थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूं इसको। जशपुर सामरी पाट प्रदेश मतलब ये वाला क्षेत्र ऑलरेडी टिक मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है। अब इसके संबंध में हम पूरी बातें करते हैं। पहले तो कौन-कौन से पाट प्रदेश पाए जाएंगे ये देखिए। जैसे जितने भी पाट प्रदेश होते हैं ना, सबके पार्ट, जैसे आपका हो गया मैन पार्ट, पंडरा पार्ट, कुसमी पार्ट, लहसुन पार्ट, जमीर पार्ट, ये सारे जो पार्ट है, पार्ट प्रदेश है, जब पठारी क्षेत्र है, वो कहाँ कहाँ पर होगा वो देखिए। देखिए ये पूरा मैंने बना रखा है, ठीक है। अब इसमें कौन-कौन से जिले आते हैं, तो बलरामपुर का हिस्सा आएगा, पूरा जशपुर आएगा और सरगुजा का, सरगुजा का सीतापुर तहसील आएगा, ठीक है। सीतापुर और मैन पार्ट, सीतापुर और मैन पार्ट सरगुजा का आने वाला है। तो मतलब जब हम पूर्वी बघेलखंड की बात करें, बघेलखंड के पठार की बात करें, तो उसमें सरगुजा तो आएगा, लेकिन कौन-कौन से स्थान को छोड़कर, मैन पार्ट, सरगुजा का मैन पार्ट और सीतापुर तहसील को छोड़कर वो आता है सरगुजा किसमें, पूर्वी बघेलखंड के पठार में, और सरगुजा का मैन पार्ट और सीतापुर जशपुर सामरी पाट प्रदेश के अंतर्गत आता है। तो देखिए यहां पर कौन-कौन से पाट प्रदेश है। ऊपर से नीचे की बात करें तो देखिए सबसे यहां पर जो दिख रहा है आपका सामरी पाट दिख रहा है। सामरी पाट के नीचे देखिए सामरी पाट का ही भाग के तौर पे कुसमी पाट हमको देखने को मिलता है। यहां पर ये छत्तीसगढ़ जशपुर के आपके बोलना चाहिए पूर्वी भाग में जमीर पाट, इधर अगर आए तो आपको लहसुन पाट मिलेगा और दोनों के बीच में मतलब सामरी के नीचे यह वाला क्षेत्र आपको पंडरा पाट मिलेगा। पूरा एरो के साथ यहां पर देखिएगा ध्यान से, ठीक है। तो ये पूरा आपका सामरी पाट, सामरी पाट के अंतर्गत कुसमी पाट आता है। ये पूर्वी भाग आपका जमीर पाट, इसके नीचे आपका पंडरा पाट और ये सबसे पश्चिमी भाग में लहसुन पाट, ठीक है। नीचे आइए, ये आपका पूरा पूरा बड़ा क्षेत्र दिख रहा है, ये पूरा यहां से यहां, ये आपका जशपुर पाट है, ठीक है, जिसमें आप सुने होंगे सन्ना तहसील और बगीचा तहसील, ठीक, और नागलोक जिसे कहते हैं तपकरा, इसी के अंतर्गत आता है। जशपुर पार्ट के इधर तरफ बाएं तरफ आएंगे तो जारंग पार्ट आपको मिलेगा और जारंग पार्ट के फिर बाएं तरफ मतलब पश्चिमी भाग में मैन पार्ट मिलेगा, ठीक। और जस्ट इसके नीचे पत्थल गांव लैलूंगा का पठार आपको मिलेगा, जो इसी जशपुर पठारी प्रदेश का भाग है।
क्लियर है? यहाँ से एक नदी प्रवाहित होती जा दिख रही है आपको, जो नीचे जाकर आपकी महानदी में मिलती है, वो है ईब नदी। लेकिन ईब नदी जो है वो छत्तीसगढ़ में जाकर महानदी से नहीं मिलती, उड़ीसा में जाकर मिलती है। वैसे ही इस वाले क्षेत्र, मैनपाट क्षेत्र से आप देखें तो मांड नदी प्रवाहित हो रही है, है ना, तो ये ध्यान रखें। तो इतने सारे पाट प्रदेश हैं, ये ध्यान रखें आप, ठीक है। अब इसका ढाल किधर है, ज्यादातर पूछ लिया जाता है कि इस भूमि या इस भूभाग का ढाल किस, किस तरफ है, ऐसे प्रश्न बनते हैं CGPSC में। तो सुनिए, किसी भी भूभाग का ढाल उस तरफ होगा जिस तरफ नदी की प्रवाह की दिशा होगी उस क्षेत्र में। तो यहां पर देखिए ईब नदी जो है, मांड नदी जो है नीचे की तरफ प्रवाहित हो रही है। तो इस भूभाग का, जशपुर सामरी पाट प्रदेश भूभाग का ढाल दक्षिण की तरफ होगा, दक्षिण की तरफ होगा, ठीक है, ये ध्यान में रखना है क्योंकि दक्षिण में बह रही है नदी। ओके, चलिए अब देखिए क्या प्रश्न और बनता है। तो वो सारे प्रश्न का आ, मैंने यहाँ पर बताने की कोशिश की है। तो देखिए, और पाट प्रदेशों का पूर्व से पश्चिम में क्रम पूछ दिया जाता है और उत्तर से दक्षिण में भी क्रम पूछ दिया जाता है, तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे। पूर्व से पश्चिम मतलब यहां से लेकर आगे बढ़े पश्चिम की तरफ, तो कौन कौन से पार्ट पहले पढ़ेंगे, है ना, मतलब पूर्व से शुरू करते हुए पश्चिम की तरफ जाए तो पहले कौन कौन से, पहले कौन से पार्ट पढ़ेंगे उसका क्रम जमाना है। तो सबसे पहले सबसे आपका पूर्व में पड़ता है जशपुर पार्ट। जशपुर पार्ट के बाद आपका सामरी पार्ट पड़ेगा। पूर्व से पश्चिम बढ़ रहे हैं मतलब इधर से इधर बढ़ रहे हैं, ठीक है ना, पूर्व से पश्चिम। सामरी पार्ट के बाद आपका जम, जमीर पार्ट पड़ेगा, जमीर के बाद जारंग और जारंग के बाद सबसे बाद में मैन पार्ट पड़ेगा। ये क्रम है आपका, ठीक है। जशपुर, जशपुर के बाद सामरी, सामरी के बाद जमीर, जमीर के बाद जारंग, जारंग के बाद मैन पार्ट। ये ऑर्डर आप ध्यान में रखेंगे। मैप के थ्रू देखने में थोड़ा सा लगता है कि ये पहला आना चाहिए था, लेकिन आयोग द्वारा लिया गया आंसर यही है और इसी क्रम में आपको ध्यान में रखना है। आगे देखिए उत्तर से दक्षिण कौन सा है, तो ऊपर तो सबसे पहले हमने सामरी पार्ट ही देखा था, तो सबसे उत्तर में होगा, उत्तर से दक्षिण मतलब इस प्रकार हम क्रम देख रहे हैं। उसके बाद आपका जमीर पार्ट पड़ेगा, जमीर के बाद जारंग पार्ट पड़ेगा, फिर जशपुर पार्ट पड़ेगा और सबसे नीचे मैन पार्ट पड़ेगा। मतलब आप देखें पूर्व से पश्चिम या उत्तर से दक्षिण तो सबसे आखिरी में दोनों की तरफ मैन पार्ट पड़ रहा है, ठीक है। चलिए आगे कुछ फैक्ट देखते हैं, पूरा एनालिसिस कर रहे हैं, दिमाग में बैठाने की कोशिश कीजिएगा दोस्तों ना, यहां पर देखिएगा। चलिए, संरचना की दृष्टि से यह जो आपका जशपुर सामरी पाट प्रदेश है, छोटा नागपुर के पठार का भाग है। छोटा नागपुर का पठार का एक्सपांशन मुख्य रूप से झारखंड क्षेत्र में है, तो झारखंड वाले क्षेत्र में विस्तृत छोटा नागपुर का पठार का भी भाग माना जाता है इसको, ठीक है। और शैल समूह कौन कौन से होंगे तो देख लीजिए इसके बारे में सारी जानकारी। दक्कन ट्रैप मिलेगा, दक्कन ट्रैप मिलेगा, ठीक है। और दक्कन ट्रैप काली मिट्टी का सोर्स माना जाता है, और ये जो दक्कन ट्रैप है आग्नेय शैल है, इग्नियस रॉक है, और जहां इग्नियस रॉक होगा काली मिट्टी पाई जाएगी, ये भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और चलिए आगे देखें, यहां पर मिट्टी के तौर पे लेटराइट मिट्टी भी पाई जाती है। एक और चीज देखिए, यहां पर का जो मैदानी भूभाग होगा ना वहां पर काली मिट्टी होगी, और जो पहाड़ी क्षेत्र होगा वहां पर लेटराइट मिट्टी होगी। ये कंफ्यूजन आप दूर करिए। तो देखिए काली मिट्टी का भी भाग पाया जा रहा है क्योंकि दक्कन ट्रैप है, जहां दक्कन ट्रैप होगा काली मिट्टी मिलेगी मैंने कहा। और साथ ही साथ लेटराइट मिट्टी पर्वतीय क्षेत्रों, पहाड़, जो ऊंचाई भूमि है, ऊंची भूमि है, पठारी भूमि है, वहां पर आपका लेटराइट मिट्टी मिलेगा। और लेटराइट मिट्टी में कौन कौन सी फसल होती है, तो जितने भी बागानी फसल है, चाय हो गया, आलू हो गया, लीची हो गया, टमाटर हो गया। और लुड़ेग, टमाटर की राजधानी कहा जाता है छत्तीसगढ़ से, टमाटर का उत्पादन सबसे अधिक होता है। और लुड़ेग भी, लुड़ेग भी इसी प्राकृतिक विभाजन के अंतर्गत, भूभाग के अंतर्गत आता है। क्लियर है? आगे देखें, खनिज कौन सा होगा, तो बॉक्साइट होगा, बॉक्साइट होगा। जहां दक्कन ट्रैप होगा खनिज के रूप में बॉक्साइट देखने को मिलेगा, ये चीज ध्यान रखें। तो इसी कारण इसका रिलेशन मैंने ये एरो के थ्रू समझाने की कोशिश की है। जहां पर डेक्कन ट्रैप होगा, डेक्कन ट्रैप पर्वत जो शैल समूह होगा उसमें बॉक्साइट खनिज मिलेगा। अन्य खनिज के रूप में अभ्रक, यूरेनियम, कोयला। ठीक, चलिए आगे देखें। अब ट्रैप किसको कहते हैं, ट्रैप किसको कहते हैं सुन लीजिएगा। जो आपने दक्कन ट्रैप लिखा हुआ है ना, तो ट्रैप का मतलब क्या होता है, विभिन्न शैल समूह भी पढ़ेंगे तो ट्रैप का मतलब समझ लीजिए। देखिए ज्वालामुखी का जब उद्गार होता है तो वो परत दर परत जमता जाता है, और वो परत दर परत जब जमता जाता है तो इस परत को, विभिन्न लेयर्स को आप ट्रैप कहते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखें। चलिए, तो दक्कन ट्रैप का निर्माण ऐसे ही हुआ है, ज्वालामुखी मुखी के उद्गार से, विभिन्न लेयर से। मैन पार्ट, इसमें मैन पार्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मैन पार्ट के संबंध में देखिए, उन्नीस सौ पैंसठ में तिब्बत शरणार्थियों को यहाँ पर बसाया गया था, जब इंडिया चाइना वॉर कुछ चल रही थी भारत और चाइना के मध्य, मुख्य रूप से तिब्बत और चाइना के बीच में चल रहा था। उसके बाद वो भारत में शिफ्ट हुआ, ये जो मुद्दा है। तो इस तरीके से जो तिब्बत के शरणार्थी थे ना, उनको यहाँ पर बसाया गया। एक हिमाचल प्रदेश में आप देखते हैं धर्मशाला, और छत्तीसगढ़ के अंतर्गत देखते हैं मैन पार्ट। ठीक है, टाइगर पॉइंट है यहाँ पर, इको पॉइंट है, फिश पॉइंट है, ये सारे हैं यहाँ पर। मुख्य पर्यटन स्थल। ऊंचाई इस क्षेत्र की भूभाग की ग्यारह सौ बावन मीटर है। छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है, छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है मैनपाट को। छत्तीसगढ़ का कश्मीर कहा जाता है चैतुरगढ़ को, जो कोरबा के अंतर्गत आता है। अंतर स्पष्ट कीजिए। जशपुर पाट के संबंध में कुछ बातें देख लेते हैं। चाय बागान है यहाँ पर, ठीक है, मुख्य रूप से ईब मैनी घाटी भी कहते हैं इसको, जशपुर पाट को ईब मैनी घाटी भी कहते हैं, तो यह ध्यान में रखते जाइएगा साथ साथ सारी बातें, ठीक है। और सभी पाट प्रदेशों में सबसे बड़ा पाट प्रदेश है जशपुर पाट, जैसे कि देखा था हमने, है ना। इसी के अंतर्गत पंद्रह पार्ट माना जाता है। जैसे आप कुसमी पाट को सामरी पाट के अंतर्गत देखते हैं, वैसे ही आप जशपुर पाट के अंतर्गत पंद्रह पार्ट को देखते हैं। पंद्रह पार्ट भी इसका हिस्सा माना जाता है, ऐसा देखें कई जगह पे। तो देखिए ये जो पंद्रह पार्ट है जशपुर जिले के बगीचा तहसील में आता है, ठीक है, जशपुर जिले के बगीचा तहसील में आता है।
अब पंडरा पाट के अंतर्गत एक पहाड़ी है खुड़िया पहाड़ी, जो बॉक्साइट का सोर्स है, जो बॉक्साइट खनिज का सोर्स है, ठीक। और इसी जशपुर पाट को छत्तीसगढ़ का बगीचा भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो आपसे प्रश्न या तो बोल सकता, पूछ सकता है दो फॉर्म में, छत्तीसगढ़ का बगीचा किसको कहते हैं, तो जशपुर, जशपुर पाट या पंडरा पाट। अगर छत्तीसगढ़ का बगीचा में दोनों ऑप्शन दे दिया तो जशपुर पाट ले लेना है, और दोनों में से कोई एक देगा तो ऑब्वियसली एक आंसर होगा। मतलब जशपुर पाट अगर नहीं दिया तो पंद्रह पा, पंद्रह पार्ट होगा, दोनों दिया तो जशपुर पाट होगा, ये ध्यान रखें। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। पंद्रह पाट की ऊंचाई 1123 मीटर आप ध्यान में रख सकते हैं। चलिए आगे देखें, सामरी पाट के बारे में बात कर लेते हैं, ये भी महत्वपूर्ण है। बलरामपुर में मुख्यतः एक्सपांशन है सामरी पाट का, क्योंकि उत्तरी क्षेत्र में देख रहे हैं इस भूभाग के, और उत्तरी क्षेत्र में कौन सा जिला आ जाता है? बलरामपुर जिला आ जाता है। सबसे ऊंची चोटी छत्तीसगढ़ की कौन सी है? गौरलाटा, 1225 मीटर। छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी गौरलाटा 1225 मीटर, ठीक है। और ये जो गौरलाटा और स्पेसिफिकली बात करें तो लहसुन पाट के अंतर्गत आता है। वैसे तो सामरी पाट का हिस्सा है, ये सामरी पाट का हिस्सा है, बलरामपुर में आता है जिले में, सारी चीजें बता रहा हूँ। सामरी पाट के अंतर्गत आता है, बलरामपुर जिले के अंतर्गत आता है। गौरलाटा छत्तीसगढ़ की सबसे ऊंची चोटी 1225। और ज्यादा स्पेसिफाई करें तो लहसुन पाट को सामरी पाट का थोड़ा सा हिस्सा मानते हुए लहसुन पाट के अंतर्गत गौरलाटा आता है, ऐसा भी कहीं कहीं पर मिलता है हमको, तो ये भी मैंने स्पेसिफाई कर दिया है, ठीक। तो यहाँ पर लिखा हुआ देखना, सामरी पाट के दो भाग, नीचे देखें सामरी पाट के दो भाग। अब कुसमी पाट भी इसके अंतर्गत आता है, वो मैंने बताया था आपको ऊपर की तरफ, ठीक है। अब इसके दो भाग, लेफ्ट की तरफ लहसुन पाट देखते हैं और राइट की तरफ जमीर पाट देखते हैं, ऐसा, ठीक। इसके नीचे, इसके नीचे लेफ्ट तरफ लहसुन पाट, राइट तरफ जमीर पाट, लहसुन पाट जमीर पाट, पश्चिम भाग पूर्वी भाग, ये लिखा हुआ है। जमीर पाट को छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट का मैदान कहा जाता है, याद रखें। छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट का मैदान किसको कहते हैं? जमीर पाट को कहते हैं, ध्यान में रखें। इस प्रदेश की औसत वर्षा 170 सेंटीमीटर है। जैसे पूर्वी बघेलखंड के पठार की औसत वर्षा 125 सेंटीमीटर देखा था, ये 170 सेंटीमीटर है, ये ध्यान रखें। मैनी नदी जशपुर की पश्चिमी सीमा पर छोटी सी घाटी का निर्माण करती है, जिसको काकिया क्षेत्र कहते हैं। ये आप एक फैक्ट ध्यान में रख सकते हैं। इस प्रकार के प्रश्न आजकल छत्तीसगढ़ पीएससी लेने लगा है, है ना। तो थोड़ा सा जो कॉमन नहीं है वो प्रश्न उठा सकता है, तो उसको ध्यान रखें। मैनी नदी जशपुर की पश्चिमी सीमा पर छोटी सी घाटी का निर्माण करता है, जिसको काकिया क्षेत्र कहते हैं। तो जशपुर से संबंधित, जशपुर के पश्चिमी क्षेत्र से संबंधित, और कौन सी नदी? मैनी नदी, ठीक है। आगे देखें, अन्य चोटियों के तौर पे कुसमी पाट का अपर घाट कहते हैं, बुर्जुडी, बुर्जुडी, ठीक है, मऊर पहाड़, तेंदू पाट, सुलेशा पहाड़ी। जशपुर पाट के अंतर्गत माखेल, कोसंगा, पत्थलगांव, करील डोंगर, ये सभी पर्वत श्रेणियां, चोटियां कुसमी पार्ट के अंतर्गत मैंने बताया और जशपुर पार्ट के अंतर्गत बताया। तो जिला आपका ध्यान में रखेंगे, कुसमी पार्ट बोलेगा तो बलरामपुर वाला क्षेत्र जिला होगा और जशपुर पार्ट बोलेगा तो जशपुर जिला होगा। क्लियर? नोट करते जाइए सारी बातें। आगे बढ़ते हैं, ये हो गया स्लाइड पूरा हमारा, ठीक है। जशपुर पार्ट को हमने इसमें कवर किया। आगे देखें, महानदी बेसिन। महानदी बेसिन ये महत्वपूर्ण है, वैसे तो सारे भूभाग महत्वपूर्ण है, लेकिन इसमें कुछ थोड़ा सा ज़्यादा डिटेलिंग हमको करनी पड़ेगी, बहुत सारी बातें देखनी है। तो सबसे पहले तो ये मैप देखिएगा। चलिए, महानदी बेसिन। अब एक चीज़ देखिए, यहाँ पर कौन कौन सा भाग पूरा क्लासीफाई किया हुआ है मैंने देखना। ये महानदी बेसिन है। महानदी बेसिन छत्तीसगढ़ के मुख्य रूप से कौन कौन से संभागों को कवर कर कवर कर रहा है, तो बिलासपुर संभाग, रायपुर संभाग, दुर्ग संभाग, ठीक है। हालांकि पूरे पूरे नहीं, बिलासपुर संभाग का उत्तरी क्षेत्र जो है वो बाकी भू भौतिक प्रदेशों में शामिल हो चुका है पहले के दो में, ठीक है। वैसे ही दुर्ग संभाग के निचले क्षेत्र को बात करें, मतलब राजनांदगांव वाला क्षेत्र दंडकारण्य पठार के अंतर्गत आएगा। तो एकदम से पूरा जिला कोई स्पेसिफाई नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर भौतिक रूप से क्लासिफिकेशन देख रहे हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा। देखिए ये पूरा क्षेत्र, ठीक है, मैंने आपको बता दिया बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, ठीक, ये तीन मुख्य रूप से संभाग कवर कर रहा है। ये आप देखेंगे तो पेंड्रा लोरमी का पठार हमने नाम देखा था, अब देखने को मिल रहा है यहां पर पेंड्रा लोरमी का पठार। ये आपका छुरी मातरिंगा की पहाड़ी, यहां नीचे आएंगे तो उदयपुर की पहाड़ी, यहां पर आपका रायगढ़ है, रायगढ़ जिला, तो रायगढ़ बेसिन, ठीक है। अब यहां पर कोरबा है तो कोरबा बेसिन, मैदानी क्षेत्र। यहां पर बिलासपुर रायगढ़ का मैदान दिख रहा होगा आपको। नीचे आएंगे दुर्ग रायपुर का मैदान दिखेगा। यहां पर से शिवनाथ नदी और यहां पर से महानदी प्रवाहित हो रही है, महानदी इधर जा रही है, शिवनाथ जाकर यहां पर महानदी से मिल जाती है। इस वाले क्षेत्र को बोलेंगे दुर्ग राजनांदगांव उच्च भूमि। ये वाला जो क्षेत्र दिख रहा है पूरा, यहां से यहां पूरा, ये डॉट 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 मैंने किया है धमतरी महासमुंद उच्च भूमि, क्योंकि धमतरी जिला महासमुंद जिला और ये गरियाबंद जिला है, तो इसको क्या बोल रहे हैं, धमतरी महासमुंद उच्च भूमि बोल रहे हैं, ठीक है। ये आपको पर्वत श्रेणी दिख रही है, मैकल पर्वत श्रेणी, मैकल पर्वत श्रेणी, ठीक। तो इतनी सारी चीजें ध्यान में रखें। यहां पर उत्तरी भाग में देखें तो हसदो मांड बेसिन भी इस भूभाग के अंतर्गत आता है, हसदो मांड बेसिन भी इस भूभाग के अंतर्गत आता है। और छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश है ये, और इसकी आकृति पंखाकार मानी जाती है, पंखाकार, पंख के आकार का मानी जाती है, ठीक है। ढाल इसका किधर की तरफ है, तो किसी भी भूभाग में बहने वाली नदी किस दिशा में प्रवाहित हो रही है उसके हिसाब से ढाल डिसाइड होता है। तो इसका ढाल आप देखें तो इसका ढाल किधर की तरफ? पूर्व की तरफ, क्योंकि जितनी भी नदियां हैं, देखिए मुख्य नदी वैसे देखते हैं, मुख्य नदी देखते हैं वैसे तो इस भूभाग में बहने वाली सबसे मुख्य नदी कौन सी? कौन सी? महानदी। महानदी कैसे? शुरुआत में तो ऐसा लग रहा है कि वो उत्तर दिशा में जा रही है, लेकिन अंतिम रूप से किधर जा रही है? वो पूर्व दिशा में जा रही है और उड़ीसा में जाकर, उड़ीसा में जाते हुए जाके बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। तो उसकी अंतिम दिशा, महानदी की अंतिम दिशा है पूर्व की तरफ, ठीक। तो इसी कारण इस भूभाग का ढाल पूर्व की तरफ माना जाता है। क्लियर है? तो क्या क्या क्षेत्र शामिल होगा आपने देख लिया। हसदो मांड बेसिन, पेंड्रा लोरमी का पठार, मतलब यहां पर आपका मुंगेली जिला, बिलासपुर जिला, ठीक है। कोरबा बेसिन, छुरी मातरिंगा की पहाड़ी, रायगढ़ के ऊपर अगर हम बात करें कोरबा, ठीक, थोड़ा सा जशपुर का भाग, हल्का सा जशपुर का वैसे इसमें काउंट नहीं करते हैं, बेसिकली रायगढ़ का क्षेत्र और कोरबा का क्षेत्र, छुरी मातरिंगा की पहाड़ी, उदयपुर की पहाड़ी आ जाएगी रायगढ़ के अंतर्गत, बिलासपुर रायपुर, रायगढ़ का मैदान, दुर्ग रायपुर का मैदान, और यहां पर आप नीचे देखेंगे दुर्ग उच्च भूमि, धमतरी महासमुंद उच्च भूमि, मैकल पर्वत श्रेणी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इसके संबंध में फैक्ट। महानदी बेसिन को दो स्थलाकृति प्रदेशों में बांटा जा सकता है। पहला है छत्तीसगढ़ का मैदान और दूसरा है सीमांत उच्च भूमि। जैसे कि छत्तीसगढ़ बेसिन, जैसे हमने ये पोर्शन कवर किया छत्तीसगढ़ का बेसिन या महानदी बेसिन, कुछ भी बोल सकते हैं, छत्तीसगढ़ का बेसिन बोल लीजिए, महानदी बेसिन बोल लीजिए। तो भू आकृति के आधार पर दो भाग में बांट रहे हैं, एक छत्तीसगढ़ का मैदान, मैदानी क्षेत्र, और एक सीमांत उच्च भूमि। मतलब इस पूरे भूभाग के किनारे की तरफ देखें ना, पूरे बाउंड्री में हम देखें तो पूरे बाउंड्री में अगर हम देखें तो यहाँ पर पर्वत श्रेणी दिखाई दे रही है। यहाँ पर हमको यहाँ पर पूरे किनारे में पर्वत श्रेणी दिखाई दे रही है और बीच में मैदान है, तो इसका दो भागों में बांट दिया। अब चूंकि इस भूभाग का, जिसे छत्तीसगढ़ का बेसिन या महानदी बेसिन कह रहे हैं, इसके चारों किनारों की तरफ पहाड़ है और बीच में मैदान है, तो ये आकृति एक तरीके से कटोरे के समान दिखाई देती है। कटोरा कैसा होता है? हर तरफ से उठा हुआ और बीच में समतल भाग जिसमें कुछ चीज आता है। तो ये पूरा उठा हुआ भाग, बीच में समतल, तो एक कटोरे की भांति आकृति यहां पर हो रही है। और बीच में चूंकि छत्तीसगढ़ के मैदान में धान की खेती होती है, इसी वजह से कारण यही है कि इसको, मतलब छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है। कटोरे समान की आकृति और बीच में धान, तो क्या होगा? धान का कटोरा। ये रीजन है धान के कटोरा कहने के पीछे छत्तीसगढ़ को। ये रीजन नहीं है कि धान का उत्पादन सबसे सर्वाधिक होता है पूरे देश में, ऐसा नहीं है। धान का कटोरा सर्वाधिक उत्पादन की दृष्टि से अगर देखें तो वो पश्चिम बंगाल है, ठीक है। लेकिन भौतिक आकृति के आधार पर हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा।
देखें तो दो भागों में हमने बांट लिया यहां पर से, एक छत्तीसगढ़ का मैदान, एक सीमांत उच्च भूमि। मैदान के परितः रिमलैंड का निर्माण, जैसे कि मैंने कहा उठा हुआ जो भाग है, चारों तरफ पहाड़ है, किनारे किनारे में छत्तीसगढ़ के इस वाले भूभाग से उसको रिमलैंड कहा जा रहा है, और आकृति कटोरे के समान, उसके पीछे रीजन मैंने बता दिया, ठीक है। रिमलैंड मतलब कटोरे के समान आकृति, इस कारण कह रहे हैं इसको। शैल समूह मुख्य रूप से कड़प्पा शैल समूह पाया जाएगा, और जहां पर कड़प्पा शैल समूह होता है चूना पत्थर मिलता है खनिज के रूप में। मिट्टी लाल पीली मिट्टी होती है, मिट्टी विट्टी सब हम देखेंगे, खनिज फिर से देखेंगे पूरा डिटेल में, डोंट वरी। चूना पत्थर खनिज और डोलोमाइट, चूना पत्थर जहां पर होगा डोलोमाइट भी होगा, <clears throat> ठीक है। आगे देखिए, कोरबा रायगढ़ क्षेत्र में लोअर गोंडवाना क्षेत्र है, और जहां गोंडवाना शैल समूह होगा वहां पर कोयला पाया जाएगा, तो इस क्षेत्र में कोयला पाया जाता है, रायगढ़ वाले क्षेत्र में, कोरबा वाले क्षेत्र में, यह भी ध्यान रखें। औसत वर्षा इस भूभाग की 100 से 150 सेंटीमीटर है। वृष्टि छाया प्रदेश में, इस भूभाग के अंतर्गत एक वृष्टि छाया प्रदेश भी आता है, कवर्धा वाला, तो वहां पर 112 सेंटीमीटर वर्षा होती है केवल, ठीक है। उसके पीछे भी पूरा रीजन मैंने एक्सप्लेन किया हुआ दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए, प्रमुख स्थलाकृति चोटियां कौन कौन सी है। पेंड्रा लोरमी का पठार की बात करें तो इसमें पलमागढ़ चोटी इसमें हाईएस्ट है 1080 मीटर, और लाफागढ़ की चोटी भी इसी के अंतर्गत आती है 148 मीटर। तो ये पेंड्रा लोरमी के पठार के अंतर्गत आने वाली चोटी। बिलासपुर रायगढ़ के मैदान में आपको दल्हा पहाड़ ध्यान में रखना है, और ये जांजगीर चांपा के अंतर्गत आता है, जिसकी ऊंचाई 700-750 मीटर है। धमतरी महासमुंद उच्च भूमि के अंतर्गत सोनबेरा पठार 943 मीटर, धारी डोंगरत 899 मीटर। अन्य चोटी की बात करें तो महासमुंद के अंतर्गत रदन की पहाड़ी, शिशुपाल, नारियल पानी, बड़े पाट डोंगर, ये सारे पर्वत श्रेणियां हैं। धमतरी में सिहावा पर्वत श्रेणी, महानदी का उद्गम स्थल, प्राचीन नाम इसका सुक्तिमती है, सिहावा पर्वत, ठीक है। दुर्ग सीमांत उच्च भूमि में दल्ली राजहड़ा की पहाड़ी ध्यान में रखेंगे, डोंगरगढ़ की पहाड़ी ध्यान में रखेंगे, ठीक है। आगे देखिए, मैकल श्रेणी, बदरगढ़, बदरगढ़ की चोटी मैकल श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी 1176। अब कुछ दिन पहले ये न्यूज का हिस्सा थी कि सरकारी आंकड़ों में ये बदरगढ़ की चोटी को सबसे ऊंची चोटी तो बताया गया है मैकल श्रेणी की, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आने वाली, लेकिन इस प्रकार की कोई चोटी वहां पर नहीं है। ये न्यूज का मुद्दा बनी थी कुछ दिन पहले, अगर आपको ध्यान में होगा, ठीक है। तो बदरगढ़ तो है आंकड़ों में, लेकिन ये कौन सी पर्वत श्रेणी है कोई नहीं जानता, ठीक है। ये बदरगढ़ को ध्यान में रखेंगे। आगे मैकल श्रेणी के अंतर्गत आता है बदरगढ़ 1176 मीटर, याद कर लीजिए, करना पड़ेगा। कांदावनी की पहाड़ी कवर्धा में, चांदी डोंगर, चितवा डोंगर, पानाबरस, राजनांदगांव, ये सारे। अन्य मैकल श्रेणी के अंतर्गत आने वाले चोटी में झाला पहाड़, बामनगढ़ की चोटी, देवसानी, लीलवानी, ये सभी मैकल श्रेणी के अंतर्गत आ रहे हैं, और सतपुड़ा श्रेणी का भाग है ये मैकल श्रेणी, ठीक है। और सतपुड़ा श्रेणी के भाग में अमरकंटक आप ध्यान में रख लीजिए, उसकी चोटी एक मीटर है।
क्लियर है? तो कौन सा पर्वत श्रेणी, मतलब कौन सा चोटी किस मुख्य भूभाग के अंतर्गत आ रहा है, स्थलाकृति के अंतर्गत आ रहा है, ये पूरा मैंने बताया, ये याद करिएगा आप, ठीक है। चलिए आगे देखें, अन्य पहाड़ के रूप में छाता पहाड़ बलौदा बाजार में है, प्रज्ञागिरी की पहाड़ी राजनांदगांव में है, मैका श्रेणी के अंतर्गत आती है प्रज्ञागिरी की पहाड़ी, और भात्रीगढ़ की पहाड़ी गरियाबंद के अंतर्गत आती है, ठीक है। प्रज्ञागिरी की पहाड़ी राजनांदगांव, भात्रीगढ़ की पहाड़ी गरियाबंद, ठीक। ये अन्य पहाड़ इसी भूभाग से रिलेटेड है। ये हो गया हमारा कंप्लीट छत्तीसगढ़ बेसिन, महानदी बेसिन, ठीक है। चलिए, छत्तीसगढ़ का मैदान अलग है, छत्तीसगढ़ का बेसिन, छत्तीसगढ़ का मैदान इस क्षेत्र को कंबाइंड फॉर्म में छत्तीसगढ़ बेसिन भी आप कह सकते हैं, महानदी बेसिन भी कह सकते हैं, ठीक है। छत्तीसगढ़ का मैदान ये और सीमांत उच्च भूमि एक सालक किनारे वाला, अंतर स्पष्ट है। चलिए आगे देखें, दंडकारण्य का पठार, आखिरी प्राकृतिक विभाजक। अब इसमें क्या क्या मिलेगा, तो ये पूरा दक्षिण छत्तीसगढ़ बनाया मैंने, जिसमें बस्तर पूरा संभाग कवर होता है और दुर्ग संभाग के राजनांदगांव का मोहला मानपुर तहसील, ठीक है, मोहला मानपुर तहसील इसके अंतर्गत आता है प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक विभाजन के आधार पर। तो देखिए क्या क्या है, यहां पर आपको दिखेगा राव घाट की पहाड़ी, ठीक है। ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये वाला क्षेत्र, इसको कोटरी बेसिन कहा जा रहा है, कोटरी बेसिन जो हमने देखा था कहां पर क्या है, वो पूरी बातें मैं मैप के थ्रू बता रहा हूं। यहां पर देखिएगा, इस वाले भूभाग को बस्तर का पठार कह रहे हैं। ये आपका यहां से यहां आपकी अबूझमाड़ की पहाड़ी दिख रही है आपको, और कोटरी बेसिन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यहां पर कोटरी नदी बह रही है, परलकोट नदी भी जिसका पुराना नाम है, नदी हम देखेंगे थोड़ी देर में, ठीक है। मोहला तहसील राजनांदगांव के अंतर्गत आता है, लेकिन प्राकृतिक रूप से दंडकारण्य पठार का भाग है वो, ठीक है। गोदावरी नदी बह रही है यहाँ से, देखेंगे ऐसा होते हुए ना गोदावरी नदी बहती है, और इंद्रावती नदी यहाँ से बह रही है, और ये शबरी नदी है, ठीक है। चलिए आगे देखें, और देखिए यहाँ पर ये ये जो पूरा दिख रहा है आपका, ये बस्तर का मैदान है। तो इतने भूभाग पूरे मैंने बताए थे, वो इसमें आ गया। <coughs> ढाल, ढाल बताएं, इस क्षेत्र में बहने वाली नदी जिस क्षेत्र में बहेगी वो उसकी हम बात करेंगे, ठीक है। तो इस भूभाग में मुख्य रूप से बहने वाली नदी की अगर हम बात करें तो वो इंद्रावती नहीं होगी, वो होगी गोदावरी। वो क्या होगी? गोदावरी, ठीक है। तो गोदावरी को हम देखें तो यहां से होते हुए ऐसे पहले दक्षिण बह रही है, वैसी शबरी नदी बह रही है, तो दो नदी हमको मिल गई। इंद्रावती डेफिनेटली पहले आपकी पूर्व से पश्चिम की तरफ बह रही है, लेकिन जब वो गोदावरी नदी में बहे आ, मिलेगी तो गोदावरी नदी में मिलने के पहले जस्ट वो दक्षिण दिशा में प्रवाहित हो रही है। तो किसी भी नदी की अंतिम दिशा हम देखते हैं तो इंदिरा इंद्रावती नदी पहले पूर्व से होकर पश्चिम में बहते हुए फिर दक्षिण में मुड़ के गोदावरी नदी से मिल रही है। गोदावरी नदी थोड़ी सी दक्षिण में यहाँ से बह रही है और शबरी नदी भी दक्षिण में बह रही है, तो इसका ढाल किधर होगा? दक्षिण की तरफ होगा।
ठीक है। अब इसका चार उपविभाग मैंने बता दिया, कोटरी बेसिन, अबूझमाड़ की पहाड़ी, बस्तर का पठार और बस्तर का मैदान, सारी चीजें इसमें आ, है। ठीक, आगे देखें कौन कौन से शैल समूह है। आर्कियन शैल समूह है मुख्य रूप से, जिसमें आर्कियन शैल समूह होगा वहां पर निस मिलेगा, ग्रेनाइट मिलेगा मिलेगा। और धारवाड़ शैलों की भी प्रधानता है, और धारवाड़ शैल समूह यहाँ पर है तो लोहा पाया जाएगा, लौह अयस्क पाया जाएगा, ठीक है, लिखा हुआ है लौह अयस्क। उसके अलावा टीन, कोरंडम, तांबा, अभ्रक, बॉक्साइट, बहुत सारे खनिज, खनिजों की भूमि कह सकते हैं इस बस्तर भूभाग को, ठीक है, दंडकारण्य पठार को। यह प्रदेश गोदावरी बेसिन का भाग है, जैसे कि मैंने कहा था इंद्रावती नदी को नहीं देखेंगे, गोदावरी नदी को देखेंगे मुख्य नदी के तौर पे, है ना। मिट्टी लाल बलुई मिट्टी है मुख्यतः, उसके अलावा लाल दोमट मिट्टी भी होती है और मोटा अनाज होता है इसकी वजह से यहाँ पर, ठीक है। विश्व की सर्वोत्तम किस्म की सागौन है यहाँ पर, टिक वुड जिसको कहते हैं, टिक वुड, कहाँ पर? कुरसेल घाटी में, कुरसेल घाटी, कुरसेल घाटी कहाँ? नारायणपुर में, ठीक है। आगे देखिए, बस्तर को साल वनों का द्वीप कहा जाता है। प्रदेश का बावन दशमलव चार सात प्रतिशत वन क्षेत्र से ढका हुआ है यह भूभाग। सर्वाधिक वर्षा इस भूभाग में अबूझमाड़ क्षेत्र में होती है, आपको पता होगा, इसी कारण इसको छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी कहते हैं। किसको? अबूझमाड़ क्षेत्र को, ठीक है ना, अबूझमाड़ क्षेत्र, ये जो पूरा क्षेत्र अबूझमाड़ क्षेत्र इसको, ठीक है। आगे स्थलाकृतियां देखें, केशकाल घाटी है, तेलिन घाटी है, तेलिन घाटी कहाँ है? कोंडा गांव में। सारी चीजें देखते देखिएगा। राव घाट की पहाड़ी है कांकेर में। लौह अयस्क क्षेत्र है, बीएसपी को लौह अयस्क क्षेत्र लोहा जो है यहाँ से प्रोवाइड करवाया जाता था, ठीक। बस्तर पठार, बस्तर का पठार में देखें, उत्तर पूर्व में की बात करें और दक्षिण की बात करें, बस्तर का पठार दो भागों में विभाजित है, है ना। ये बस्तर का पठार है दो भाग में, एक आपका उत्तर पूर्व क्षेत्र और एक दक्षिण क्षेत्र। ये पूरा बस्तर का पठार है। तो उत्तर पूर्व क्षेत्र ना गुंबदा आकार का कहा जाता है। गुंबद हम देखते हैं ना किसी भी जो हम बात करें स्थापत्य कला में गुंबद जो बने होते हैं मस्जिदों में ज़्यादातर आपने देखा होगा, तो वो गुंबदा आकार उत्तर पूर्व क्षेत्र का होता है, बस्तर का पठार का आकृति उसकी, जिसमें आपकी दरबा घाटी है। दरबा घाटी का नाम तुलसी डोंगर भी है, ये ध्यान रखें। मतला घाटी, बस्तानार घाटी, ठीक है, और बस्तानार घाटी का नाम टंगरी डोंगर भी है। ये सारी बातें मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, आप अगर याद कर सकते तो बिल्कुल करके जाइएगा, थोड़ा अलग पूछता है, डेप्थ में जाकर पूछता है, ठीक है। दक्षिण क्षेत्र में कौन कौन सी पहाड़ी है? तो टिकनपल्ली की पहाड़ी और झीरम घाटी। झीरम घाटी आपको पता होगा सुकमा में, ठीक है। चलिए आगे देखें, बैलाडीला की पहाड़ी, बैलाडीला का पहाड़ी इसी भूभाग के अंतर्गत आता है। इसमें नंदीराज चोटी है 1210 मीटर। बैलाडीला का पहाड़ी में ऊंची चोटी है नंदीराज, जिसकी ऊंचाई है 1210 मीटर। तो छत्तीसगढ़ के इस भूभाग की सबसे ऊंची चोटी नंदीराज है 1210 मीटर, ध्यान रखें। इंद्रावती नदी की बात कर लेते हैं। ये एक अध्यारोपित नदी का उदाहरण है। अध्यारोपित नदी क्या होती है मैंने पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है इस वीडियो लेक्चर में, आप उसको देखिएगा डिटेल में कभी आपको जब मौका मिले। अभी हमको सिर्फ फैक्ट ध्यान में रखते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा फैक्ट हम ध्यान में रख सकते हैं वो हमारा पर्पस होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम है, प्री है, फैक्ट फैक्ट ध्यान में रखने हैं।
बस्तर के मैदान के अंतर्गत कौन कौन सी मुख्य चीजें आती है? देखिए इस मैदान में टिन मिलता है कोंटा तहसील के अंतर्गत, खनिज अभी आएगा। बीजापुर के दक्षिण में कड़प्पा शैल समूह है, बीजापुर के दक्षिण में, बीजापुर के दक्षिण में कड़प्पा शैल समूह है। कड़प्पा शैल समूह मुख्य रूप से महानदी में देखा था, महानदी बेसिन में देखा था, लेकिन यहाँ पर भी मिल रहा है। अब देखिए कौन सा शैल समूह मुख्य रूप से कहाँ पाया जाता है, ये प्रश्न हो गया पुराना। अब प्रश्न कैसे बन रहे हैं, किसी भी शैल समूह का या खनिज का जो कम विस्तार है, जो अल्प मात्रा में किसी क्षेत्र में पाया जाता होगा, वहां से प्रश्न उठाता है। जैसे हमको पता है छत्तीसगढ़ के उत्तरी क्षेत्र में कोयला प्रधान है, गोंडना, गोंडवाना शैल समूह प्रधान है, ठीक है, बीच में कड़प्पा शैल समूह प्रधान है, धारवाड़ आपका इस क्षेत्र में प्रधान है। लेकिन ऐसा नहीं पूछेगा, पूछ देगा कि आपका दंडकारण्य पठार पठार क्षेत्र में कड़प्पा शैल समूह या चूना कहाँ मिलता है, ये कॉमन नहीं है, ठीक है। वैसे ही आपका पूछ देगा दक्षिण छत्तीसगढ़ के मैदान में कोयला कहाँ पर मिलता है, ये आपका कॉमन नहीं है, ठीक है, या लोहा कहाँ मिलता है। मतलब जो खनिज या जो शैल समूह जहां पर कॉमन नहीं है, जहां पर इतना आसानी से नहीं मिलता, सूक्ष्म मात्रा में मिलता है, वहां से प्रश्न अब उठाने लगा है CGPSC. तो उसको मैं भी बताऊंगा जब खनिज पढ़ेंगे, देखिएगा। बस्तर के मैदान की बात कर रहे थे तो बस्तर का मैदान वाला क्षेत्र ये वाला पूरा क्षेत्र है, तो यहाँ पर आपका कड़प्पा शैल समूह की प्रधानता है, चूना प्रधानता मतलब पाया जा रहा है कड़प्पा शैल समूह, और चूना भी मिलेगा, कोरंडम और गार्नेट। इसके अलावा पश्चिमी सीमा पर उसूर की पहाड़ी है, यहाँ पर पश्चिमी सीमा पर यहाँ पर यहाँ पर उसूर की पहाड़ी है, ध्यान रखें। अन्य पहाड़ियों के तौर पे आरी डोंगरी, आंगरी डोंगरी, आरी डोंगरी भानु प्रतापपुर तहसील कांकेर के जिला के अंतर्गत। वैसे ही गड़िया पहाड़ कांकेर में है। अलबका पहाड़ी पूछा गया था पीएससी के द्वारा 2018 में, बीजापुर में है। गोलापल्ली पठार है कोंटा तहसील में। ये पूरा मैंने लिख दिया, देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका दंडकारण्य का पठार पूरा। तो ये प्राकृतिक विभाजन हमने देख लिया पूरा। चलिए आगे बढ़े, चलिए जल्दी जल्दी कवर करते हैं, अभी बहुत सारे स्लाइड है, थोड़ा सा पेशेंस के साथ आपको कवर करना है यहाँ पर, है कि नहीं। चलिए देखें अब भूवैज्ञानिक संरचना। भूवैज्ञानिक संरचना जब हम पढ़ते हैं, जिसे भूगर्भिक संरचना भी कहते हैं, उसमें हमको शैल समूहों के बारे में पढ़ना होता है। चाहे भारत के भूगोल की बात करें या छत्तीसगढ़, फिलहाल हम छत्तीसगढ़ की बात कर रहे हैं। तो देखिएगा, सबसे पहले भूवैज्ञानिक संरचना में आपको आर्कियन शैल समूह पढ़ना है, ठीक है, आर्कियन शैल समूह पढ़ना है। आर्कियन शैल समूह का अन्य नाम आद्य महाकल्प भी है। आप हिंदी में अगर पढ़ें तो उसको पूरे छत्तीसगढ़ में पाया जाता है, मतलब पर्टिकुलर किसी प्लेस में नहीं है ये, पूरे छत्तीसगढ़ में इसका विभाजन है। और छत्तीसगढ़ में जितना भी शैल समूह है उसका लगभग 50% भाग आर्कियन शैल समूह का है। अब निर्माण कैसे हुआ ये भी ध्यान रख लीजिए थोड़ा सा। आग्नेय जो चट्टानें होती है उसके निक्षेपण से, उसके डिपोजिशन से इसका निर्माण हुआ, ठीक है। निक्षेपण मतलब जमाव से उसके। आग्नेय चट्टाने, आग्नेय चट्टाने का निर्माण कैसे होता है, जिसे इग्नियस रॉक कहते हैं, मतलब शरीर जो जम, माफ कीजिए शरीर कह रहा हूं मैं, जो जमीन होती है, जमीन के नीचे जो भूभाग है हमारा, उसमें पिघला लावा जो रहता है, जिसे जब वो अंदर होता है उसे मैग्मा कहते हैं, और जब ऊपर आता है वो जमीन के ऊपर आता है उसे लावा कहते हैं। तो लावा जब ऊपर आता है तो वो जम जाता है। अब परत दर पर रहा है, परत दर पर जम रहा है, परत दर परत जम रहा है, तो उसको ट्रैप कहते हैं, ठीक है। और इस प्रकार अगर कोई चट्टान बन जाता है, वो चट्टान के रूप ले लेता है, तो उसको आग्नेय चट्टान ही कहते हैं। लावा के जम जाने से जो बन रहा है वो चट्टान कह रहे हैं। परत दो परत जब बन रहा है उसको ट्रैप कहते हैं। दोनों में अंतर देखिएगा, ठीक है ना। तो क्लियर है, तो वो आग्नेय चट्टानें होती है। अब जब आग्नेय चट्टानों का निक्षेपण होगा, जमाव होगा किसी भी तरीके से, तो उससे जो शैल समूह बनेगा वो आर्कियन शैल समूह होगा, ठीक है। अब जहां आर्कियन शैल समूह होगा वहां कौन कौन से खनिज होंगे, तो granite, schist, gneiss, conglomerate, quartz, feldspar, ये सारे खनिज होंगे। अब ये खनिज तो हैं, लेकिन ये अलग से चट्टानों के रूप में भी पढ़े जाते हैं। कौन कौन? ग्रेनाइट चट्टान, शिस्ट चट्टान, नीस चट्टान, ये सारे शैल समूह हैं। शैल समूह का और नीचे आए तो फिर चट्टान आते हैं, चट्टान का और नीचे आए तो फिर वो खनिज हो जाता है। तो ये खनिज के रूप में पढ़े जाते हैं, साथ ही साथ चट्टान के रूप में भी पढ़े जाते हैं, सारे चट्टान के रूप में भी मिलते हैं और यही खनिज भी है, ठीक है। लेकिन ये शैल समूह है जिसमें एक से अधिक प्रकार के चट्टानों का समूह होता है, वो शैल समूह होता है, ठीक है। तो मुख्य रूप से ये सारी चट्टानें इस आर्कियन शैल समूह के अंतर्गत पाई जाती हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं धारवाड़ शैल समूह। अब इसका निर्माण कैसे हुआ? ये जलीय अवसादी चट्टानें हैं, अवसादी चट्टानें हैं। तीन प्रकार की चट्टानें होती है, पहले तो आप सुन लीजिए। एक आग्नेय चट्टानें देख लिया, इग्नियस रॉक, एक आपका अवसादी चट्टानें, ठीक है, और एक होती है मेटामॉर्फिक कायांतरित चट्टानें। ये तीन प्रकार की चट्टानें होती है, ठीक है। अवसादी चट्टानें वो चट्टानें होती है जो लेयर्ड फॉर्म में रहती है, मतलब जिसका बारीक कण कण जाके कहीं पर जमा हो रहा है, मतलब कोई चट्टानें हैं उसका करोजन हो रहा है, मा, माफ कीजिए, उसका इरोजन हो रहा है, निक्षेपण हो रहा है और जाके कहीं और जम जा रही है, वो हवा के माध्यम से, जल के माध्यम से कहीं पर और जाके जमते जा रही है, परत दर परत, परत दर परत, ठीक है। तो वो अवसादी प्रकार की चट्टानें होती है, सेडिमेंट्री रॉक्स कहते हैं। यहां पर देखिए, लावा जब निकल रहा है परत दर परत कालांतर में जमता जा रहा है, वो ट्रैप है। लेकिन कोई चट्टान पहले से है, उसका आपका इरोजन हो रहा है और वो कहीं पर और जाके जम रही हवा के माध्यम से, जल के माध्यम से, और एक लेयर फॉर्म कर रही हैं, चट्टानों की लेयर फॉर्म कर रही हैं, वो अवसादी प्रकार की चट्टानें होती है। तो धारवाड़ आपकी अवसादी प्रकार की चट्टानें हैं। लिखा है अपरदन, इरोजन जो मैंने कहा उसको हिंदी में अपरदन कहा जाता है। तो आर्कियन शैल समूह का जब अपरदन होगा तो आपका धारवाड़ शैल समूह बनेगा। तो इस प्रकार जब इसके अपरदन से अवसादी बन रही है तो अवसादी जो बन रही है उसको धारवाड़ कहा जा रहा है।
फिर से इसमें नीस भी पाया जाएगा, क्वार्ट्जाइट भी पाया जाएगा। देखा, देखिए अगर आर्कियन में नीस और क्वार्ट्जाइट या कॉन्ग्लोमरेट इस टाइप का पाया जा रहा है तो जरूरी नहीं है कि और अन्य प्रकार के शैल समूह में नहीं पाया जाएगा, ऐसा नहीं। मैंने कहा ना एक से अधिक प्रकार के शैल चट्टानों का समूह शैल समूह कहला रहा है। तो इस प्रकार की ये भी चट्टानें पाई जा रही है, इसमें नीस हो गया, क्वार्ट्जाइट हो गया, हेमेटाइट हो गया। अब देखिए मुख्य रूप से जहां पर धारवाड़ होगा ना वहां पर ये लोहा होगा, हेमेटाइट मैग्नेटाइट होगा, ठीक है। स्लेट, ये भी चट्टानें मिलेंगी इसमें, लेकिन आप धारवाड़ के रूप में आप मुख्य रूप से अभी ध्यान में रखिए लोहा, लोहा मिलेगा इसमें। धारवाड़ के लिए एक और प्रमुख खनिज होता है सोना, ठीक है। जैसे कर्नाटक के क्षेत्र में बोले तो कर्नाटक के वाले क्षेत्र में कर्नाटक का ही एक जिले का नाम है धारवाड़, उसी के नाम पर पड़ा हुआ है ये। और उस जिले में मुख्य रूप से लोहा और सोना ये पाया जाता है धारवाड़ शैल समूह के अंतर्गत, ठीक। जैसे कोलार गोल्ड फील्ड, गोल्ड फील्ड है ना, केजीएफ मूवी आपने देखा होगा, उसका फुल फॉर्म देखें तो कोलार गोल्ड फील्ड। ये जो कोलार गोल्ड फील्ड था पहले, पहले जो देखें वो सोने के लिए प्रसिद्ध था और उसी क्षेत्र में यही धारवाड़ शैल समूह की प्रधानता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखें। स्लेट की चट्टानें हैं ना, ये सभी इसके अंतर्गत आ रहे हैं। तो स्लेट भी एक प्रकार की चट्टान है, जैसे नीस है, ग्रेनाइट है। तो ये जो स्लेट है ये आपको चिल्फी घाटी में देखने को मिलेगा कवर्धा के अंतर्गत, ठीक है। खनिज जैसे मैंने कहा सोना, चांदी, लोहा, तांबा, टिन, निकल, जितने भी प्रमुख खनिज हैं, धातुएं हैं, धारवाड़ के अंतर्गत पाई जाती हैं। छत्तीसगढ़ में इसकी तीन सीरीज है। धारवाड़ की छत्तीसगढ़ के अंदर तीन सीरीज, चिल्फी घाटी सीरीज, सोना खान सीरीज, दंडकारण्य प्रदेश का लौह अयस्क सीरीज। ये महत्वपूर्ण है, ध्यान में रखिएगा दोस्तों। चिल्फी घाटी सीरीज हो रही है पहले धारवाड़, चिल्फी घाटी मतलब आपको समझ में आ गया कवर्धा वाला क्षेत्र। उसके बाद सोना खान सीरीज, सोना खान सीरीज मतलब आपका देखिए बलौदा बाजार, बलौदा बाजार मुख्य रूप से रायपुर बलौदा बाजार वाला क्षेत्र आप ले सकते हैं, जिसको सोना खान सीरीज के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। आगे दंडकारण्य प्रदेश का लौह अयस्क सीरीज मतलब आप दंडकारण्य क्षेत्र के अंतर्गत तो पढ़ते ही है, जहां पर बैलाडीला क्षेत्र है, एनएमडीसी है, लोहा प्रोड्यूस होता है वहां पर, है कि नहीं। चले आगे देखें तो ये तीन सीरीज धारवाड़ की छत्तीसगढ़ के अंतर्गत। आगे देखें, अगला पुराना संघ जिसके अंतर्गत कड़प्पा और विंध्यन शैल समूह आता है। विंध्यन का एक्सपांशन छत्तीसगढ़ में बहुत ही सूक्ष्म है तो उतना हम नहीं पढ़ते हैं, लेकिन कड़प्पा शैल समूह मुख्य शैल समूह है छत्तीसगढ़ के बेसिन से रिलेटेड, जो मध्य भूभाग है छत्तीसगढ़ का उससे रिलेटेड, और ये दोनों के दोनों पुराना संघ के अंतर्गत आ रहे हैं, ठीक है ना, पुराना संघ शैल समूह। अब पुराना संघ के अंतर्गत पहले हम कड़प्पा शैल समूह की बात कर लेते हैं। पुराना संघ का दो क्लासिफिकेशन हमने पढ़ लिया, पहले हम कड़प्पा की बात कर लेते हैं। कड़प्पा का निर्माण कैसे होगा? ग्रेनाइट के अपरदन से, ग्रेनाइट के अपरदन से, इरोजन मतलब क्षय होते जाता है, क्षय होते जाता है, ठीक, और वो कहीं पर और जाके डिपॉजिट हो जाता है।
तो कड़प्पा कैसे बन रहा है? ग्रेनाइट जो शैल समूह था, चट्टाने थी, ग्रेनाइट चट्टाने थी, शैल समूह नहीं, चट्टाने थी, उसका अपरदन होता गया और उसके अपरदन से जो पदार्थ पदार्थ जो है वो कहीं और जाके जमा हुआ, उससे कड़प्पा शैल समूह बना। ठीक, कड़प्पा समूह में निक्षेपित जो कछारी मिट्टी होती है ना, वो धान के लिए उपयुक्त होती है। तो ध्यान रखिए कड़प्पा शैल समूह, इसी कारण देखिए कड़प्पा शैल समूह छत्तीसगढ़ के मध्य क्षेत्र में पाया जा रहा है, इसी कारण धान की खेती भी मुख्य रूप से यहाँ पर हो रही है, कि नहीं। छत्तीसगढ़ में इसकी दो सीरीज है, एक रायपुर सीरीज और एक चंद्रपुर सीरीज। चंद्रपुर सीरीज जांजगीर चांपा रायगढ़ वाला क्षेत्र, रायपुर सीरीज तो रायपुर वाला भूभाग, ठीक है। छत्तीसगढ़ का मैदान कहाँ कहाँ एक्सपांशन है वो बात कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ के मैदान में मुख्य रूप से दंडकारण्य में कहाँ कहाँ मिलेगा, देखिए मैंने बोला था दंडकारण्य मतलब बस्तर वाले क्षेत्र में है कड़प्पा शैल समूह, चूना मिलेगा कहाँ कहाँ पर, भोपालपट्टनम, बीजापुर, मतलब छत्तीसगढ़ का दक्षिणी पश्चिमी भूभाग भोपालपट्टनम वाला क्षेत्र है, बीजापुर वाला, ठीक है, वहां पर मिलेगा। खनिज क्या क्या मिलेगा जहां कड़प्पा रहेगा वहां पर, तो मुख्य रूप से चूना मिलेगा, बालू पत्थर मिलेगा, डोलोमाइट मिलेगा, स्लेट मिलेगा, संगमरमर मिलेगा। ये सारे क्या है, मुख्य रूप से कैल्शियम वाले खनिज है, कैल्शियम वाले, ठीक है, कैल्शियम जिसमें रहेगी। तो चूना की बात करें तो चूना ही मुख्य रूप से क्या होता है, चूना पत्थर अगर बात करें तो सी ए सी ओ थ्री होता है, कैल्शियम है, और चूना की बात करें तो सी ए ओ होता है, कैल्शियम है। वैसे बालू पत्थर, स्लेट, संगमरमर सभी चूने से रिलेटेड है, ठीक है, सभी एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। मैग्नीज भी मिलेगा इस क्षेत्र में, ठीक है। आगे चले देखें अगला शैल समूह गोंडवाना शैल समूह। नदियों के अवसादों के रूप में यह शैल समूह मिलता है, मतलब नदी के द्वारा लाए गए पदार्थों के जमाव से गोंडवाना शैल समूह का निर्माण होता है। और चूंकि नदी के द्वारा बहाकर लाए गए पदार्थों के जमाव से इसका निर्माण हो रहा है, तो नदी बहुत सारी चीजों को बहाकर लाती है। जैसे नदी हो सकता है कुछ जीव जंतुओं को भी बहा कर ले आए और उसका निक्षेपण कर दे, जमाव कर दे, ठीक है। तो इसी कारण इस प्रकार के शैल समूह में, मतलब गोंडवाना शैल समूह में आपका इसको फॉसिल फ्यूल कहते हैं, मतलब जीवाश्म पाया जाता है। इसमें क्या पाया जाता है, जीवाश्म पाया जाता है, जीवों के अंश पाए जाते हैं, समझ में आया। तो इस कारण इसमें जीवाश्म की प्रधानता होती है गोंडवाना शैल समूह में, आप ध्यान में रखेंगे। इसके फिर से तीन भाग, अपर गोंडवाना, मध्य गोंडवाना, लोअर गोंडवाना। कहां कहां पर है, कौन कौन सा, तो देखिए अपर गोंडवाना बघेलखंड के पठार में मिलेगा, कॉन्ग्लोमरेट, क्वार्ट्ज, बालू पत्थर, ये मुख्य चट्टानें इसके अंतर्गत होती है। वैसे तो गोंडवाना मुख्य रूप से आपको एक खनिज ध्यान में रखना है और वो है कोयला। जैसे धारवाड़ के लिए आपको लोहा और सोना ध्यान में रखना है ना, वैसे ही गोंडवाना के लिए आप कोयला ध्यान में रख लीजिए। उसके बाद और कौन कौन से है वो भी ध्यान में रख लीजिएगा। मध्य गोंडवाना का एक्सपांशन महानदी घाटी में है। महानदी घाटी में मुख्य रूप से रायगढ़ की हम बात कर सकते हैं, कोरबा की बात कर सकते हैं, ठीक है। और इस क्षेत्र में इसको परसोरा या टिकी कहा जाता है। महानदी घाटी में गोंडवाना जो शैल समूह का विस्तार है उसको परसोरा या टिकी कहा जाता है। अब कुछ फॉन्ट अगर छोटे दिख रहे होंगे तो पीडीएफ जैसे कि मैं कहता हूं एक दो दिन में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। Azad CGPSC academy application पर पीडीएफ अवेलेबल होगा हर किसी लेक्चर का, डोंट वरी।
लोअर गोंडवाना, लोअर गोंडवाना का एक्सपांशन कोरबा, रायगढ़, धर्मजयगढ़, खरसिया क्षेत्र। अब देखिए मध्य गोंडवाना, लोअर गोंडवाना लगभग लगभग मिले हुए हैं। मध्य गोंडवाना भी वही क्षेत्र देख रहे हैं, रायगढ़ कोरबा, और लोअर गोंडवाना भी वही वाला क्षेत्र है, कोरबा, रायगढ़, धर्मजयगढ़। क्लियर है? तो ये ध्यान रखिए लोअर गोंडवाना मुख्य रूप से ये आप ध्यान रख लीजिए कोरबा, रायगढ़, और मध्य गोंडवाना के लिए महानदी घाटी क्षेत्र लगभग लगभग वैसे ही है, है ना। चलिए कोयला जैसे कि मैंने यहां पर कहा मुख्य रूप से खनिज आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए Deccan trap, Deccan trap basalt युक्त लावा के कालांतर में परत दर परत जम जाने से, जो कि मैं पहले से आपको समझाते जा रहा हूं, जो लावा निकलेगा बेसाल्टिक लावा निकलेगा, परत दर परत जमता जाएगा कालांतर में, और जिससे निर्माण होगा जो शैल समूह का वो दक्कन ट्रैप कहलाएगा। दक्कन ट्रैप जहां होगा वहां पर काली मिट्टी पाई जाएगी, तो लिखा हुआ है काली मिट्टी का आधार चट्टान यही दक्कन ट्रैप ट्रैप होता है, ठीक है। और जहां दक्कन ट्रैप होगा खनिज होगा बॉक्साइट, ये भी मैंने आपको बताया, ठीक है। स्थानीय भाषा में दक्कन ट्रैप को लमेटा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लमेटा। क्लियर इतनी सारी बातें। आगे देखें कहां कहां पर मिलेगा, तो पाट प्रदेशों में मैंने तो आपको पहले ही बता रखा है, पाट प्रदेश, जसपुर सामरी पाट प्रदेश। और कहां मिलेगा ये दक्कन ट्रैप? मैकल के पूर्व भाग में मिलेगा, मतलब पेंड्रा और पंडरिया, पेंड्रा और पंडरिया क्षेत्र में, ठीक है। पंडरिया मतलब कवर्धा के अंतर्गत आता है ये। क्लियर है? तो ये आपका शैल समूहों का विस्तार, खनिज भी आपको इस तरीके से समझ में आ जाएगा। प्रश्न बनते हैं इस शैल समूह का विस्तार किस क्षेत्र में होता है, पूरी बातें मैंने बता दी। थोड़ा सा दिमाग लगा के प्रश्न बना लेना, बस थोड़ा सोच विचार लेना, फिर आंसर करना, इतना ही आग्रह है। बन जाएगा अगर आपने थोड़ा सा ध्यान लगा के पढ़ा है, ठीक है। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछेगा कि गोंडवाना शैल समूह है तो खनिज कौन सा होगा, कोयला ऑप्शन के तौर पर नहीं देगा दोस्तों आपको। या गोंडवाना अगर है तो उसका विस्तार कहाँ है, तो ऐसा नहीं देगा कि सरगुजा संभाग, रायपुर संभाग, दुर्ग संभाग या बस्तर संभाग, ऐसा नहीं देगा। थोड़ा सा ट्रिक करके देगा, और जो शैल समूह जिसकी प्रधानता है उस क्षेत्र को छोड़कर जहां पर वो कम मात्रा में पाया जाता है उधर ज्यादा फोकस करेगा, मैं कह रहा हूं आपको। जैसे उदाहरण के तौर पर फिर से एक बार बता रहा हूं, कड़प्पा छत्तीसगढ़ बेसिन, महानदी बेसिन में तो मिल रहा है, छत्तीसगढ़ के मैदान में तो मिल रहा है। उसके अलावा हमने जो बस्तर संभाग के अंतर्गत पड़ा है वहां पर ये कॉमन नहीं है, तो वहां से कड़प्पा आप ध्यान में रखें। निम्नलिखित क्षेत्र मतलब सारे वो बस्तर के क्षेत्र दे देगा, उसमें से बताना रहेगा कि कड़प्पा कहां मिलेगा, ये कह रहा हूं। चलिए आगे देखें, मृदा का वितरण देख लीजिए, तो छत्तीसगढ़ में कौन कौन सी मृदा होती है, ये भी महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है, इसको हम बात कर लेते हैं। तो देखिए मृदा, सबसे पहले काली मिट्टी की बात कर लेते हैं, जिसको स्थानीय भाषा में कन्हर, भर्री या रेगुर कहा जाता है। पूरा फैक्ट है, याद करते जाइए। बेसाल्ट के क्षरण से, बेसाल्ट मतलब अभी हमने देखा दक्कन ट्रैप, उसके क्षरण से इसका निर्माण हो रहा है। पीएच वैल्यू इसकी होती है सात से आठ, मतलब ये क्षारीय मृदा होती है, ठीक है ना, क्षारीय मृदा होती है ये, सात से आठ है इसका पीएच मान। आगे देखिए काला रंग किसके कारण होता है, तो फेरिक टाइटेनियम के कारण इसका रंग काला होता है, ये भी महत्वपूर्ण है। इसमें क्या क्या खनिज पाया जाएगा, लोहा, चूना, मैग्नीशियम, एल्यूमिना, इस सब की प्रधानता होती है इसके अंतर्गत। विस्तार कहाँ कहाँ है, ये महत्वपूर्ण है। अब ठीक है, काली मिट्टी का विस्तार ये भी महत्वपूर्ण है, किस मिट्टी का विस्तार कहाँ कहाँ पर है भी, जैसे कि शैल समूह का विस्तार कहाँ कहाँ है, वैसे मिट्टी का विस्तार कहाँ कहाँ है, ये भी महत्वपूर्ण है। तो राजनांदगांव, मुंगेली, कवर्धा, ये आप मुख्य रूप से ध्यान रखें छत्तीसगढ़ के पश्चिमी भागों के लिए। उसके बाद रायपुर, राजिम, कुरुद, धमतरी, गरियाबंद, दुर्ग, इस वाले क्षेत्र में काली मिट्टी। अब आप बोलेंगे कि जो हमने दक्कन ट्रैप देखा था वो तो पाट प्रदेशों में देखा था, तो काली मिट्टी भी पाई जानी चाहिए थी, तो काली मिट्टी वहां पर भी पाई जाती है मैदानी क्षेत्रों में। पाट प्रदेश वाला क्षेत्र है, जशपुर वाला क्षेत्र, उसके मैदानी भागों में काली मिट्टी होगी, ठीक है, ये ध्यान रखें। क्लियर। तो इन सब के अलावा पाट प्रदेश के भी कुछ क्षेत्र आप ध्यान में रख सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से इन सभी क्षेत्रों में खासकर राजनांदगांव, मुंगेली और कवर्धा आपको ध्यान रखना है काली मिट्टी के लिए। क्लियर है। आगे देखें फसल क्या क्या होगी जहां काली मिट्टी होगा, गेहूं, कपास, ये मुख्य है, उसके बाद चना, गन्ना, तिलहन, ये ध्यान रख सकते हैं। आगे लाल पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी छत्तीसगढ़ में अधिकतर लाल पीली मिट्टी का एक्सपांशन है। छत्तीसगढ़ में मुख्य रूप से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक? लाल पीली मिट्टी, ध्यान रखेंगे, पचपन प्रतिशत अकेले। पीएच मान इसका अम्लीय भी हो सकता है और क्षारीय भी हो सकता है, मतलब पांच दशमलव आठ से आठ दशमलव चार है पीएच मान, मतलब इस मिट्टी की प्रकृति अम्लीय भी हो सकती है, क्षारीय भी हो सकती है। कैसे निर्माण हुआ? अपर्दित गोंडवाना और कड़प्पा चट्टानों से। कड़प्पा और जो गोंडवाना चट्टान थे ना, उसके अपर्दन से, उसके इरोजन से इसका निर्माण हुआ है। पीला रंग किसके कारण? पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के कारण और लाल रंग फेरस ऑक्साइड के कारण। फेरिक ऑक्साइड के कारण पीला रंग और लाल रंग के कारण, लाल रंग फेरस ऑक्साइड के कारण, ये आप ध्यान रखें। चूने की पर्याप्त मात्रा होती है इसमें लाल पीली मिट्टी में, और प्रमुख फसल इसी कारण इसका धान होता है, पहले भी देखें। लाल दोमट मिट्टी, अगली बात कर लेते हैं। लाल दोमट मिट्टी किसके द्वारा? निस डायोराइट चट्टान के द्वारा इसका निर्माण हुआ है। विस्तार दंतेवाड़ा, कोंटा तहसील। क्ले की मात्रा अधिक होती है, बालू की मात्रा इसमें अधिक होती है, इसका लाल दोमट मिट्टी कहा जा रहा है इसको। इसकी प्रकृति अम्लीय होती है, इसकी प्रकृति अम्लीय होती है। और एक चीज ध्यान रखें, लाल पीली मिट्टी और काली मिट्टी को डोरसा मिट्टी कहते हैं कंबाइंड फॉर्म में, ठीक है। काली मिट्टी और लाल पीली मिट्टी को मिलाकर मिलाकर डोरसा, डोरसा कहा जाता है, डोरसा, ठीक है। काली मिट्टी और लाल पीली मिट्टी को मिलाकर। क्लियर है। चलिए आगे देखें, चौथी चौथी मिट्टी लाल बलुई मिट्टी, लाल बलुई मिट्टी, ठीक है। स्थानीय भाषा में टिकरा कहा जाता है। बीस से तीस प्रतिशत इसका है छत्तीसगढ़ में आ, इसकी मात्रा। आर्कियन और धारवाड़ चट्टानों से इसका निर्माण हुआ है। बालू कंकड़ अधिक, प्रकृति इसकी अम्लीय, विस्तार है दंडकारण्य प्रदेश में लाल बलुई मिट्टी का, ठीक है ना। एक लाल दोमट मिट्टी देख रहे हैं, वो भी आपका बस्तर क्षेत्र में देख रहे हैं मुख्य रूप से, और लाल बलुई मिट्टी भी आपकी बस्तर क्षेत्र में मिल रही है, ठीक है ना। चले, फसल मोटा अनाज होगा इस मिट्टी के कारण, जैसे कोदो, कुटकी, ज्वार, मक्का। लोहा, एल्यूमिनियम, क्वार्ट्जाइट के अंश इसमें मिलते हैं। अगला देखिए लेटराइट मिट्टी, जिसको इंग्लिश माफ कीजिए इंग्लिश नहीं, स्थानीय भाषा मुर्मी और भाटा कहेंगे। पीएच मान इसका सात से अधिक होता है, तो मतलब एक और मिट्टी देखने को मिल रही है जो क्षारीय हो सकती है, क्षारीय होती है लेटराइट, ठीक है। इससे, इस प्रकार की मिट्टी से ईंट का निर्माण होता है, भवन निर्माण में उपयोगी होती है मिट्टी। अब भू संरचना के आधार पर मिट्टी का हम परत दर परत परत दर परत वर्णन करेंगे। देखिए ये यहां पर भू संरचना के आधार पर, भू संरचना के आधार पर ऊपर से नीचे पाए जाने वाले मिट्टी का क्रम। पहले हम बस्तर क्षेत्र की बात कर लेते हैं, तो सबसे ऊपर क्षेत्र में पाया जाता है उसको मरहान कहते हैं। फिर टिकरा ढलान क्षेत्र में। अब बस्तर क्षेत्र में क्या कह रहे हैं, मतलब ऊंचाई क्षेत्र से लेकर जैसे जैसे हम नीचे आते जाएंगे तो कौन कौन सी मिट्टी मिलती जाएगी उसकी बात कर रहे हैं। तो सबसे ऊपर क्षेत्र में मिलता है मरहान, ठीक। फिर नीचे ढलान क्षेत्र में, पहाड़ों के ढलान क्षेत्र में जो मिट्टी मिलती है उसको टिकरा कहते हैं। उसके समतल भूमि में जो मिट्टी होती है उसको माल कहते हैं, और जमीन के नीचे जो मिट्टी होती है उसको गभार कहते हैं। तो ये कम है बस्तर वाले क्षेत्र में मिट्टियों का, ऊंचा ऊंचा से लेकर नीचे जाने पर। मरहान, टिकरा, माल, गभार, मरहान, टिकरा, माल, गभार, ठीक है। और सरगुजा क्षेत्र में उसी की बात करें ऊपर से नीचे, तो सबसे ऊपर टिकरा, छावर, गाद छावर और बाहर, ठीक है। सबसे ऊपरी क्षेत्र में टिकरा मिलेगी, फिर ढलान में छावर, फिर गाद छावर, फिर बाहर। क्लियर। तो ये मिट्टियों का क्रम है ऊपर से नीचे जाने पर जो मिट्टी मिलेगी उसका नाम है, स्थानीय नाम है, बस और कुछ नहीं है। पूछ लिया जाता है क्रम, तो ये क्रम आप ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। अब हम शुरुआत कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के अपवाह तंत्र की, नदियों के बारे में महत्वपूर्ण टॉपिक बनता है तो इसको भी देखने की कोशिश कीजिएगा। जल्द से जल्द कवर करेंगे दोस्तों, कुछ दिन पहले ही ये सारा मैंने काफ़ी डिटेल में किया है, तो जल्दी से हम फैक्ट की बात कर लेंगे, यहाँ पर से देखते जाइए। सबसे पहले आपका कुल पांच महान अपवाह तंत्र है छत्तीसगढ़ के अंतर्गत। एक है महानदी अपवाह तंत्र, दूसरा गोदावरी अपवाह तंत्र, सोन नदी अपवाह तंत्र, ब्राह्मणी नदी अपवाह तंत्र और नर्मदा नदी अपवाह तंत्र। ये पांच अपवाह तंत्र छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आने वाले। छत्तीसगढ़ के भूभाग के आसपास बहने वाली मुख्य नदियों के आधार पर इसका नामकरण किया गया है। किसका किसका कितना कितना एरिया है परसेंटेज वाइज और वर्ग किलोमीटर में, वो आप ध्यान में रख लीजिएगा। जैसे महानदी घाटी सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, महानदी घाटी नहीं कह रहा हूं, माफ कीजिए, महानदी अपवाह तंत्र जो है वो छत्तीसगढ़ के अंतर्गत सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, छप्पन दशमलव एक पांच प्रतिशत है इसका कुल अपवाह तंत्र का। जितने भी अपवाह तंत्र है ना छत्तीसगढ़ के अंतर्गत, उसका अकेला छप्पन दशमलव एक पांच प्रतिशत महानदी अपवाह तंत्र का है। एरिया वाइज बात करें तो सत्तर दशमलव चार तीन हजार वर्ग किलोमीटर। वैसे ही आप सभी का ध्यान रखें तो क्रम से मैंने जमा दिया है। सबसे बड़ी अपवाह तंत्र महानदी अपवाह तंत्र, प्रतिशत ध्यान में रख लीजिए कम से कम, महत्वपूर्ण है। गोदावरी नदी अपवाह तंत्र, इंद्रावती क्यों नाम नहीं दिए? क्योंकि उस भूभाग से बहने वाली प्रमुख नदी गोदावरी, फिर से अट्ठाईस दशमलव छह चार प्रतिशत दूसरी सबसे बड़ी अपवाह तंत्र है छत्तीसगढ़ की। तीसरी बड़ी अपवाह तंत्र तेरह दशमलव छह तीन प्रतिशत है सोन नदी अपवाह तंत्र। फिर ब्राह्मणी अपवाह तंत्र एक दशमलव शून्य तीन प्रतिशत और सबसे छोटी अपवाह तंत्र है नर्मदा नदी अपवाह तंत्र केवल शून्य दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत। तो ये आप ध्यान रख लीजिए, कम से कम प्रतिशत के अनुसार याद करके जाइएगा, क्रम से जमा हुआ है ऑलरेडी। पहले बात कर लेते हैं गोदावरी अपवाह तंत्र की, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे पहले हम लोग, ठीक है। तो नीचे वाले क्षेत्र में मतलब बस्तर क्षेत्र में गोदावरी अपवाह तंत्र है।
देखिएगा पूरी नदी है ये, ये इंद्रावती नदी जाकर मिल रही है गोदावरी नदी में, ये गोदावरी नदी बह रही है, यहाँ से एक और प्रमुख नदी शबरी नदी जाकर मिल रही है। इसमें सारे फैक्ट देखिए। अब कौन कौन सी नदी किसमें मिल रही है, तो ये इंद्रावती नदी उद्गम हो रहा है कालाहांडी की पहाड़ी से, है ना, कालाहांडी की पहाड़ी से। कालाहांडी की कौन सी चोटी? मुंगेर, मुंगेर उड़ीसा से उद्गम है। कुल लंबाई छत्तीसगढ़ में दो किलोमीटर, ठीक है। इंद्रावती की बात करें, इंद्रावती में कौन कौन सी नदी जाकर मिल रही है, तो देखिए यहां से कोटरी नदी, कोटरी नदी की लंबाई है 135 किलोमीटर, परलकोट नदी भी इसको कहते हैं। यहां से एक बाघ नदी है, बाघ नदी, ठीक है, राजनांदगांव, मतलब जब आप नागपुर की तरफ जाएंगे रेलवे से, ठीक है, तो मुंबई हावड़ा जो रेल लाइन है, ये आपका पूरा रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, उसके बाद आपका आएगा नागपुर, तो वहां से जब जाए, जाएंगे तो ये बाघ नदी आपको दिखाई देती है। मतलब छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की सीमा बनाते हुए राजनांदगांव के बाद, डोंगरगढ़ के बाद ये आपको दिखाई देती है बाघ नदी। तो ये बाघ नदी डायरेक्ट जाके वैनगंगा में मिलती है। वैनगंगा छत्तीसगढ़ की नदी नहीं है, लेकिन ये बाघ नदी छत्तीसगढ़ से प्रवाहित हो रही है, वैनगंगा में मिलेगी और ये वैनगंगा गोदावरी में मिलेगी, इस कारण हम इसका अध्ययन कर रहे हैं। कोटरी नदी, कोटरी नदी कहां से निकल रही है? राजहरा, राजहरा की पहाड़ी से। वैसे ही माकड़ी तहसील से कोंडा गांव के अंतर्गत नारंगी नदी निकलकर इंद्रावती में जाकर मिल रही है, कोटरी नदी इंद्रावती में जाकर मिल रही है। वैसी दंतेवाड़ा से निकलने वाली डंकनी और शंखिनी जाकर इंद्रावती नदी में मिल रही है, ठीक है। तो अब मैं बताऊंगा कि इंद्रावती नदी में कोई नदी आ, कितनी सहायक नदी है, इन सब के बारे में, ठीक है। और सबका उद्गम भी यहां पर लिखा हुआ है, जैसे माकड़ी तहसील से नारंगी का उद्गम, राजहरा की पहाड़ी से कोटरी नदी का उद्गम, डांगरी क्षेत्र, डोंगरी डांगरी क्षेत्र से डंकनी नदी का उद्गम है, और नंदीराज चोटी से शंखनी नदी का उद्गम है। यहां पर से एक प्रमुख नदी ये जो बहती दिख रही है, ये शबरी नदी भी है, जाकर गोदावरी नदी में मिलेगी। उद्गम है कोरापुट की पहाड़ी उड़ीसा से शबरी नदी का। शबरी नदी की कुल लंबाई है एक सौ तिहत्तर किलोमीटर, लंबाई भी महत्वपूर्ण है। तो इस भूभाग से जो गोदावरी की सहायक है वो है दो मुख्य रूप से इंद्रावती और शबरी। अब इंद्रावती और शबरी की सहायक नदी भी देखेंगे। तो देखिए सबसे पहले लिखा इंद्रावती की सहायक नदी के रूप में यहां पर, ठीक है। तो इंद्रावती की सहायक नदी उत्तर से आने वाली, तो लिखा हुआ है उत्तर से आने वाली इंद्रावती की सहायक नदी, उसके लिए कोड बनाया है मैंने। क्या कोड बनाया है? इंद्रावती के उत्तर को नारंगी ने गुड बोला। क्या बोला? गुड बोला। नारंगी ने गुड बोला। तो ये इससे पता चल जाएगा कि उत्तर से आने वाली इंद्रावती की कौन कौन सी सहायक नदी है। तो लिखा है ना इंद्रावती के उत्तर को नारंगी ने गुड बाय बोला, तो पता चल रहा उत्तर की नदी है। तो देखिए कौन कौन सा है। को से कोटरी नदी हो जाएगी, नारंगी से नारंगी नदी हो जाएगी, ने से निबरा हो जाएगी, गुड़ से गुडरा हो जाएगी, ठीक है, और बो से बोर्डिंग नदी हो जाएगी, ठीक है, बो से बोर्डिंग नदी। तो ये सभी सहायक नदी है इंद्रावती की, ठीक है, उत्तर से आने वाली। को से कोटरी, नारंगी से नारंगी ही होगा, ने से निबरा, ने से निबरा, गुड़ से गुडरा, बो से बोर्डिंग, क्या बोर्डिंग, बोर्डिंग, ठीक है, सुनते जाइए। दक्षिण से आने वाली इंद्रावती की सहायक, कि दक्षिण से जाकर कौन मिल रही है? देखिए अभी हमने देखा उत्तर से आकर जो मिल रही है, अब देखेंगे दक्षिण से जो जाकर मिल रही है। दक्षिण से जाकर मिलने वाली इंद्रावती की सहायक नदी के तौर पे कोड ध्यान में रखना है, ट्रिक बता रहा हूं मैं। इंद्रावती के दक्षिण से चिंता डसने आई, इंद्रावती के दक्षिण से चिंता डसने आई, कोड है। तो देखिए क्या क्या निकलेगा यहां से, चिंता, चिंता से चिंता वागु, चिंता वागु नदी, चिंता वागु नदी, ता से ताल पेरू नदी, सुनते जाइए, नोट करते जाइए। ड से डंकिनी, स से शंकिनी, ठीक है, और ने से न से नंदीराज नदी भी ऐसी कहीं कहीं पर हमको देखने को मिलती है। नंदीराज चोटी भी है, नंदीराज नदी भी कहीं कहीं पर पढ़ने को मिलती है। तो चिंता वागु, चिंता से दो नदी निकल के आ रही है, चिंता वागु और ता से ताल पेरू, ड से डंकिनी, स से शंकिनी, न से नंदीराज। ये दक्षिण से आने वाली इंद्रावती की सहायक। क्लियर है। अब शबरी नदी की बात कर लेते हैं सहायक नदी के तौर पे। सबसे पहले देख लीजिए शबरी नदी में कौन कौन से जलप्रपात हैं। गुप्तेश्वर जलप्रपात, और इसी शबरी नदी में कुछ देर पहले जब वन्य अभ्यारण्य पढ़ रहे थे तो देखा था भैंसाधारा नामक प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ पाया जाने वाला स्थल है ये कांगेर नदी के अंतर्गत, ठीक है। कांगेर नदी सहायक नदी के तौर पे हम देखेंगे, ठीक है, कुछ देर बाद देखेंगे। चलिए और देखें, इंद्रावती का प्राचीन नाम मंदाकिनी नदी है, ये भी आप महत्वपूर्ण ध्यान रखें। इसमें चित्रकूट जलप्रपात है बस्तर जिले के अंतर्गत, इसमें सात धारा जलप्रपात है बीजापुर के अंतर्गत, और बोध घाट है बस्तर के अंतर्गत। ये सब इंद्रावती के नदी के अंतर्गत आ रहा है। शबरी नदी का पुराना नाम है कोलाब नदी, ठीक है। कांगेर नदी की बात करें तो कांगेर धारा जलप्रपात है बस्तर के अंतर्गत, और महादेव घूमर जलप्रपात है बस्तर के अंतर्गत, इसी कांगेर नदी में जो शबरी के सहायक होने वाली, नीचे अभी हम देखेंगे अभी। कोटरी नदी का पुराना नाम परलकोट नदी, आप ध्यान में रखेंगे, नोट कर लीजिएगा उसको। चलिए शबरी की सहायक देखें, शबरी की सहायक नदी है आपकी कांगेर और मालेगर नदी, कांगेर और माल, मालेगर नदी, और कांगेर की सहायक नदी है मुनगा बाहर नदी, और इसी मुनगा बाहर नदी में तीरथगढ़ जलप्रपात है, छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात, ठीक है। मुनगा बाहर नदी में है तीरथगढ़ जलप्रपात, और ये मुनगा बाहर कांगेर की सहायक है और कांगेर शबरी की सहायक है। क्लियर है, ये आप ध्यान रखें। तो ये हो गया गोदावरी अपवाह तंत्र पूरा। चलिए आगे बढ़े, ये महानदी अपवाह तंत्र है। महानदी अपवाह तंत्र दोस्तों, महानदी अपवाह तंत्र के बारे में हम बात कर लेते हैं। महानदी अपवाह तंत्र के बारे में बात कर लेते हैं। महानदी अपवाह तंत्र की सबसे प्रमुख नदी ऑब्वियसली महानदी होगी। महानदी में कौन कौन सी नदी आकर मिलती है तो उसकी सहायक नदी भी पूरा पढ़ना पड़ेगा, मतलब शिवनाथ नदी भी पूरा पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए महानदी का पुराना नाम ये सारे नाम है, कनकनंदा, नीलोत्पला, चित्रोत्पला, महानंदा, ये आप कर लेंगे, ठीक है। छप्पन दशमलव एक पाँच प्रतिशत पहले ही बता चुका हूं, ये आपकी महानदी है, इस पे एक सबसे ज्यादा मुख्य नदी जो आके मिलती है वो शिवनाथ है, ठीक। तो आप एक चीज सुनिए, हमको महानदी की सहायक नदी के तौर पे वो नदी पढ़नी है जो महानदी में डायरेक्ट जाके मिलती है। फिर महानदी की शिवनाथ नदी जो शिवनाथ है, शिवनाथ चूंकि मुख्य नदी है तो उसकी भी सहायक हमको पढ़नी पड़ेगी और अन्य नदियों के सहायक नदी के तौर पे भी पढ़ना पड़ेगा। पूरा एक टेबल बनाया हुआ है मैंने। सबसे पहले देख लीजिए कुछ कुछ बातें। इस अपवाह तंत्र का ढाल पूर्व की तरफ है, क्योंकि मुख्य रूप से अंतिम रूप से महानदी का जो दिशा है वो पूर्व की तरफ है, तो पहले ही देख रखें। प्रवाह क्षेत्र महानदी का ये पूरा कौन कौन से जिला से प्रवाहित होती है, कुल नौ जिले हैं, ये बता रखा है मैंने, तो इसको आप देख लीजिएगा। महानदी पे संगम कौन कौन से हैं, तो तीन संगम है महानदी पे। एक है राजिम पे जिसपे तीन नदी महानदी, पैरी और सोंढूर। शिवरी नारायण पे महानदी, शिवनाथ नदी और जोक नदी। और चंद्रपुर पे महानदी, मांड नदी और लात नाला, लात नाला, ठीक है, लात नदी भी बोलते हैं उसको, लात नाला है बेसिकली। तो इस प्रकार तीन संगम छत्तीसगढ़ में महानदी पर हमको देखने को मिलते हैं। महानदी नदी को लेकर देखते हैं हम, ठीक है, महानदी को देखकर लेकर देखते हैं। और एक और संगम होता है खैरागढ़ का संगम, मुस्का पिपरिया और आमनेर, वो हम देखेंगे थोड़े बाद में। महानदी को लेकर तीन संगम है, राजिम, शिवरी नारायण, चंद्रपुर पे। आगे बढ़े, महानदी की सहायक नदी अब देखने वाले हैं। सबसे पहले दक्षिण से कौन सी नदी महानदी में आकर मिल रही है, तो उसके लिए कोड देखिए। दक्षिण से परी सूखा जोक लाती है, दक्षिण से परी सूखा जोक लाती है, सबसे एक नदी निकल कर आएगी। तो देखिए दक्षिण से आने वाली सहायक नदी देख रहे हैं महानदी की, तो दक्षिण से दूध नदी, द से दूध नदी, से दक्षिण से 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 दो नदी निकल के आएगी, सिलियारी सोंडूर। परी, परी से आएगा पैरी नदी, सूखा, सूखा से सूखा नदी ही होने वाला है, जोग से जोग नदी होने वाला है, और लाती, लाती से मतलब लात नदी होने वाला है, लात नाला जिसको भी कहते हैं, ठीक है। अब इसका उद्गम कहां कहां पर है ये पूरा डिटेल यहां पर दिया हुआ है दोस्तों, सारा डिटेल दिया हुआ है। जैसे दूध नदी का उद्गम मलाज कुंडम कांकेर से, विशेष इसमें क्या मतलब कौन कौन सी परियोजना है, कौन कौन से जलप्रपात है, ये सारा वर्णन इसमें है। इतना बस आपको याद करना है, इसमें समझाने वाला कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ये दक्षिण से आने वाली महानदी में जाकर मिलने वाली महानदी की सहायक नदी है। वैसे ही उत्तर से आने वाली नदियां जो महानदी में जाकर मिल रही हैं वो कौन कौन सी है उसकी बात करेंगे। तो लिखा है उत्तर नदी से, उत्तर से आने वाली सहायक नदी महानदी की। इसके लिए कोड देख लेते हैं, तो कोड से याद करेंगे ना तो याद रहेगा, अदरवाइज फिर बहुत कंफ्यूजन होता है इसमें, है कि नहीं, ठीक है। तो देखिए, शिव हंस कर बोले मां कैसे आई, शिव हंस कर बोले मां कैसे आई। तो देखिए सबके लिए नदी भी लिखा हुआ है, शिव से शिवनाथ, हंस कर आई, हंस से हसदेव नदी, बोले बो से बोरई, मां मतलब मांड नदी, कैसे के, केलो आई, आई का ई लेंगे तो ईब नदी। ये सभी उत्तर से आकर महानदी में मिलती हैं, तो उत्तर से आने वाली सहायक नदी हो गई।
सभी के बारे में वर्णन है, किसकी कितनी लंबाई है, कहां से उद्गम हो रहा है और उसके संबंध में विशेष और परियोजना, ये सारी बातें इसके अंतर्गत है। पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, फैक्ट बस आपको ध्यान में रखना है। जो कोड है वो पूरा मैंने बताया। अब एक और चीज देखिए, जैसे हसदेव नदी के बारे में पढ़ेंगे, हसदेव का उद्गम देख लीजिए, देवगढ़ कैमूर की पहाड़ी, ठीक है, तहसील सोनहट से, कोरिया से उद्गम हो रहा है, एक सौ छिहत्तर लंबाई है इसकी। अब इसकी सहायक नदी के तौर पे लिखा है, उसका कोड भी लिखा हुआ है जीजे एक्ट जे यू. थोड़ा बड़ा कर देता हूं तो देखने को मिलेगा आपको। देखिए यहां पर उदाहरण के तौर पे बता रहा हूं। अब हसदेव की सहायक यहीं पर बता दिया, शिवनाथ की सहायक के लिए अगला आपका स्लाइड देखेंगे। हसदेव की सहायक के लिए कोड बना है जीजे एक्ट जे यू, सबसे एक एक नदी निकल कर आएगी। जैसे जी से गज नदी, जे से जटाशंकर नदी, एक्ट है ना, ए से अरिहन नदी, सी से चोरनई नदी, टी से तान नदी और जे यू है तो जे से आपका फिर से आएगा झिंग और यू से आएगा उत्तेग, ठीक है। तो जीजे एक्ट जे you code बना लिया, याद कर लिया, हसदेव की सहायक। वैसे ही मांड नदी की सहायक, मांड नदी की सहायक के तौर पे के टू याद रखना है, के टू मतलब दो के, एक के से कोईराज, एक के से कुरकुट, क्लियर है। तो इस तरीके से इन सभी नदियों के सहायक नदी भी मैंने बता दिया है, साथ साथ उसके संबंध में सारी परियोजनाएं, सारी विशेष बातें, ठीक है दोस्तों। इसको याद करना है, याद कर लेना है इसको, ठीक है। आप चाहें तो अभी वर्तमान के लिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक दिन के बाद पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा एप्लीकेशन पर, डोंट वरी, सारी बातें, ठीक है। चलिए, ये है शिवनाथ नदी, दो सौ नब्बे किलोमीटर लंबाई। अब एक चीज ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी नदी महानदी होगी, ठीक है, ये आप ध्यान रखें। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि शिवनाथ नदी आंसर ले लिया जाएगा, क्योंकि उसके आधार पर देखिए महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ से हो रहा है, लेकिन छत्तीसगढ़ से होते हुए मुख्य रूप से फिर वो उड़ीसा चली जाती है, और उड़ीसा में महानदी की लंबाई ज़्यादा है छत्तीसगढ़ के कंपैरिजन में, ठीक है। और शिवनाथ की बात करें तो शिवनाथ का उद्गम महाराष्ट्र से हो रहा है और मुख्य रूप से यह छत्तीसगढ़ में बह के ही महानदी में मिल जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ध्यान रखें। तो प्रश्न अगर बोलेगा कि छत्तीसगढ़ के अंतर्गत प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी तो शिवनाथ होगा, ठीक है, क्योंकि दो सौ नब्बे है और महानदी की छत्तीसगढ़ में लंबाई दो सौ छियासी देखते हैं, लेकिन छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी नदी बोलेगा तो महानदी ही आएगा। अंतर स्पष्ट कीजिएगा और पढ़िएगा, ठीक है। तो ये शिवनाथ है आपका, ये पूरा शिवनाथ है, ये देखिए, और ये यहां पर आके महानदी में मिल गई क्योंकि ये महानदी है, ये महानदी है, ठीक है। और अब शिवनाथ में कौन कौन सी नदी आकर मिलती है, मतलब शिवनाथ की सहायक नदी के तौर पे हम पूरी बात पढ़ेंगे। ये पूरा हमने देख लिया, प्रवाह क्षेत्र कौन कौन सा है ये आप देख लीजिएगा। सात जिलों से होकर प्रवाहित होती है शिवनाथ नदी, उद्गम पूरा बता देंगे। यह नदी पौराणिक रूप से, ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि छत्तीसगढ़ को विभाजन इसी नदी के आधार पर किया जाता है। जो छत्तीसगढ़ के अट्ठारह अट्ठारह गढ़ है, कुल मिलाकर छत्तीस होते हैं, तो शिवनाथ नदी के ऊपर अट्ठारह, शिवनाथ नदी के नीचे अट्ठारह गढ़, तो शिवनाथ नदी का रेफरेंस लिया जाता है, ठीक है। तो वही लिखा है, यह नदी छत्तीसगढ़ों को अट्ठारह अट्ठारह गढ़ों में विभाजित करती है। तटीय स्थल कौन कौन से वो पूरा लिख दिया है।
प्राचीन नाम इसमें लिखा है शूनी नदी, ये भी महत्वपूर्ण है। खैरागढ़ का संगम इसमें ध्यान रखें। शिवनाथ नदी पे किसका किसका, आमनेर, मुस्का, पिपरिया, माफ कीजिए शिवनाथ से रिलेटेड नहीं है वो। खैरागढ़ का संगम अलग से नीचे लिखा हुआ है, आमनेर, मुस्का, पिपरिया, ये आप ध्यान रख लेंगे। प्राचीन नाम इसका शूनी नदी है और शिवा नदी है, ठीक है, शूनी नदी या शिवा नदी। अब सहायक नदी देखते हैं, तो सहायक सहायक नदी के लिए फिर से कोड बनाया मैंने। खत खास है, आम आहा है और जली। खत खास है, आम आहा है, जली, ये कोड है इसका। किसी तरीके से याद कर लीजिए। हर एक से नदी निकल के आएगी, जैसे खत से खरखरा नदी, त से तांदुला नदी, ख से खारून नदी, स से सकरी नदी, आम का आ से आमनेर, म से मनियारी, आहा, आहा से अरपा नदी और हा से हाफ नदी, जली से ज से जमुनिया और ली से लीलागर। ये सभी का सभी शिवनाथ के सहायक है। और उनके संबंध में सारी बातें कि कहाँ से उद्गम हुआ है, कहाँ कहाँ उसमें क्या क्या परियोजना है, लंबाई कितनी है, पूरा इसमें वर्णन है। बस आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, देख लीजिए, मैं यहाँ पर आपका शो कर देता हूँ। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सारे फैक्ट इसमें पढ़ने हैं, कुछ बताने वाली बात इसमें नहीं है, सारे फैक्ट हैं, फैक्ट ही रटने हैं हम लोग, ठीक है, फैक्ट ही रटना है अंतिम समय में। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया सोन नदी गंगा अपवाह तंत्र। सोन नदी गंगा अपवाह तंत्र के बारे में बात करते हैं। तेरह दशमलव छह तीन प्रतिशत सोन नदी गंगा अपवाह तंत्र इसलिए कह रहे हैं क्योंकि छत्तीसगढ़ से तो नहीं बह रही है सोन नदी, लेकिन छत्तीसगढ़ के उत्तरी क्षेत्र से बह रही है और इस क्षेत्र में बहने वाली सबसे मुख्य नदी यही है सोन नदी। और गंगा नदी अपवाह तंत्र भी इसलिए कहते हैं क्योंकि सोन नदी जाकर मुख्य रूप से गंगा नदी में मिल जाएगी। तो ओवरऑल बात करें तो सबसे मुख्य नदी गंगा नदी है, लेकिन गंगा नदी का रेफरेंस ना ले तो सोन नदी का रेफरेंस लेना पड़ेगा, ठीक है। और जो नदी इस नदी में जाकर मिलेगी वो उसकी सहायक नदी होगी, उसके बारे में पढ़ना है हमको, ठीक। पूरा मैप में दिया हुआ है यहाँ पर, बनास है, गोपद है, नेऊर है, महान मोरनी, ये सारी चीजें पढ़ना है। तो मुख्य रूप से देखिए कन्हार, रिहंद, बनास, नेऊर, ठीक, ये सारे नदी है। तो देखिए छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग का ढाल उत्तर की ओर है, नदी क्योंकि ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग का बोला है ना, अब चूंकि यह नदी पश्चिम की पूर्व की तरफ बह रही है तो पूर्व नहीं होगा ढाल। छत्तीसगढ़ का उत्तरी भाग, तो छत्तीसगढ़ की जो नदियां हैं जो जाके बह रही है ना, छत्तीसगढ़ का नदी का रेफरेंस लेंगे यहाँ पर, ये ध्यान रखें, क्लियर है। तो एक और बात देखिए, सोन नदी शुरू में तो उत्तर की तरफ ही बह रही है और जो रिहंद है, कन्हार है, ये उत्तर की तरफ बह रही है, इस कारण इसकी ढाल उत्तर की तरफ लेते हैं। रिहंद नदी, रिहंद नदी मुख्य नदी है, 145 किलोमीटर लंबाई, सभी नदी की लंबाई मैंने यहाँ पर बताया। सरगुजा की जीवन रेखा कहते हैं इसको, उद्गम छुरी मतरिंगा की पढ़ाई पहाड़ी, प्रवाह क्षेत्र क्या क्या है, सहायक नदी क्या क्या है, ये पूरा मैंने बताया है इसमें, ठीक है। विशेष स्थल भी बताया, यहाँ पर महेशपुर है, पुरातत्विक स्थल है, ठीक, इस तरीके से ध्यान में रखना है। इस पे एक प्रश्न पूछा गया था कि गोविंद वल्लभ पंत जलाशय जो है, गोविंद वल्लभ सागर जिसे भी कहते हैं, वो कहाँ पर है, ये पूछ लिया गया था, किस नदी पर है, तो रिहंद नदी पर है, क्योंकि रिहंद नदी आगे ऊपर जाकर मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में जाकर सोन नदी से मिलती है।
कन्हार नदी 115 किलोमीटर लंबाई, ठीक, दूसरी प्रमुख नदी इस क्षेत्र की, बखोना चट्टी से चोटी से उद्गम, पंडरा पाट मतलब, ठीक है, तहसील और बगीचा। और बात करें जिला जशपुर, पूरा पूरा बातें हैं यहाँ पर, ठीक है। कोटली जलप्रपात लिखा हुआ है, इन्हीं कन्हार नदी पर है, पवई जलप्रपात चनान नदी पर है, ये सारी बातें इसमें लिखी हुई है। इसकी सहायक नदी के तौर पे पेंचन, सिंदूर, गलफूला, चनान, ये सारी बातें करनी है। फिर बनास नदी है, सब का उद्गम और सब चीज़ लिखा हुआ है। उसके बाद सबसे आखिरी में मैंने क्या किया है, नदियों की लंबाई के अनुसार घटते क्रम में लिख दिया है, मतलब सबसे लंबी नदी कौन सी होगी, फिर कौन होगी, ऐसा करके पूरा क्रम मैंने बना दिया है, ठीक है। तो इसको आप पढ़ के जाइएगा, प्रश्न कहीं से भी बन सकता है। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। थोड़ा सा देखिए वीडियो की लंबाई ज़्यादा हो रही है तो इसके लिए वही करना पड़ेगा कि जो भी बातें हैं आप याद कर लीजिए स्क्रीनशॉट लेकर, समझाने वाली जो भी बातें वो मैं समझा रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, पीडीएफ वैसे अवेलेबल करवा दिया जाएगा आपको जल्द से जल्द। आगे बढ़ते हैं और अंतिम अपवाह तंत्र के तौर पे ब्राह्मणी एवं नर्मदा नदी अपवाह तंत्र एक साथ देख लेते हैं। यहाँ पर से देखिए नर्मदा नदी अपवाह, नर्मदा नदी निकल रही है अमरकंटक से होते हुए, और यहाँ पर इस वाले क्षेत्र से ब्राह्मणी नदी बह रही है। पहले ब्राह्मणी अपवाह तंत्र की बात करें तो एक दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है। प्रमुख सहायक नदी शंख नदी, कोयल नदी छत्तीसगढ़ के अंतर्गत है ना, ये सारी जशपुर से बह रही है। नर्मदा अपवाह तंत्र शून्य दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत, सबसे छोटा अपवाह तंत्र है। सहायक नदी बंजर नदी, ये महत्वपूर्ण है, प्रश्न पूछ लिया गया था। इसकी सहायक नदी कम से कम याद रखें, ये इतना भी कम इंपॉर्टेंट नहीं है ना, ध्यान रखें। सहायक नदी पूछ लिया जाता है। बंजर नदी, ताड़ा नदी, बंजर नदी कवर्धा और ताड़ा नदी भी कवर्धा, ठीक है। और बंजर नदी के तौर पे एक फैक्ट लिखा है, पश्चिम दिशा में बहने वाली छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी नदी है बंजर नदी, छत्तीसगढ़ की, ठीक है। कुछ विशेष बातें लिखा है अन्य नदियों के बारे में, जैसे पौराणिक नाम क्या क्या है उनके, उन नदियों के बारे में मैंने लिख दिया है। और अन्य नदी छत्तीसगढ़ के किन किन क्षेत्रों से, किन किन जिलों से होती है, ये भी पूरी मैंने एक सूची बनाकर आपको सामने रख दिया है। इसको आपको पढ़ के जाना है एग्जाम के टाइम पे, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया हमारा अपवाह तंत्र पूरा। चलिए, ये है छत्तीसगढ़ के जलप्रपात, पूरा जिला विशेष के तौर पे मैंने इसको बना रखा है बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो इसको बस आपको पढ़ना है। अब यहाँ पर मैं यहाँ पर रटाऊंगा नहीं कि जशपुर में रानीदा, राजपुरी, दमेरा, खुड़िया रानी, बेने जलप्रपात, ये सारे जलप्रपात हैं। इस प्रकार से आपको ये सारी चीज़ें सिर्फ पढ़नी है, ठीक है ना। इसको प्लीज़ पढ़ के जाइएगा बहुत अच्छे से। और कई जलप्रपात ऐसे हैं जो आपको बुक में, किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे आसानी से, तो वो भी मैंने इस लिस्ट के अंतर्गत इसको शामिल किया हुआ है। इसको पढ़ के जाइएगा इस लिस्ट को, ठीक है ना। पूरा जिला विशेष के आधार पर पूरा जलप्रपात बनाया मैंने। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नदी परियोजना, कौन कौन सी परियोजना है, जैसे गंगरेल बांध, महानदी परियोजना के अंतर्गत ये सारे जलाशय और बांध आते हैं, जैसे गंगरेल बांध को रविशंकर जलाशय में स्थित है।
कब उसकी स्थापना हुई, उसके संबंध में क्या विशेष बातें हैं, वहाँ पर जल विद्युत पैदा होता है तो कितने मेगावाट का पैदा होता है, कब उसकी स्थापना हुई, सारी बातें मैंने इस परियोजना के अंतर्गत कवर की है। इस प्रकार मैं इसलिए वीडियो को भगा रहा हूँ क्योंकि ड्यूरेशन वीडियो का काफ़ी लंबा हो चुका है, अभी पूरा पूरा खनिज बचा है, ठीक है ना। तो इस कारण ये सारी चीज़ें जो फैक्ट वाली बातें हैं इसको आप प्लीज़ करके जाइएगा, ठीक है ना। सारी चीज़ें मैंने मेंशन कर दी है इसके अंतर्गत। परियोजना, नदी परियोजना से रिलेटेड कौन कौन से बांध है, जल विद्युत क्या है, कब स्थापना हुई, कितने मेगावाट का यहाँ पर जल विद्युत क्षमता है, जल विद्युत जो पैदा की जा रही है, वो सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए। एक काम करेंगे, पीडीएफ जैसे ही वीडियो रिलीज होता है तुरंत ही Azad CGPSC academy YouTube channel application पर आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। चलिए अब हम शुरू कर रहे हैं। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा डिस्कशन इसमें करना पड़ेगा। छत्तीसगढ़ का खनिज पूरा मैप के थ्रू बताने की कोशिश की है मैंने, है ना। तो छत्तीसगढ़ का खनिज हम मैप के थ्रू पढ़ेंगे, यहां से देखिएगा। चलिए देखिए, अब खनिज तो कवर किया है, साथ साथ क्या क्या कवर किया है, साथ साथ मैंने पूरा तहसील कवर किया है कि कितने तहसीलों की संख्या है, ठीक है, कितने तहसील है ये कवर किया है, कौन कौन से औद्योगिक क्षेत्र है वो कवर किया है, पूरी बातें, कौन कौन से उद्योग आएंगे इसके अंतर्गत, तो इसमें मल्टीपल टॉपिक कवर हो रहे हैं। तहसील कितना है, तहसीलों की संख्या, खनिज कौन कौन से क्षेत्र में मिलेंगे, कौन कौन सा खनिज मिलेगा, औद्योगिक क्षेत्र कौन कौन से हैं, ये सारी बातें एक साथ कवर करेंगे। तो देखिए पहले सरगुजा संभाग को कवर कर रहे हैं, सरगुजा संभाग को कवर कर रहे हैं और उसके अंतर्गत इस वाले स्लाइड में कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर जिले को पहले देख रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए ये कोरिया जिला, ये सूरजपुर जिला और ये बलरामपुर जिला, इसके संबंध में देखिए। तो देखिए ये आपका मुख्य रूप से कोयला क्षेत्र होने वाला है। तो पूरा सिंबल मैंने बनाया है, राइट साइड में रेफरेंस देखिएगा, सी जहां पर मिलेगा वहां पर कोयला क्षेत्र होगा। ये जो सिंबल है ये जिला मुख्यालय का सिंबल है, ये इस प्रकार का जो सिंबल मिलेगा वो तहसील के लिए है, और ये जो मैंने किया हुआ है ये ये औद्योगिक क्षेत्र या केंद्र को शो करता है, और ये जो सिंबल है ये ताप विद्युत गृह को शो करता है, थर्मल पावर प्लांट को शो करता है, ठीक है ना। तो देखिए ये सी सी जितना भी क्षेत्र लिखा हुआ है यहाँ पर कोयला पाया जाएगा, जैसे भरतपुर, जनकपुर, सोनहट पहाड़ी, झिलमिली, ठीक है, छर, चर्चा, चर्चा या छरछा भी लिखा रहता है कहीं पर, चिरमिरी, झगराखंड, ये सभी के सभी इस क्षेत्र में आने वाले हैं। खड़गवा, क्लियर है। तो ये सभी के सभी कोयला क्षेत्र हैं। यहाँ पर नेशनल हाईवे 43 गुजर रहा है, देखेंगे ये पूरा नेशनल हाईवे 43 है, होते हुए अंबिकापुर, होते हुए फिर जशपुर से, जशपुर से झारखंड, नेशनल हाईवे 43, ठीक। कौन कौन से तहसील है, तहसील भी पूरा बना रखा है मैंने यहाँ पर। जैसे देखिए ये आपका ये तहसील है मनेन्द्रगढ़, ये आपका जिला मुख्यालय मतलब तहसील भी होगा एक बैकुंठपुर, यहाँ पर खड़गवा एक तहसील है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें मैंने बना रखी हैं। यहाँ पर एक कुरासिया की पहाड़ी भी है जहाँ पर कोयला क्षेत्र है, कुरासिया की पहाड़ी, ठीक। गुंजी नामक स्थल है यहाँ पर कोरिया में, जहाँ पर 500 मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट स्टैब्लिश किया जा रहा है। औद्योगिक क्षेत्र के तौर, तौर पे यहाँ पर परसगढ़ी ध्यान रखना है, ये औद्योगिक क्षेत्र का सिंबल ऑलरेडी मैंने बता रखा है वहां पर, देखिएगा, है कि नहीं, समझने के लिए समझते जाइए बस। तो ये हो गया कोरिया जिला पूरा। आ जाते हैं ये सूरजपुर जिला। सूरजपुर जिला में रामकोला ध्यान में रखना है, ठीक है, कोयला क्षेत्र के तौर पे विश्रामपुर ध्यान में रखना है मुख्य रूप से, क्लियर है। अब यूरेनियम की भी उपलब्धता है यहां पर प्रतापपुर में, सूरजपुर के प्रतापपुर में यूरेनियम, यू से यूरेनियम है, ध्यान रखें, यहां पर लिखा नहीं होगा लेकिन यहां पर का यू जो लिखा है उसका मतलब यूरेनियम की उपलब्धता है, ठीक है। केरता में शक्कर कारखाना है, मतलब ये औद्योगिक क्षेत्र के रूप में यहां पर मैंने किया हुआ है यहां पर। और भैया थान में ये ताप विद्युत गृह स्टैब्लिश किया जा रहा है अन्य कंपनी की सहायता से, ठीक। तहसील की बात करें तो भैया थान, ओड़गी, रामानुज, रामानुजनगर, प्रेमनगर, ये सारे हैं। जिला मुख्यालय क्या, सूरजपुर तहसील होने के साथ साथ। आगे बढ़े, बलरामपुर की बात करें, तहसील में वाड्रफनगर, राजपुर, रामानुजगंज, कुसमी, ओके। कोयला क्षेत्र देखें, तातापानी, तारा, शंकरगढ़, उड़िया, ये सभी कोयला, सी लिखा हुआ है, कोयला क्षेत्र है ये, ओके। तो ये हो गया तीन। अब एक चीज, इसके अलावा यहां पर बॉक्साइट, बी लिखा हुआ है मतलब बॉक्साइट, बी मतलब लिखा हुआ है बॉक्साइट, समझ लीजिए बी मतलब बॉक्साइट क्षेत्र। बॉक्साइट कहां कहां मिलेगा बलरामपुर से, टाटी झरिया, सामरी पाट, जमीर पाट। और टाटी झरिया, सामरी पाट, जमीर पाट आपका बलरामपुर जिले के अंतर्गत आ रहा है, तो स्पेसिफाई यहां पर कर दिया मैंने, क्लियर है, ठीक है। तो इतने सारे खनिज सरगुजा संभाग के तीन जिले। आगे देखते हैं, केरता में जैसे कि मैंने कहा शक्कर कारखाना है, तो कौन सा शक्कर कारखाना है, मां महामाया सहकारी शक्कर कारखाना है केरता में, सूरजपुर के अंतर्गत। कब स्टेब्लिश हुआ, 2007 में। साथ साथ ये आपका दो तीन टॉपिक कवर हो रहा है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा ना, ठीक है। आगे देखिए, रेहर जल विद्युत परियोजना सूरजपुर के अंतर्गत, जिसकी क्षमता है 32 मेगावाट के तीन यूनिट, मतलब कुल मिलाकर छियानवे मेगावाट हो जाती है। रेहर विद्युत जल परियोजना ये सूरजपुर के अंतर्गत ही आता है। कन्हार जल विद्युत परियोजना भी बलरामपुर में है, ठीक, कन्हार जल विद्युत परियोजना बलरामपुर में है। 25 मेगावाट का दो यूनिट मतलब 50 मेगावाट कुल क्षमता। भूतापी संयंत्र के तौर पे बलरामपुर आपको ध्यान में रखना है 30 मेगावाट। ये जो ताता पानी कह रहे हैं ना, ताता पानी जो कह रहे हैं बलरामपुर के अंतर्गत, यहीं पर भूतापी संयंत्र है। अमेरिका में अमेरिका की मदद से स्टेब्लिश किया जा रहा है बलरामपुर में, कुल क्षमता 30 मेगावाट की। याद करते चले, आगे बढ़ते हैं।
चलिए सरगुजा संभाग के बचे हुए जिले कवर करते हैं, मतलब सरगुजा और जशपुर जिला, ठीक है, सारी चीजें कवर करेंगे। कोयला का सिंबल है तहसील, अब सोना भी कहीं पर मिलेगा तो जी लिखा हुआ है, बॉक्साइट और ये औद्योगिक क्षेत्र तो पहले भी सिंबल वही रहने वाले हैं सभी के लिए, सिंबल कहीं भी परिवर्तित नहीं हुए ना, तो रेफरेंस आप सिंबल के तौर पे बस ध्यान में रखिएगा। चलिए देखते हैं, ये नेशनल हाईवे 43 हमने देखा था, अंबिकापुर होते हुए जशपुर से चले जा रहा था, जश आ, क्या कहते हैं, झारखंड। अब यहाँ पर ये दो हमको जिले कवर करने, देखिए बॉक्साइट, सरगुजा के अंतर्गत बॉक्साइट क्षेत्र देख लीजिए पहले, जोरापाट जारंगपाट, जोरापाट जारंगपाट, ठीक है, ओके। कोयला क्षेत्र में सेडू, सेडू कोयला क्षेत्र सेडू, कोयला क्षेत्र लखनपुर। अब लखनपुर ये देखिए सरगुजा संभाग देख, सरगुजा जिला देख रहे हैं, ये सरगुजा जिला देख रहे हैं, लखनपुर इधर लिखा हुआ है मतलब सूरजपुर में नहीं है ये, ये एरो लगाकर लिखा है, मतलब यहाँ पर सी कोयला क्षेत्र लखनपुर है और लखनपुर सरगुजा जिले के अंतर्गत आता है। वैसे ही सोडिया, सोडिया, ये सारे कोयला क्षेत्र हैं। बॉक्साइट में जोरापाट जारंगपाट देखा था, जोरापाट जारंगपाट सरगुजा का क्षेत्र, सरगुजा जिले में आता है और मैन पार्ट में भी बॉक्साइट की प्रधानता है, मैन पार्ट, ठीक है। और मैन पार्ट के साथ साथ, मैन पार्ट के साथ साथ डांड केसरा, उड़ंगा, पटपटिया, सात पहाड़ी क्षेत्र, सीतापुर, ये भी बॉक्साइट क्षेत्र है। क्या क्या? डांड केसरा, उड़ंगा, पटपटिया, सात पहाड़ी क्षेत्र और सीतापुर, ये सभी सरगुजा के अंतर्गत आ रहे हैं, बॉक्साइट क्षेत्र के रूप में याद रखना है। गोल घेरा जो किया होगा वो तहसील है, मतलब सीतापुर है, बतौली है, उदयपुर है, ठीक है, जिला मुख्यालय अभनपुर है, अंबिकापुर है, लुंड्रा तहसील है यहां पर, ये सारे इसके अंतर्गत तहसील। औद्योगिक क्षेत्र के रूप में सरगुजा जिले से आपको गंगापुर खुर्द का नाम ध्यान में रखना है। क्या? गंगापुर खुर्द, यह एक आईआईडीसी है, ठीक है, integrated infrastructure development centre, IIDC, एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र। तो आईआईडीसी कौन कौन सा, ये भी प्रश्न पूछा जाता है अलग से। तो गंगापुर, गंगापुर खुर्द, ठीक, सरगुजा जिले के अंतर्गत ये हो गया। आगे देखें, ये आपका जशपुर जिला। जशपुर जिला में मुख्य रूप से आपको बॉक्साइट ध्यान में रखना है। ये सारे देखिए बी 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 लिखे हुए बॉक्साइट क्षेत्र, कौन कौन सा? दातुन पानी, पंडरा पाट, जशपुर पाट। औद्योगिक क्षेत्र के तौर पे आपको मनोरा ध्यान में रख, माफ कीजिए, बनगांव ध्यान में रखना है, बनगांव औद्योगिक क्षेत्र जशपुर के अंतर्गत। ये मनोरा जो है ये तहसील है, बगीचा जो है तहसील है। और कौन कौन से तहसील? जशपुर नगर आपका जिला मुख्यालय तहसील के साथ साथ दुलदुला, कुनकुरी, कांसाबेल, पत्थलगांव, ये सभी के सभी तहसील है। फरसा बहार, फरसा बहार, ठीक। अब यहां पर एक चीज लिखा हुआ है जी, जी मतलब गोल्ड। जशपुर के अंतर्गत सोना क्षेत्र है। सोना क्षेत्र कहां पर? तक, तपकरा में, तपकरा, तपकरा बरजोल, तपकरा बरजोल, ये ध्यान रखिए, सोना क्षेत्र जशपुर के अंतर्गत महत्वपूर्ण है। तो देखिए कॉमन क्या क्या है, कॉमन बॉक्साइट है, कोयला है, ये क्षेत्र में तो मिलेगा ही मिलेगा। कॉमन क्या नहीं है? कॉमन सोना नहीं है, सोना क्षेत्र पूछ लिया जाएगा आपसे, है कि नहीं।
और देखिए क्या क्या है, रेशम उद्योग है सरगुजा के अंतर्गत। कौन कौन से प्रकार के रेशम पाई जाती है? मलबेरी, मलबरी और इरी प्रकार का रेशम यहाँ पर होता है। कत्था उद्योग है सरगुजा वुड प्रोडक्ट के नाम से अंबिकापुर में। सांप पार्क है तपकरा में, नागलोक भी कहा जाता है, ठीक है, जशपुर के अंतर, जशपुर जिला के अंतर्गत। बायोटेक पार्क है अंबिकापुर के अंतर्गत। ये सारे पार्क, ठीक है, इंडस्ट्रियल क्षेत्र, ये सारे भी महत्वपूर्ण है। सरगुजा के संबंध में और देखिए कोयला क्षेत्र है और है कहां पर? गोटान में, गोटान सरगुजा के अंतर्गत आ रहा है। और बिरजू पानी, पांच बहिनी, ये सारे क्षेत्र और कोयला के लिए प्रसिद्ध रहे, जो मैप में नहीं दर्शाया है, अलग से लिख दिया है सरगुजा से रिलेटेड, स्पेस नहीं था इस वजह से। जशपुर में देखिए और बॉक्साइट क्षेत्र के तौर पे खुड़िया पहाड़, कदम पाट, बॉक्साइट क्षेत्र जशपुर के अंतर्गत। गार्नेट भी मिलता है, इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि उतना हाईलाइटेड नहीं है, पूछ सकते हैं। गार्नेट, गार्नेट कहां मिलेगा? जशपुर के अंतर्गत बिसपुर नामक क्षेत्र में, बिसनपुर, माफी कीजिए, बिसनपुर नामक क्षेत्र में, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका सरगुजा संभाग पूरा। आगे देखते हैं, अब ये हो गया जशपुर सरगुजा संभाग पूरा। अब हम बिलासपुर संभाग की बात करेंगे, उसमें पहले कोरबा, जांजगीर चांपा दो जिलों की बात करेंगे पहले, ठीक है। तो देखिए पहले सिंबल देख लीजिए, डी से डोलोमाइट आ जाएगा, अब नया खनिज, सी से कोयला कुछ क्षेत्र में मिलेगा। ये जो सिंबल बना हुआ है ना इस प्रकार का, इसका मतलब चूना पत्थर होने वाला है अब से, और औद्योगिक क्षेत्र तो पहले भी हमने देख रखा है, है कि नहीं, ठीक है। अब थोड़ा मैं इसको बड़ा कर देता हूं तो देखिएगा, इसको मैं थोड़ा बड़ा करके बताता हूं आपको। चलिए ये आपका पहले, जैसे कि मैंने कहा, कोरबा और जांजगीर चांपा पहले कवर कर रहे हैं, ये कोरबा है, ये जांजगीर चांपा है। तो देखिए अब नेशनल हाईवे यहाँ से 130 आ रहा है नीचे, कटघोरा से होते हुए चला जाएगा इधर, बिलासपुर होते हुए नीचे 130 नीचे चला जाता है, ठीक है। अब वो खैर नेशनल हाईवे की अभी फिलहाल बात नहीं कर रहे, वो भी मेंशन किया है मैंने। नेशनल हाईवे से आज तक प्रश्न नहीं पूछा गया है CGPSC प्रीलिम्स में कम से कम। तो नेशनल हाईवे अगर आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल करके चले जाइए, नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा हुआ है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर मैं खनिज की बात करूंगा मुख्य रूप से। देखिए कोयला क्षेत्र के रूप में कोरबा से रिलेटेड आपको इतने सारे क्षेत्र, मतलब गेवरा, कुसमुंडा, मुकुंद घाट, दीपका, ठीक है, और कोरबा में प्रॉपर, ठीक, और सेंदूरगढ़, मानिकपुर, ये सारे के सारे कोयला क्षेत्र हैं, कोल क्षेत्र हैं कोरबा के अंतर्गत, ठीक है। और देखें बॉक्साइट मिलेगा, बॉक्साइट मिलेगा कोरबा में कहां कहां? पुटका पहाड़, केरता पहाड़, पवन खेड़ा पहाड़ी, सभी कोरबा के अंतर्गत आ रहे हैं। ओके, कुछ कुछ यहां पर पर्यटन स्थल भी है, जैसे तुमाड़ हो गया, लाफागढ़, लाफागढ़ हो गया, चैतुरगढ़ भी हो गया। ये मैंने एक्स्ट्रा ऐड कर दिया है पर्यटन की दृष्टि से, लेकिन पर्यटन पूरा यहाँ पर नहीं हुआ है, ठीक है, तो ये भी आप ध्यान रखें। क्लियर? चलें आगे देखें।
ये आपका जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा में औद्योगिक क्षेत्र ध्यान में रख लीजिए। अच्छा, छुरी में एक यहाँ पर मैंने एक सिंबल बनाया हुआ है छुरी में, वो माफ़ कीजिए छुरी में नहीं होगा वो आ, आगे मैं उसमें बताऊंगा। यहाँ पर जो पावर प्लांट है वो मैं आगे वहाँ पर लिखा हुआ हूँ, बस यहाँ ध्यान में रखना है, विद्युत उत्पादन केंद्र है, ये सिंबल बना हुआ है जो वहाँ पर लिखा हुआ है मैंने, डोंट वरी। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक औद्योगिक क्षेत्र है जिसका नाम है कापन। कापन एक आई I D C है, आई I D C का फुल फॉर्म बता चुका हूँ, कापन। जांजगीर चांपा के अंतर्गत औद्योगिक क्षेत्र कापन। यहाँ पर चूना पत्थर पाया जाता है, कहाँ पर? अकलतरा और अरसमेटा में, अरसमेटा में, ठीक है, ओके। एक और औद्योगिक क्षेत्र के तौर पे ध्यान रखना है मुक्ता राजा, मुक्ता राजा एक विकास केंद्र है, ये औद्योगिक विकास केंद्र है। डोलोमाइट भी यहां पर मिलता है और डोलोमाइट के तौर पे आपको ध्यान रखना है बाराद्वार, सक्ती, मदनपुर, छीता पड़रिया, छीता पड़रिया, ठीक है, छीता पड़रिया, ओके। जांजगीर चांपा में कुल दस तहसील है, अलग से यहाँ पर लिखा है क्योंकि दस तहसील को यहाँ पर ऐड करने का यहाँ पर स्पेस नहीं था, तो इस कारण अलग से मैंने लिख दिया है। सबसे ज़्यादा तहसील वाला ये जिला है जांजगीर चांपा, ठीक है ना। चले आगे बढ़े। अब देखिए जो बातें शेष रह गई थी मैप में वो देखिए। कोरबा में अन्य खनिज फायर क्ले भी मिलता है। अब ये देखिए यहाँ पर यहाँ सिंबल बना था ताप विद्युत गृह का, थर्मल पावर प्लांट का, तो देखिए एनटीपीसी है जमीनी पाली कोरबा के अंतर्गत, ठीक है, जमीनी पाली कोरबा के अंतर्गत छब्बीस सौ मेगावाट कैपेसिटी। हालांकि ये केंद्रीय उपक्रम का थर्मल पावर प्लांट है, ना कि राज्य के उपक्रम का। तो केंद्रीय उपक्रम का एनटीपीसी थर्मल पावर प्लांट छब्बीस सौ मेगावाट कैपेसिटी उन्नीस सौ अठहत्तर में इसका स्टेब्लिशमेंट हुआ। अगला श्यामा प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह दो हज़ार सात में इसका स्थापना हुई थी, ये भी कोरबा के अंतर्गत आता है। आगे देखिए कोरबा के अंतर्गत अन्य उद्योग के रूप में बालको आपको ध्यान में रखना है, एल्यूमिनियम कंपनी, ठीक है, भारत एल्यूमिनियम कंपनी बालको उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई, कोरबा में ही है। इक्यावन प्रतिशत शेयर जो है वो स्टारलाइट कंपनी ने अब ले लिया है इसको, तो एक तरीके से ये सार्वजनिक कंपनी अब नहीं रही, प्राइवेट कंपनी बन चुकी, क्योंकि इक्यावन परसेंट शेयर प्राइवेट कंपनी का इसमें, ठीक है। और देखें भारत का सबसे बड़ा यांत्रिकृत कोयला खदान जो है मुकुंद घाट के अंतर्गत आता है, कोरबा से ही रिलेटेड। एल्यूमिनियम पार्क कहां पर है? कोरबा में, दोदरो नामक क्षेत्र में। ये सारे महत्वपूर्ण है ना, एल्यूमिनियम पार्क हो गया, और भी जितने पार्क, साइकिल पार्क हो गया, वस्त्र पार्क हो गया, ये बहुत महत्वपूर्ण है। कोसा शिल्प कॉम्प्लेक्स जांजगीर चांपा रायगढ़ में है, कोसा शिल्प कॉम्प्लेक्स जांजगीर चांपा के साथ रायगढ़, रायगढ़ अभी नहीं किया लेकिन फिर भी लिख लिया मैंने क्योंकि कोसा शिल्प कॉम्प्लेक्स की बात की। सीपेट, सीपेट फुल फॉर्म देखिएगा, सीपेट, ठीक है, स्याही मुड़ा कोरबा में और साथ ही साथ भनपुरी रायपुर में भी है सीपेट, ठीक है। प्रकाश स्पंज आयरन चांपा में, लाफार्ज सीमेंट आरासमेटा में, ठीक। कागज उद्योग के रूप में ब्रुक बॉन्ड पेपर मिल आपको ध्यान में रखना है, मध्य भारत पेपर मिल आपको ध्यान रखना है बिल गहनी के अंतर्गत।
आगे देखें, चांपा के बारे में बात करें, जो कागज उद्योग है दोनों के दोनों ब्रुक बॉन्ड पेपर मिल और मध्य भारत पेपर मिल बिरगहनी, दोनों चांपा के अंतर्गत है, ठीक है। कोसा सिल्क के लिए मशहूर चंद्रपुर जो जांजगीर में है, कोसा सिल्क के लिए मशहूर शहर है, ये मशहूर शहर है। चांपा कोसा बुनाई उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ये भी लिखा हुआ है। राजकीय तापीय उपक्रम, राज्य का, राज्य का तापीय उपक्रम कौन कौन सा है? कुल 3280 मेगावाट है कोरबा के अंतर्गत, एक कोरबा 2280 और मड़वा तेंदू बाटा जांज, जांजगीर चांपा के अंतर्गत, ठीक है। तो राज्य का कुल तापीय उपक्रम है ना, थर्मल पावर प्लांट है, उसमें कुल कैपेसिटी है 3280 मेगावाट, जिसमें कोरबा में 2280 मेगावाट की क्षमता है और जांजगीर चांपा से मड़वा तेंदू भाटा तापीय उपक्रम ध्यान में रखना है, जिसकी क्षमता 1000 मेगावाट की है, 500 की दो यूनिट लगी हुई है मेगावाट की। ये साथ साथ विद्युत भी कवर हो रहा है आपका, क्योंकि उद्योग कवर हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बिलासपुर संभाग का पार्ट टू है, जिसमें आपके बचे हुए जिले कवर किए गए हैं, मतलब आपका बिलासपुर जिला, मुंगेली जिला और रायगढ़ जिला। तो स्टडी करते हैं यहाँ से, देखिएगा। देखिए कौन कौन सा खनिज पाया जाएगा, तो सारे सिंबल अल्टीमेटली वही होने वाले। पहले रायगढ़ से शुरुआत कर लेते हैं, ठीक है। कोयला धर्म जयगढ़, कोयला धर्मगढ़ जय जयगढ़, लैलूंगा, ठीक, घरगोड़ा, ठीक है, खरसिया, ये सारे कोयला क्षेत्र हैं, कोयला क्षेत्र हैं। अब बॉक्साइट भी मिलेगा किंधा क्षेत्र से रायगढ़ के अंतर्गत, डोलोमाइट मिलेगा कटंगपाली में, कटंगपाली में। यहाँ पर ये थर्मल पावर प्लांट का सिंबल बना हुआ है, मतलब पुसौर में भी एक एनटीपीसी आएगा, मैं बता, बताऊंगा उसके बारे में। औद्योगिक क्षेत्र है यहाँ पर महुआपाली, लारा के अंतर्गत आता है। जी से यहाँ पर सोना क्षेत्र भी है, सोनझरिया वाले क्षेत्र में, सोनझरिया नामक क्षेत्र में, ठीक है। ये हो गया रायगढ़। तहसील कौन कौन से है वो पूरा देख लीजिएगा आप, नौ तहसील है रायगढ़ के अंतर्गत, है ना। अब थोड़ा इसको बड़ा करते हैं, बिलासपुर से रिलेटेड बात कर लेते हैं। देखिएगा डोलोमाइट मुख्य रूप से बिलासपुर में मिलेगा, कोयला क्षेत्र मिलेगा। डोलोमाइट के रूप में हिर्री माइंस, लाल खदान, ठीक है। और ये कोयला, माफ कीजिए, चूना क्षेत्र, ये डोलोमाइट हो गया चूना क्षेत्र। चिल्हाटी घाटी, चिल्हाटी और तेंदुआ, चिल्हाटी और तेंदुआ, तेंदुआ रायपुर में भी एक क्षेत्र है, लेकिन ये जो तेंदुआ है चूना मिलने वाला वो बिलासपुर के अंतर्गत आ रहा है, ये ध्यान रखें। यहाँ पर भी एक आपको एनटीपीसी देखने को मिलेगा, मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। आपको औद्योगिक क्षेत्र के रूप में यहाँ पर याद रखना है खमरिया, ये एक मुंगेली वाला क्षेत्र मैं कह रहा हूँ, ये मुंगेली जिला है हमारा। खमरिया औद्योगिक क्षेत्र मुंगेली के अंतर्गत, मुंगेली में भी आपका चूना पाया जा रहा है, चूना क्षेत्र यहाँ पर लिखा हुआ है चूना, ठीक है, तो ये ध्यान रख लें। तो ये पूरा मैप है, देख लीजिए ध्यान से।
अब कुछ बात कर लेते हैं औद्योगिक क्षेत्र के रूप में। देखिए S E C L South Eastern Coal Limited का मुख्यालय बिलासपुर में है उन्नीस सौ सत्तासी से, ठीक है। बिलासपुर में अन्य औद्योगिक क्षेत्र के रूप में तिफरा याद रख लीजिए, मैप में ऐड करते नहीं बना तो यहाँ पर लिख लिया है तिफरा, आई I D C है, बेलगहना, सिरगिट्टी, दगोरी, सीलपहरी, सेलर, ये सभी बिलासपुर के अंतर्गत आने वाले औद्योगिक क्षेत्र हैं। चलिए देखिए इधर, अब जैसे कि मैंने कहा ये ताप विद्युत उपक्रम का सिंबल है, एनटीपीसी कहाँ कहाँ पर, सीपत बिलासपुर में, पुसौर रायगढ़ में, ठीक है। क्षमता भी यहाँ पर लिखी हुई है उनतीस सौ अस्सी मेगावाट, चार हज़ार मेगावाट, मतलब छत्तीसगढ़ में जो एनटीपीसी उसमें सबसे ज़्यादा क्षमता किसकी है, पुसौर की, रायगढ़ के अंतर्गत आता है। एनटीपीसी पुसौर बोलते हैं, एनटीपीसी लारा भी बोल देते हैं, चार हज़ार मेगावाट, ठीक है, दो हज़ार चौदह और सीपत वाला दो हज़ार दो से है एनटीपीसी। चलिए, और कोयला क्षेत्र रायगढ़ के अंतर्गत अलग से और लिख दिया, जैसे मांड घाटी हो गया, छाल क्षेत्र हो गया, बरौद हो गया, कुडुमकेला हो गया, लाड़ हो गया, जामपाली, गोरपालमा, चिमटा पानी, तिलई पानी। ये इतना याद करना समझ रहा हूँ मैं मुश्किल का काम है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप समय है तो देख के बिल्कुल जाइएगा, क्षेत्र पूछ ली जाते हैं। हसदेव रामपुर कोयला क्षेत्र बिलासपुर, कोरबा, सरगुजा, इतने जिलों को शेयर करता है ये हसदेव रामपुर कोयला क्षेत्र ना, इतने जिलों को शेयर करता है बिलासपुर, कोरबा और सरगुजा को। रायगढ़ में ओपी जिंदल, कौन कौन से उद्योग हैं? ओपी जिंदल उन्नीस सौ अट्ठासी से, मोनेट इस्पात सन दो हज़ार से, मोहन जूट मिल सबसे पुराना छत्तीसगढ़ का उन्नीस सौ पैंतीस से, राज्य का एकमात्र ये जूट मिल है मोहन जूट मिल, ठीक है। और कोसा शिल्प कॉम्प्लेक्स भी है रायगढ़ के अंतर्गत, जो पहले भी देखा था हमने। आगे देखें बिलासपुर में और क्या क्या चीज़ें हैं, तो बिलासपुर के अंतर्गत एस ई सी एल है, और क्या क्या है, ट्रैफिक पार्क, रेल सामग्री complex, Nova sponge and iron उद्योग दगोरी के अंतर्गत, रेमंड सीमेंट गोपाल नगर में, BEC fertiliser, Kanoi paper mill Dheka Bilaspur में, माचिस उद्योग है जिसे छत्तीसगढ़ का शिवा काशी कहा जाता है, इसी बिलासपुर के अंतर्गत, ठीक है। तो इतनी बातें ध्यान में रखें। अगला ये आपका आ गया क्या, रायपुर संभाग। रायपुर संभाग, अब रायपुर संभाग के लिए देखिए दो जिले महत्वपूर्ण हैं, अब खुद रायपुर महत्वपूर्ण होने वाला है और ये आपका बलौदा बाजार। ये दोनों क्षेत्र मुख्य और मुख्य रूप से केवल चूना पत्थर और डोलोमाइट के लिए प्रसिद्ध होने वाला है, ठीक है। तो ये जो आपका, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं, देखेंगे, ये जो आपका क्षेत्र दिख रहा है ये सारा, ये चूना पत्थर क्षेत्र होने वाला है। उसके अलावा जैसे कुछ गोल्ड का सिंबल भी बना हुआ है, ये आपका बलौदा बाजार है, गोल्ड मतलब राजदेवरी ध्यान रखना है आपको, ठीक। बाकी ये पूरा देखिए, ये रेलवे लाइन बनाया मैंने पूरा भाटापारा से लेकर रायपुर तक, और ये नेशनल हाईवे 130 जो बिलासपुर से होकर आ रहा था वो है। सड़क मार्ग, रेल मार्ग, उसके थ्रू कहाँ कहाँ बीच में कौन कौन सा खनिज क्षेत्र आ रहा है वो पूरा लिखा हुआ है पूरा, ठीक है। ये पूरा आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। साथ ही साथ धमतरी भी कवर करवा दिया जाएगा, धमतरी में कवर करवा दिया गया है। धमतरी में आपका श्यामा तराई औद्योगिक क्षेत्र के तौर पे आपको ध्यान रखना है। खनिज की दृष्टि से धमतरी ध्यान में नहीं रखना है, ठीक।
तो ये सारी चीज़ें हैं, कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा देखिए, रायपुर से तेंदुआ, आमा सिवनी, ये सारे औद्योगिक क्षेत्र हैं। तेंदुआ आईआईडीसी है आपका, ठीक है। यहाँ पर बैकुंठ, तिल्दा, मांढर, रावाभाटा, भनपुरी, उरला, सिलतरा, सारे के सारे औद्योगिक क्षेत्र हैं लाइन से, ठीक है। पूरा मैप के थ्रू बनाया है, स्क्रीनशॉट लेते जाएं या फिर आपको पीडीएफ तो दे ही दिया जाएगा, उसे आप पढ़ सकते हैं बिल्कुल। और इसके संबंध में ये सारे फैक्ट, वीडियो को थोड़ा सा ज़्यादा लंबा खींचने के मूड में मैं इसलिए नहीं हूँ क्योंकि वीडियो देखना फिर इसके दो घंटे के बाद से थोड़ा सा मुश्किल का काम हो जाता है, है कि नहीं। तो इसको आप बिल्कुल पढ़ के जाएं, सारी बातें इसमें समाहित है। सिंबल मैंने पहले ही शो रखा कर रखे हैं, ठीक है, बस आपको पढ़ने का काम करना है। बचा हुआ जिला बहुत ही महत्वपूर्ण, इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि थोड़े अनकॉमन खनिज पाए जाएंगे इसमें महासमुंद और गरियाबंद में। जैसे महासमुंद की बात करेंगे तो देखिए ये एफ नया आया है, एफ मतलब है यहाँ पर आपका फ्लोराइट, मैग्नीज भी मिलेगा एम एन जहां पर लिखा होगा, गार्नेट जी ए, ए से एलेक्जेंड्राइट, और ये जो सिंबल बना है ये हीरा का है, डायमंड का है, ठीक है। तो देखिए जी से सोना महासमुंद के अंतर्गत रेहटी खोल लिमाऊ मोड़ा, लिमाऊ मोड़ा, माकर मुता चूरा कुटा घाट कछार में फ्लोराइट मिलेगा। बिरकोनी औद्योगिक क्षेत्र है बिलासपुर के अंतर्गत, इस तरीके से याद रखें। ये गरियाबंद है, मैग्नीज मिलेगा परसुली में, ठीक है। गार्नेट मिलेगा कोहेकला, लाटापारा, धूमकोटा, केदुवन में। और ये लाइन से हीरा क्षेत्र है गरियाबंद के अंतर्गत, ध्यान रखेंगे। तो मैग्नीज, गार्नेट, हीरा, गरियाबंद याद रखें। फ्लोराइट महासमुंद, फ्लोराइट आपका आगे राजनांदगांव में भी मिलेगा, ये महत्वपूर्ण है। और ये सारी अन्य बातें, कहां पर क्या किसान शॉपिंग मॉल है, कहां स्टोन कटिंग कॉम्प्लेक्स है, ये आप करके जाइए, ठीक है। चलिए ये रायपुर संभाग है आपका। एक और चीज़ अलग से भी लिखा है, देखिए गरियाबंद में जैसे लौह अयस्क कॉमन नहीं है, महत्वपूर्ण है। गरियाबंद में लौह अयस्क कॉमन नहीं है, मछुआ बहल में मिल रहा है। महासमुंद में लौह अयस्क कॉमन नहीं है, सरगुण भाटा में महासमुंद के अंतर्गत मिल रहा है, याद करके जाइएगा बिल्कुल, ठीक है। पूरा मैप के थ्रू समझाया हुआ है मैंने। ये आपका आ गया दुर्ग संभाग, दुर्ग संभाग को पूरी तरीके से कवर किया है, कवर्धा, राजनांदगांव, ये आपका हो जाएगा बेमेतरा, दुर्ग और बालोद। क्या क्या मुख्य रूप से देखिए क्यू आ रहा है, क्यू मतलब क्वार्ट्जाइट, क्यू मतलब क्वार्ट्जाइट, बाकी सारी चीजें वही है। अब देखिए <clears throat> लोहा इंट्रोड्यूस होने वाला है, लोहा इंट्रोड्यूस होने वाला है मतलब जहां कहीं भी इस प्रकार का आपका सिंबल दिखाई देगा इसका मतलब लोहा क्षेत्र होगा, ठीक है, लोहा क्षेत्र होगा, ये आप ध्यान रखें। क्लियर। तो ये देखिए लोहा कहां कहां पर है, यहां से बात करें तो एक लामा, चिलिक लामा, चिल्फी घाटी क्षेत्र में लोहा, बाकी औद्योगिक क्षेत्र और ये विद्युत क्षेत्र का सिंबल तो आप जानते ही हैं। बी से बॉक्साइट होता है आप जानते हैं, ठीक। ये आपका चूना पत्थर का सिंबल है आप जानते हैं।
ये आपका नया है क्वार्ट्जाइट, क्यू लिखा हुआ है, क्यू से क्वार्ट्जाइट, पनिया जो बोर तालाब, राजनांदगांव का क्षेत्र, ठीक है, ये ध्यान रखें। लाइन से ये जो आपका राजनांदगांव से लेकर दुर्ग, दुर्ग से लेकर रायपुर जो जाता है नेशनल हाईवे 53, फिर ये आगे जाता है पूरा सरायपाली तक, तो वो पूरा लाइन से कौन कौन से औद्योगिक क्षेत्र हैं ये भी पूरा मेंशन किया हुआ है यहाँ पर मेरा, ठीक है, ये आप देख के जाइएगा। अब देखिए यहाँ पर फ्लोराइट मैंने कहा था एफ राजनांदगांव के अंतर्गत पड़ेगा चांदी डोंगरी में। यूरेनियम का भंडार मिल रहा है राजनांदगांव के अंतर्गत, भंडारी टोला के अंतर्गत यूरेनियम, यूरेनियम पाया जा रहा है राजनांदगांव में भी, जैसे हमने सूरजपुर में देखा था वैसे ही राजनांदगांव में भंडारी टोला के अंतर्गत, ठीक है। बाकी ये जो सारी चीज़ें दिख रही है कौन सा क्षेत्र है, लोहा क्षेत्र है। जैसे दल्ली राजहरा हमको पता है, डोंडी लोहारा हमको पता है, मानपुर इधर से ध्यान में रखना है, ये सारे लोहा क्षेत्र होने वाले हैं। बाकी चूना का तो आप सिंबल जानते हैं, डोलोमाइट का सिंबल आप जानते हैं, ठीक है। और उसके संबंध में कुछ अन्य बातें भी यहाँ पर लिखी हुई है मैंने, ये पूरी बातें क्लियर है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। ये आपका बस्तर संभाग हो जा रहा है। कौन कौन से नए खनिज है यहाँ पर मैं इंट्रोड्यूस कर देता हूँ आपको। शायद सिंबल यहाँ पर नहीं बना हुआ है तो देखिएगा ध्यान से। सोना क्षेत्र देखिए, ये आपका कांकेर, नारायणपुर, बीजापुर, कोंडागांव, बस्तर, इतना जिला कवर हुआ है। तो यहाँ पर सोना क्षेत्र सोना देही। बाकी ये जो क्षेत्र है आपका, ठीक है, भानु प्रतापपुर, चरामा, शेख, ये मेटाबोदली, रावघाट, सभी लोहा पैदा करने वाले क्षेत्र है, लोहा खनिज मिलने वाला क्षेत्र है ये। ओके, बी से बॉक्साइट जानते ही हैं आप। ये नया आपका खनिज दिख रहा है जीटी, जीटी मतलब आपका गार्नेट है। कन्हरपुरी ध्यान रखना है, कन्हरपुरी ध्यान रखना है गार्नेट से रिलेटेड, गार्नेट, ठीक है। नारायणपुर में छोटे डोंगर लोहा क्षेत्र है। अब नीचे आ जाते हैं बीजापुर में। बीजापुर में आप देखेंगे तो यहां पर के दिख रहा है, के दिख रहा है, के, के मतलब कोरंडम, के मतलब कोरंडम क्षेत्र, ठीक है, के मतलब कोरंडम क्षेत्र। सीयू मतलब कॉपर, कॉपर मिल रहा है छत्तीसगढ़ से, कॉपर मिल रहा है छत्तीसगढ़ से, ध्यान रखें कॉपर, इकटेपाल नामक क्षेत्र में, ठीक है। गार्नेट मिल रहा है कुजनूर, धंगोल, चिगुदापल्ली, दामपथा से। याद करते जाइए, साथ साथ ध्यान में रखते जाइए, ठीक है। तो ये है जीटी से गार्नेट है आपका, बी से बॉक्साइट है, ये तो आपको पता ही है, क्लियर। और जितनी बातें वहां पर अलग से लिखी हुई है। चलिए आगे देखें, ये आपका दंतेवाड़ा और सुकमा जिला कवर कर रहे हैं। अब देखिए कौन कौन सा यहाँ पर अलग से लिखा हुआ है। टी, टी आई से टाइटे, टिन होगा, टिन, टिन क्षेत्र, के से कोरंडम पहले ही बता चुका हूँ, और एम आई से माइका, माइका, जी टी से ग्रेनाइट मैंने बता दिया है, और ये तो लोहा क्षेत्र है बचे हुए, ये दंतेवाड़ा और ये सुकमा जिला कवर कर लीजिएगा इसको, बिल्कुल अंतिम समय में पढ़ के जाइएगा। सारे महत्वपूर्ण बातें मैंने इसमें ऐड करके रखी है दोस्तों, ठीक है।
तो ये था छत्तीसगढ़ का भूगोल। लास्ट लास्ट में थोड़ा ज़्यादा भगाना पड़ा, थोड़ा स्पीड से करना पड़ा, क्योंकि वीडियो जब ज़्यादा लेंथ का जाता है तो उसे देखना थोड़ा सा मुश्किल का काम हो जाता है। फैक्ट हालांकि पूरी चीज़ें कवर की गई है, बस आपको पढ़ने का कार्य करना है क्योंकि पूरी तरीके से फैक्ट है ये। ठीक है दोस्तों, तो ये था छत्तीसगढ़ का संपूर्ण भूगोल। मैंने कोशिश की है सारे टॉपिक इसके अंतर्गत कवर हो जाएं भूगोल से रिलेटेड, तो इसको बिल्कुल करके जाइएगा। धन्यवाद।